दूर कहीं एक प्रांत में
कौन है रे? कौन है? ए देवा, छोड़ना, जाने देना यार। बता मुझे कौन है वो?
एक अटूट गहरी दोस्ती थी।
पर्शियन साम्राज्य के
एक एंट्री करनी है। वहां फ्रेंड्स बनाए क्या?
बहुत सारे, तुझसे भी ज्यादा खूबसूरत।
वैसे pan India super hero Prabhas को हमने बाहुबली में डुअल रोल निभाते हुए देखा, पर वो अलग अलग टाइमलाइन में सेट था। पर हम उनके दोनों कैरेक्टर्स सिंगल फ्रेम में देख सकते हैं फिल्म salaar part 2 के जरिए। और हम फैंस की ये तमन्ना है भी, क्योंकि salaar 2 जिसे salaar part 2 Shouryanga Parvam कहा जा रहा है, तो इसमें शौर्यांग यानी कि देवा के पिता के बारे में पता चलेगा। और मोस्ट प्रोबेबली ऐसा हो सकता है कि देवा के साथ साथ शौर्यांग का कैरेक्टर भी प्रभास ही प्ले करे। वैसे salaar part 2 की स्टोरी को लेकर बहुत सारी थ्योरी सुनाई हमें देंगी, पर हमने सोचा कि हम थोड़ा सा दिमाग लगा लेते हैं। पर अब शौर्यांग यानी कि देवा के पिता और शौर्यांग ट्राइब, इन्हें इस तरह से रिप्रेजेंट किया गया है जैसे कि एक पावरफुल ट्राइब होता है ना, वैसे जिससे कि मन्नर ट्राइब डरता था और जिससे राजा मन्नार बिलोंग करते थे, इसलिए वो पीठ पीछे वार करता था। और इसलिए जो देवा के पिता को रास्ते से हटाने में बहुत सारी डिफिकल्टी हुई, पर आखिर में वो कामयाब हो गया। तो अब सालार पार्ट 1 में देवा और उसकी फैमिली को लेकर जो आइडिया दिया गया उसे पार्ट 2 में एक्सप्लोर किया जाएगा, जहां देवा को पता चलेगा कि उसकी पहचान सिर्फ वर्धा का दोस्त नहीं है या उसका मोटिव सिर्फ वर्धा के लिए लड़ना नहीं है, और ये उसे अच्छी तरह से बता सकता है कि भारत जो कि सौर्यांग ट्राइब से बिलोंग करता है, वो देवा को बताएगा कि वो असल में कौन है। तो इसी के साथ कहानी उस टाइमलाइन में चली जाती है जब देवा के पिता शौर्यांग जिंदा थे, उनकी और मन्नार ट्राइब की कैसे दुश्मनी हुई थी, क्या क्या हुआ था, ये सारा अलग टाइमलाइन में सेट होगा। और ये सच्चाई जानने के बाद देवा अपना बदला लेने के लिए तैयार रहेगा, धीरे धीरे मन्नार ट्राइब को खत्म करेगा और अब भारत को ऐसा लग सकता है कि शौर्यांग ट्राइब का असली राजा वापस आ गया है और अब राजा मन्नार खत्म हो जाएगा। पर इस सब के चक्कर में वो ये भी सोच सकता है कि देवा वर्धा पर अटैक करके अपनी गद्दी हासिल कर सकता है, पर देवा वर्धा को अपना दोस्त मानता है और उसने वर्धा से वादा किया है कि वो उसे राजा बनाएगा खानसार का, और इसलिए वो वर्धा को कुछ नहीं करेगा।
पर भारत को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा, तो वो कोशिश कर सकता है कि किसी वजह से वर्धा और देवा में दरार आ जाए और देवा अपनी असली पहचान को समझे और उस तरह से बर्ताव करे। क्या पता भारत को ये डर भी लगे कि वर्धा आगे जाकर शौर्यांग ट्राइब के लिए बहुत बड़ा खतरा साबित हो, इसलिए वो उसे हटाने की कोशिश करना चाहता हो। तो उसके हिसाब से सही है ये। तो ऐसी दो पॉसिबिलिटीज नजर आती है। देखते हैं कि देवा और वर्धा को लड़ाने में किसका हाथ होता है। वैसे आपको क्या लगता है हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। डायरेक्टर prashanthneel अपने नाम की तरह शांत तो दिखाई देते हैं, पर फिल्में ना शोर मचाने वाली बना देते हैं। हाथों की उंगलियों पर गिनने जितनी तो फिल्में उन्होंने बनाई है, जैसे कि चैप्टर 1 KGF का, चैप्टर 2 salaar और अब salaar part 2 भी वो लाने वाले हैं, जिसे लेकर वो कॉन्फिडेंट है। हर बार की तरह salaar part 1 तो बस एक ट्रेलर था, पिक्चर तो भी बाकी है मेरे दोस्त, यानी salaar कुछ नहीं थी, salaar part 2 असली धमाका करने वाली है। अब salaar 2 का नाम बताया जाता है salaar 2 Shouryanga Parvam. उसमें से पर्वम का मीनिंग एपिसोड काइंड ऑफ बताया जाता है। तो क्या पता salaar 2 के बाद salaar 3 आए और ऐसा एक salaar यूनिवर्स बन जाए। पर कहीं salaar part 2 का एंड बाहुबली जैसा तो नहीं होगा ना? देखिए, बाहुबली की कहानी भी गद्दी के लालच के लिए थी और यहाँ भी एक साम्राज्य की ही कहानी है जिसका नाम है खानसार, जिस पर हर कोई राज करना चाहता है और देवा का दोस्त वर्धा भी करना चाहता है राज, और देवा उसका सपना पूरा करना चाहता है। अब दूसरा पार्ट जो है वो हमें ये बताने की कोशिश करने वाला है कि शौर्यांग ट्राइब से देवा बिलोंग करता है। उसके पिता Dhaara शौर्यांग ट्राइब के लीडर थे, जिसे राजा मन्नर यानी कि वर्धा के पिता ने मार दिया साम्राज्य के लिए। तो जाहिर सी बात है कि अपने पिता का बदला लेने के लिए देवा वापस तो आएगा, या किस्मत उसे वहां लाएगी जहां पर उसके पिता का खून बहा है। अब बाहुबली में हमने देखा कि किस तरह साम्राज्य के लिए पॉलिटिक्स होता है और बाहुबली 2 में असली हकदार की वापसी होती है। अब बाहुबली के एंड में बाहुबली को मार दिया जाता है अपनी ही करीबी के जरिए, तो क्या देवा भी उसी तरह से मर जाएगा? अब देवा कोई लालची इंसान नहीं है, मतलब उसे साम्राज्य का कोई लालच थोड़ी ना है। उसका एक ही मकसद है कि अपने दोस्त वर्धा को साम्राज्य का मालिक बनाओ। और इस खानसार साम्राज्य का हर किसी को लालच है, क्योंकि वहां पर दुनिया भर के इलीगल काम होते हैं और शायद इसलिए वो थोड़ा रिच और डिमांडिंग साम्राज्य कहलाया जाता है, जिस पर हर किसी को राज करना है। अब राजा मन्नर को रास्ते से हटाने के बाद वर्धा उस जगह पर आने के लिए और भी उछलेगा और देवा वर्धा को गद्दी पर बिठाएगा भी। पर आगे चलकर अगर वर्धा भी ऐसे ही इलीगल काम करेगा और ये देवा को पता चलेगा तो वो जरूरी वहां का शासन बदलने की कोशिश करेगा और ऐसे में वो अपने दुश्मन बढ़ा लेगा। तो क्या पता वर्धा ही उसके खिलाफ कोई प्लानिंग कर ले उसे मारने के लिए। और ऐसे वक्त में उसके सौतेले भाई बहन जैसे राधा मन्नर भी एक साथ आ सकती है। बेसिकली ये एक दूसरे का इस्तेमाल करके एक दूसरे को खत्म करने का प्लान हो सकता है। देखते हैं कि salaar 2 का एंड बाहुबली की तरह होता है या फिर कुछ और होता है। वैसे आपकी कोई फैन थ्योरी है तो हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें।
हुई कहानी खून से लिखी हुई है। अगर आगे बढ़ाना है तो फिर से खून ही मांगेगी।
एक गैंग मेंबर बनना हलवा नहीं है बेड़ो, समझा?
एक गैंग लीडर ही दूसरे गैंग लीडर को मार सकता है।
क्या लगता है हम दोनों ये काम कर सकते हैं?
अब जो खेल खेला जाएगा बहुत मजा देगा।
हुई कहानी खून से लिखी हुई है। अगर आगे बढ़ाना है तो फिर से खून ही मांगेगी।
एक गैंग मेंबर बनना हलवा नहीं है बेड़ो, समझा?
एक गैंग लीडर ही दूसरे गैंग लीडर को मार सकता है।
क्या लगता है हम दोनों ये काम कर सकते हैं?
अब जो खेल खेला जाएगा बहुत मजा देगा।
लाशों को सीढ़ियां बनाकर ऊपर चढ़ता गया।
बिना किसी को जाने समझे उनका दिल जीतना डिफिकल्ट है, बट not impossible.
मैं कभी किसी से मिलने से पहले राय कायम नहीं करता। कबूतर अचानक गिद्ध बन सकता है, खरगोश शेर बन के दहाड़ भी सकता है।
पर्शियन साम्राज्य के।
एक एंट्री करनी है।
Salaar part 1 ceasefire के बाद हमें salaar part 2 Shouryanga Parvam देखने को मिलेगा। अब इसमें शौर्य वर्ड पर आप गौर करोगे तो इसका मतलब होता है करेज या फिर ब्रेवरी, जिसे हम हिंदी में शूरता कहते हैं। और एक्चुअल में शौर्यांग देवा के पिता थे और देवा का फियरलेस एटीट्यूड जो उसे बिल्कुल सूट करता है वो उसे अपने पिता शौर्यांग से ही मिला है। अब शौर्यांग तो खानसार की राजा बनने वाले थे, जिसे राजा मन्नार ने खत्म किया।
वहीं राजा मन्नार जो देवा के दोस्त वर्धा का बाप है, जो खानसार की गद्दी पर बैठा एक सांप है, और ये ऐसा सांप है जो अपने बेटे को भी काट सकता है और बेटे को ये पता है। पर वर्धा के पास देवा है जो वर्धा को खानसार साम्राज्य का राजा बनाने के लिए लड़ता रहता है, पर देवा को ये नहीं पता कि शौर्यांग ट्राइब से बिलोंग करता है वो और वही खानसार की गद्दी का असली हकदार है। तो salaar part 2 में हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? एक तो जब देवा को पता चलेगा कि वो शौर्यांग ट्राइब से बिलोंग करता है, राजा मन्नार उसका गुनहगार है, तो एक तो वो राजा को मार देगा, उसके आसपास के सभी लोगों को खत्म कर देगा, पर वर्धा को खत्म नहीं करेगा क्योंकि वो तो उसका दोस्त है। पर इस फिल्म का एंड देखना ना बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। दुश्मन बनने के बाद देवा वर्धा को मार पाता है या फिर नहीं, क्योंकि वो वर्धा से इमोशनली काफी कनेक्टेड है। देवा को बाकी किसी चीजों से फर्क नहीं पड़ता है। अगर उसे अपनी रियलिटी पता चली कि वो गद्दी का असली हकदार है, तभी वो वर्धा की मदद करेगा। अरे ये क्या मतलब, ये तो फीकी दाल है, जरा तड़का लगाओ भाई, इसमें तो कुछ है ही नहीं। तो तड़का लगाने के लिए भारव है ना। अब वो बिल्कुल भी नहीं चाहेगा कि देवा वर्धा के साथ रहे, क्योंकि वर्धा राजा मन्नार का बेटा है, यानी कि उसके दुश्मन का। तो उन दोनों को अलग करने की कोशिश की जाएगी और ये काम भारव कर सकता है, जो कि शौर्यांग ट्राइब से बिलोंग करने के बावजूद राजा मन्नार की बेटी राधा से शादी करता है। अब इतने साल Shouryang tribe versus Mannar tribe खेल चला, जिसमें राजा मन्नार जीत गया, तो शौर्यांग ट्राइब ने राजा मन्नार को खत्म करने की शपथ खाई, पर उसे मारना उन्हें अभी तक पॉसिबल नहीं हो पाया। जी हाँ, पर देवा के जरिए ये पॉसिबल हो सकता है। तो वो देवा को अपनी तरफ करने की कोशिश करेगा और उसे सच्चाई से रूबरू करवाएगा, और तब आएगा ना खेल का असली मजा, क्योंकि बरसों पुरानी दुश्मनी को अंजाम देने के लिए देवा जैसा पावरफुल इंसान ही चाहिए। उसके ऐसा इस कहानी में कोई भी नहीं है। वर्धा भी वैसा नहीं है जो राजा मन्नार जैसे पावरफुल इंसान का बेटा है। वैसे आपकी क्या थ्योरी है, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। दोस्तों, प्रभास की blockbuster movie Salaar part 1 ceasefire ने बॉक्स ऑफिस पर तो ताबड़तोड़ कमाई की थी। अब ये फिल्म OTT Netflix पर रिलीज हो रही है। अभी तक डेट को लेकर कई सारे रूमर्स सामने आ रहे थे, लेकिन अब डेट भी अनाउंस कर दी गई है। प्रशांत नील की ये फिल्म नेटफ्लिक्स पर 20 जनवरी से स्ट्रीम होगी, लेकिन फैन को एक झटका लगा है क्योंकि ये हिंदी छोड़कर बाकी 4 लैंग्वेजेस में रिलीज होगी।
लेकिन क्यों किया मेकर्स ने ऐसा? क्या है इसके पीछे का रीजन, या है कोई मार्केटिंग स्ट्रैटेजी? चलो let's start the discussion on it. दोस्तों, इंडियन सिनेमा के दो सुपरस्टार प्रभास और डंकी का क्लैश सबसे बड़ा क्लैश माना जा रहा था। दोनों के फैंस में फैन बैटल हुई, पीवीआर आइनॉक्स की वॉर हुई, टिकट स्कैम के ब्लेम भी लगे, पर दोनों की कलेक्शन नहीं रुकी। अब हिंदी रिलीज मेकर्स ओटीटी पर नहीं कर रहे हैं, जिसके दो पॉसिबल रीजन हो सकते हैं। पहला है salaar को अकॉर्डिंगली डंकी वर्सेस salaar के क्लैश बैटल में डंकी के कंपैरिजन में हिंदी में इतनी स्क्रीन्स नहीं मिली जितनी salaar ने एक्सपेक्ट की थी। तो प्रभास बाबू, एक्सपेक्टेशंस ऑलवेज हर्ट, आपको किसी ने शायद बताया नहीं है। तो पॉसिबल है कि salaar मेकर्स ने इस गुस्से के चलते हिंदी रिलीज नेटफ्लिक्स पर नहीं दी। चलिए अब दूसरे रीजन पर आते हैं। तो उसका एक और रीजन मार्केटिंग स्ट्रैटेजी भी हो सकती है। अब आप कहेंगे कैसे? देखिए, मेकर्स चालू बहुत है। डंकी के आगे हिंदी ऑडियंस ने प्रभास की salaar को कम ही पसंद किया है। हिंदी वर्जन ओटीटी पर रिलीज ना करके मेकर्स बस हिंदी में बज़ क्रिएट करना चाहते हैं ताकि लोग थिएटर्स में salaar को देखने के लिए जाए। salaar ने इंडिया में 400 करोड़ से ज्यादा का कलेक्शन किया है। salaar को दुख इसी बात का है कि वो डंकी जितना बज़ हिंदी ऑडियंस के बीच में ना क्रिएट नहीं कर पाई, और इस बात का बहुत दुख है उन्हें, जिसका खामियाजा शायद वो ऐसी स्ट्रैटेजी बनाकर पूरा करना चाहते हैं। लेकिन राजा साहब, किंग is always king.
गजब बेइज्जती है।
कुछ यूजर्स को गुस्सा भी है कि आखिर क्यों हिंदी रिलीज नहीं कर रहे ये लोग। एक यूजर ने कमेंट किया, हिंदी वालों से कोई दुश्मनी है क्या? salaar के बाद अब इसका सीक्वल भी बनेगा। फिल्म के प्रोड्यूसर ने बताया था कि प्रभास और प्रशांत दोनों ही salaar 2 बनाने के लिए एक्साइटेड है, तो हिंदी में ओटीटी वर्जन ना रिलीज करके ये salaar part 2 के लिए भी प्रिपरेशन कर रहे हैं। चालाक ब्रो, बहुत चालाक। तो आपको क्या लगता है, क्या मेकर्स की ये चाल सक्सेसफुल हो पाएगी? Do let me know in the comment section. साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें।
हेलो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में और मैं हूं आपके साथ अनुष्का त्याग। 6 डेज टू गो, फिर 5 डेज टू गो, फिर 4, फिर 3, फिर 2 और फिर 1। इसी तरह प्रभास की फिल्म salaar का काउंटडाउन शुरू हो चुका है और फिल्म फाइनली 22 दिसंबर को होगा दोस्तों दूध के दूध और पानी का पानी। मतलब 22 दिसंबर को salaar जीतेगी या शाहरुख खान की डंकी, ये क्लियर हो जाएगा। वैसे देखा जाए तो डंकी हो या salaar हो, किसी का भी प्रमोशन उतनी धूमधाम से नहीं हो रहा जितना कि होना चाहिए। पर बचे दिनों में शायद बड़े बड़े नामी लोगों को लेकर salaar का प्रमोशन किया जाएगा, जिसे SS Rajamouli film के प्रमोशन में अब शामिल हो चुके हैं और उन्होंने प्रभास की इस फिल्म का पहला टिकट खरीद लिया है। तो राजामौली ने सुबह 7 बजे का टिकट खरीद लिया है और वो हैदराबाद में जाकर शो देखेंगे। दोस्तों अब जाहिर सी बात है कि जहां राजामौली शामिल हो गए हैं, मतलब समझें पूरा साउथ मार्केट आंखें बंद करके पूरे यकीन के साथ फिल्म देखने जाएगा। अब ऐसा फायदा फिल्म एनिमल को भी हुआ है और फिल्म ब्रह्मास्त्र के दौरान भी हुआ था। और जाहिर सी बात है कि ये राजामौली के फेवरेट प्रभास की फिल्म है, तो वो कोई कसर छोड़ेंगे ही नहीं। वैसे एक और बात ये भी है कि प्रभास के साथ इस फिल्म में एक्टर Prithviraj Sukumaran भी दिखाई देने वाले हैं और इन दोनों की दोस्ती को ये फिल्म रिप्रेजेंट करती है, जो हमने फिल्म के गाने में भी देखा, जो बाद में दुश्मन बनेंगे। और फिल्म के फर्स्ट हाफ में स्क्रीन पर पृथ्वीराज ही राज होगा और दोस्तों इंटरवल ब्लॉक के बाद प्रभास का काम दिखाई देगा। पर अगर ऐसा हुआ तो फिर प्रभास के साथ फैंस को फर्स्ट हाफ तक बिठाए रखना एक बहुत बड़ा चैलेंज है। पर इसका मतलब ये नहीं कि salaar के सीक्वल में सिर्फ और सिर्फ प्रभास का ही राज होगा, क्योंकि कहानी फर्स्ट पार्ट में सेट की जाएगी और सेकंड पार्ट में कंटिन्यू होगी। वैसे भी डायरेक्टर prashanthneel ने कह दिया था कि उन्होंने लिखी हुई स्टोरी 6 घंटों में लिखी थी, तो उसे 2 पार्ट्स में डिवाइड करना पड़ा। खैर दोस्तों कोई बात नहीं, पर फिल्म का बज़ तो है ही। अब फिल्म की एडवांस बुकिंग भी शुरू हो जाएगी। देखते हैं कि एडवांस बुकिंग के मामले में salaar आगे रहती है या फिर डंकी। आपका इसके ऊपर क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। हमारी आज की राइटर है तृप्ति।
वॉयलेंस, वॉयलेंस और violence. Prashant don't like it but violence like Prashanth Neel. Action फिल्मों में प्रशांत नील का कोई हिसाब नहीं है दोस्तों। जहां KGF हो, उर्गम हो या फिर salaar हो। salaar वैसे तो 2023 की बड़ी फिल्मों में शामिल हो गई है, लेकिन बड़ी फिल्मों वाली बात नहीं है। इसने बॉक्स ऑफिस पर गर्दा उड़ा दिया था। salaar को ऑडियंस का जबरदस्त रिस्पॉन्स मिला और इसी के साथ इस पर नोटों की बरसात हो गई। यहाँ तक कि इस फिल्म ने शाहरुख खान की डंकी को भी बॉक्स ऑफिस नंबर्स में मात दे दी, लेकिन दिलों में नंबर नहीं बना पाई। जी हाँ, salaar अपने कैश रजिस्टर में हर दिन करोड़ों ऐड कर रही है। अगर इसकी कमाई की बात करें तो 90.7 करोड़ रुपए से ओपनिंग करने वाली इस फिल्म ने पहले हफ्ते में 308 करोड़ का कलेक्शन किया था। वहीं दूसरे हफ्ते में भी salaar की कमाई काबिल तारीफ है। अब इसने रिलीज के 8वें दिन 9.62 करोड़, 9वें दिन 12.55 करोड़, 10वें दिन 15.1 करोड़, 11वें दिन 16.6 करोड़ और 12वें दिन 6.45 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया। वहीं 13वें दिन फिल्म ने 5.25 करोड़ रुपए की कमाई कर डाली है। तो अब इसका दोस्तों टोटल हो गया है 373.57 करोड़ रुपीस। फिल्म के दुनिया भर में 650 करोड़ हो गए हैं और 700 करोड़ के करीब ये फिल्म पहुंच गई है। salaar में प्रभास के अलावा श्रुति हासन, Prithviraj Sukumaran, ईश्वरी राव, श्रेया रेड्डी, टीनू आनंद और जगपति बाबू ने अहम रोल प्ले किया है। इस फिल्म का निर्देशन प्रशांत नील ने किया है। तो फिलहाल दोस्तों आपको ये फिल्म कैसी लगी हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें।
हेलो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में और मैं हूं आपके साथ अनुष्का त्यागी। वो आ रहा है, वो आ गया है, वो आने वाला है, ये इसकी मोहर है और इस मोहर का मतलब जानते हो? ओ गॉड, मैंने जब सिनेमा में इस फिल्म को देखा मेरे कान से खून आने लग गया था सारे डायलॉग्स को सुन सुनकर। ऐसा लग रहा था जैसे प्रशांत ने इसे फिल्म में लूप पर चला दिया हो। हे भगवान, ऐसी फिल्मों से मुझे बचाए। लेकिन फिर भी salaar कमाई कर रही है, शायद यही टैलेंट है प्रशांत नील का। इसे कहते हैं एक अच्छा डायरेक्टर जो कूड़े को बेचकर भी करोड़ों कमा ली। डंकी से फार बेटर फिल्म है salaar, फिर भी कमाई में इससे आगे है। अब तो लग रहा है salaar पर जो फर्जी कमाई के लालछन लग रहे हैं दोस्तों ना, वो सब सही है। भाई लड़ाई झगड़े ही देखने होते तो इससे अच्छा तो मैं अपने पड़ोस की आंटियों को देख लेती, क्योंकि इससे अच्छा तो वो आपस में लड़ लेती हैं। उनके वीडियोस यूट्यूब पे डाल दूं ना तो मिर्जापुर सीजन 3 बन जाएगा
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
और व्यूज आएंगे वो अलग। इतनी कमियों के बावजूद salaar वर्ल्ड वाइड 625 करोड़ कमा गई है। मतलब कैसे? चलो थोड़ा इसके हिसाब लगाते हैं, आप लोग भी साथ में जोड़ो। मैं मैथ्स में थोड़ी ज्यादा अच्छी हूँ क्योंकि भाई salaar ने फर्स्ट वीक में 308 करोड़ कमाए, दूसरे वीक में फ्राइडे को 9.62 करोड़ कमाए, फिर सैटरडे 12.55 करोड़ कमाए, फिर संडे को 20.32% का उछाल भी आया और 15.1 करोड़ कमा गई। तो नतीजा हुआ कि salaar ने फर्स्ट डे पर 90 करोड़ से ज्यादा का कलेक्शन कर अपने नाम साल 2023 की सबसे बड़ी ओपनर का रिकॉर्ड बना लिया है। 11 दिनों में इंडिया में 360.77 करोड़ और वर्ल्ड वाइड 625 करोड़ कमा पाई। भगवान जाने लोग इस पर पैसा खर्च क्यों कर रहे हैं। ओ अच्छा, now I got it. चाहे कुछ भी हो, सबको अपनी लाइफ में एक देवा तो चाहिए ही जो टॉक्सिक बॉस, रिश्तेदारों, बॉयफ्रेंड से निपट सके। भाई गर्दन बेशक ना कटे, जुबान भी काट देगा तो काम चल जाएगा। तो जाओ salaar में देवा को देखने और खुद से रिलेट करो कि ऐसा दोस्त तुम्हें भी चाहिए, क्योंकि ये फिल्म तो दोस्तों की कहानी है जो जिगरी यार होते हैं, लेकिन कहानी में एंड में कुछ ऐसा होता है कि वो एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं, जो salaar पार्ट 1 में दिखाया नहीं, बस अज्यूम कर लो कहकर छोड़ दिया गया है। दोस्तों खैर, अब आपको आज ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, साथ ही मूवी कैसी लगी है ये भी बताइएगा। हमारी आज की राइटर है मनीषा जैन। हेलो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में और मैं हूं आपके साथ अनुष्का त्यागी। rebel star prabhas और डायरेक्टर prashanthneel की फिल्म salaar को लेकर क्या होगा क्या होगा करके दोस्तों बहुत टेंशन हो रही थी, पर जिस तरह से प्रशांत ने वादा किया था कि वो prabhas का जबरदस्त कमबैक करवाएंगे तो उन्होंने वो कर भी दिखाया है। ओपनिंग डे पर 90 करोड़ की कमाई करके वर्ल्ड वाइड 176 करोड़ का बिजनेस करके prabhas ने दिखा दिया कि stars have always been stars.
वैसे 22 दिसंबर को रिलीज हुए इस पैन इंडिया फिल्म ने 9वें दिन 12 करोड़ का बिजनेस किया है, वो भी सभी भाषाओं में, और 9 दिनों में इंडिया में 329 करोड़ का बिजनेस कर लिया है। तो वहीं वर्ल्ड वाइड में फिल्म ने 600 करोड़ का बिजनेस किया है। वैसे SRK की फिल्म डंकी 9 दिनों में वर्ल्ड वाइड 332 करोड़ का ही बिजनेस कर चुकी है, जो salaar की सबसे बड़ी कॉम्पिटिशन है। पर salaar ने दिखा दिया कि कॉम्पिटिशन चाहे जितना भी हो, फिल्म में दम होगा तो कलेक्शन करने से उसे कोई नहीं रोक सकता। वैसे salaar ने एक और रिकॉर्ड बनाया है, 9 दिनों में ही 105 करोड़ का बिजनेस किया है, वो भी हिंदी बेल्ट में। और salaar prabhas की 5वीं फिल्म बन गई है जिसने हिंदी बेल्ट में 100 करोड़ क्लब में एंट्री मारी है। salaar से पहले prabhas की बाहुबली 2 511 करोड़, आदिपुरुष 148 करोड़, साहो 145.70 करोड़, बाहुबली 118.50 करोड़ ने हिंदी भाषा में 100 करोड़ की नेट कमाई की थी। इसके साथ ही प्रभास साउथ के पहले ऐसे एक्टर बन गए हैं जिनकी एक से ज्यादा फिल्मों ने 100 करोड़ का नेट बिजनेस किया है। तो प्रभास 100 करोड़ क्लब में किंग बन गए हैं दोस्तों। वैसे अब तक फिल्म 10वें दिन पर 18 से 20 करोड़ का बिजनेस कर चुकी है, ऐसा कहा गया है। अगर डंकी के 10वें दिन के कलेक्शन की बात करें तो फिल्म ने 8 से 9 करोड़ तक का बिजनेस किया है। चलो दोस्तों, मतलब 400 करोड़ के बजट के साथ बनी इस फिल्म ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। तो हम यही कह सकते हैं कि प्रभास का हिस्टोरिकल कमबैक हो चुका है। बस अब आगे चलकर देखते हैं कि salaar और क्या क्या करती है। आपका इसके ऊपर क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। हमारी आज की राइटर है तृप्ति। हेलो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में और मैं हूं अनुष्का त्यागी। प्रभास स्टारर salaar की अनाउंसमेंट के बाद से ही फैंस इस फिल्म की रिलीज का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे और जब ये फिल्म थिएटर में पहुंची तो इसने वाकई धमाका कर दिया दोस्तों। यहाँ तक कि प्रभास स्टारर फिल्म ने शाहरुख खान की डंकी को भी पीछे छोड़ दिया है।
क्यों हिला डाला ना?
क्राइम थ्रिलर ये फिल्म अपने ओपनिंग डे से ही ताबड़तोड़ कलेक्शन कर रही है। इस बीच इस फिल्म ने कई रिकॉर्ड्स भी अपने नाम किए। चलिए यहाँ जानते हैं salaar ने रिलीज के 8वें दिन कितने करोड़ का कलेक्शन किया है। सैकनल की अर्ली ट्रेंड रिपोर्ट के मुताबिक salaar ने रिलीज के 8वें दिन यानी कि सेकंड फ्राइडे को 10 करोड़ का कलेक्शन किया है। इसी के साथ salaar का 8 दिनों का कुल कारोबार अब 318 करोड़ रुपए हो गया है दोस्तों। वहीं दुनिया भर में इस फिल्म ने 7 दिनों में 542 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया है। salaar ने रिलीज के एक हफ्ते में ही 300 करोड़ रुपए से ज्यादा का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर लिया था। साल 2023 के आखिरी वीकेंड पर भी दोस्तों इस फिल्म का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कम नहीं रहा। हालांकि छुट्टियों के मौसम में भी salaar ने 10 करोड़ रुपए की कमाई की है। अब salaar के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की बात करें तो ये फिल्म 550 करोड़ रुपए का आंकड़ा भी पार कर चुकी है। भारत में इस फिल्म का ग्रॉस कलेक्शन 370 करोड़ रुपए के आसपास है। वहीं विदेशों में इस फिल्म ने 105 करोड़ रुपए से ज्यादा का कारोबार किया है। salaar को KGF fame prashanthneel ने निर्देशित किया है। वहीं Prithviraj Sukumaran, श्रुति हसन और जगपति बाबू सहित कई कलाकारों ने दमदार रोल निभाया है। ये फिल्म दो दोस्तों की कहानी पर बेस्ड है जो किसी घटना की वजह से एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं। क्या दोस्तों आपने भी ये फिल्म देख ली है? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। हमारी आज की राइटर मनीषा। हेलो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में और मैं हूं आपके साथ अनुष्का त्यागी।
साउथ के बाहुबली प्रभास की फिल्म Salaar part 1 ceasefire ने रिलीज के बाद से सिनेमा घरों में धूम मचा रखी थी। prashanthneel की डायरेक्शन में बनी इस फिल्म ने ओपनिंग डे के दिन ही ऐसी दहाड़ लगाई जिसकी गूंज अब तक सिनेमा घरों में सुनाई दे रही है। तेलुगु, कन्नड़, तमिल, मलयालम और हिंदी में रिलीज हुई इस फिल्म ने 6 दिनों में 500 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया है दोस्तों। हालांकि जहां बुधवार तक फिल्म की कमाई धुआंधार हो रही थी, वहीं अचानक गुरुवार को कलेक्शन नीचे गिर चुका है। ऐसा लग रहा है कि न्यू ईयर के सेलिब्रेशन और वेकेशन की मार इन फिल्मों पर पड़नी शुरू हो गई है। इस फिल्म ने वैसे 7 दिनों में देश भर में 300 करोड़ का कलेक्शन पार कर लिया है। बता दूं कि salaar ceasefire part 1 Shahrukh की फिल्म डंकी के अगले दिन यानी कि 22 दिसंबर को रिलीज हुई थी। फिल्म ने एडवांस बुकिंग में तो बाजी मारी है, साथ ही टिकट खिड़की पर भी छप्पर फाड़ कर कमाई की है। पर प्रभास की इस फिल्म की कमाई ने साउथ की कई बम्पर फिल्मों को जमकर टक्कर दी है। 90.7 करोड़ की ओपनिंग के साथ ही इस फिल्म ने प्रभास की पिछली धाकड़ फिल्म बाहुबली 2 को भी पछाड़ दिया है। सैकनिल्क की रिपोर्ट के मुताबिक salaar ने गुरुवार को 13.50 करोड़ की कमाई की है और वहीं फिल्म ने 7 दिनों में कुल मिलाकर 308.90 करोड़ का कलेक्शन किया है। इस फिल्म के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की बात करें तो इसने दुनिया भर में करीब 503 करोड़ के आसपास कमाई कर ली है। फिल्म salaar में प्रभास काफी दमदार रोल में दिखे हैं दोस्तों, और उनके एक्शन सीन्स की जमकर तारीफ भी हो रही है। इसके अलावा इस फिल्म में श्रुति हासन, ईश्वरी राव, श्रिया रेड्डी, टीनू आनंद और जगपति बाबू जैसे कलाकार भी हैं। ये फिल्म अपने मेगा एक्शन और दो दोस्तों के दुश्मन बनने की कहानी को लेकर खूब सुर्खियां बटोर रही है। क्या आपने ये फिल्म देख ली है? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। हमारी आज की राइटर है मनीषा जैन। हेलो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में और मैं हूं Anushka Tyagi. Prabhas starrer Salaar part 1 ceasefire 22 दिसंबर को रिलीज होने के बाद से ही बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड तोड़ रही है। इस फिल्म को रिलीज के पहले दिन से ही दर्शकों का जबरदस्त रिस्पांस मिला है और इसी के साथ salaar ने बॉक्स ऑफिस पर छप्पर फाड़ कमाई की है दोस्तों।
The world is my territory.
यहाँ तक कि वर्किंग डेज में भी ये फिल्म अच्छा परफॉर्म कर रही है। चलिए यहाँ जानते हैं salaar ने रिलीज के छठे दिन कितने करोड़ का कलेक्शन किया है। मैं बता दें कि salaar प्रभास की कमबैक फिल्म साबित हुई है। इससे पहले एक्टर की कई फिल्में बैक टू बैक फ्लॉप रही थी, लेकिन salaar ने धुआंधार ओपनिंग की और फिल्म का ताबड़तोड़ कमाई का सिलसिला जारी है दोस्तों। क्राइम थ्रिलर इस फिल्म ने दर्शकों का दिल जीत लिया है और इसी के साथ salaar वीकेंड पर ही नहीं बल्कि वीक डेज में भी अच्छा कारोबार कर रही है। फिल्म की कमाई की बात करें तो salaar ने रिलीज के पहले दिन 90.7 करोड़, दूसरे दिन 56.35 करोड़, तीसरे दिन 62.05 करोड़, चौथे दिन 46.3 करोड़ और पांचवें दिन 24.9 करोड़ का कलेक्शन किया है। वहीं अब इस फिल्म की रिलीज के छठे दिन यानी बुधवार की कमाई के शुरुआती आंकड़े भी आ गए हैं।
सैकनिल्क की अर्ली ट्रेंड रिपोर्ट के मुताबिक salaar ने रिलीज के छठे दिन यानी बुधवार को 17 करोड़ का कलेक्शन किया है। दोस्तों इसी के साथ salaar की 6 दिनों की कुल कमाई अब 297.40 करोड़ रुपए हो गई है। भाई घरेलू बॉक्स ऑफिस पर भी ये कमाई के नए रिकॉर्ड बेहद आसानी से कायम कर सकती है। salaar का जलवा देश ही नहीं बल्कि विदेशों में भी छाया हुआ है और ये film world wide box office पर खूब धमाल मचा रही है।
कभी कभी लगता है कि अपन ही भगवान है।
ग्लोबली फिल्म की कमाई की बात करें तो सैकनिल्क की रिपोर्ट के मुताबिक salaar ने रिलीज के 5 दिनों में दुनिया भर में 428.90 करोड़ का कलेक्शन किया था। वहीं दोस्तों छठे दिन फिल्म ने 500 करोड़ का आंकड़ा भी छू लिया है। salaar का डायरेक्शन KGF fame Prashanth Neel ने किया है। फिल्म में दोस्तों prabhas के अलावा Prithviraj Sukumaran, श्रुति हसन, टीनू आनंद, श्रिया रेड्डी, ईश्वरी राव और जगपति बाबू ने अहम रोल प्ले किया है। ये फिल्म काल्पनिक शहर खानसार पर आधारित है और दो दोस्तों पर केंद्रित है जो घटनाओं के दुर्भाग्यपूर्ण मोड़ के कारण कट्टर प्रतिद्वंदी बन जाते हैं। आपको ये फिल्म कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। हमारी आज की राइटर है मनीषा जैन।
आदि पुरुष और Prithviraj Sukumaran की हाल ही में रिलीज हुई film Salaar part 1 ceasefire cinema घरों में रिलीज के पहले दिन से डंकी को तोड़ रही है। इस फिल्म का क्रेज दर्शकों के सिर चढ़कर बोल रहा है और इसी के साथ ये फिल्म जमकर नोट छाप रही है।
पैसा ही पैसा होगा।
चलिए यहाँ जानते हैं आदि पुरुष स्टारर फिल्म ने रिलीज के चौथे दिन कितने करोड़ का कलेक्शन किया है। सेकनिल्क की एक वेबसाइट है, उसके अर्ली ट्रेंड रिपोर्ट के मुताबिक salaar ने रिलीज के चौथे दिन यानी मंडे को 42.50 करोड़ का कलेक्शन किया है। इसी के साथ salaar ने रिलीज के 4 दिनों में 251.60 करोड़ की कमाई कर ली है सिर्फ अपने देश में। salaar देश ही नहीं पूरी दुनिया में घूम चुकी है और ताबड़तोड़ कलेक्शन कर रही है।
क्यों हिला डाला ना?
इस फिल्म ने ग्लोबल बॉक्स ऑफिस पर महज 3 दिनों में 400 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर लिया है और अभी भी मजबूत बनी हुई है एकदम salaar की तरह। मेकर्स ने सोशल मीडिया पर अनाउंसमेंट की है कि फिल्म ने रिलीज के 3 दिनों में 402 करोड़ रुपए की कमाई कर ली है। वहीं दिसंबर को क्रिसमस पर पब्लिक हॉलिडे होने की वजह से फिल्म के कलेक्शन में चौथे दिन और ज्यादा इजाफा होने की उम्मीद है और कहा जा रहा है कि ये फिल्म क्रिसमस पर 450 करोड़ का आंकड़ा पार कर जाएगी, लेकिन मेरे को लग रहा है 500 कर जाएगी।
अच्छा, ठीक है।
Salaar part 1 ceasefire एक एक्शन से भरपूर ड्रामा है जिसे KGF fame Prashanth Neel ने लिखा और निर्देशित किया है। फिल्म से prabhas और Prithviraj Sukumaran के अलावा श्रुति हसन, जगपति बाबू, माइम गोपी, श्रिया रेड्डी और कई अन्य कलाकार ने अहम रोल प्ले किया है। फिल्म के दूसरे भाग का नाम भी रिवील हो गया है, salaar भाग 2 शौर्यांग पर्व के नाम से रिलीज होगी। वो ये भी बता देना चाहता हूं कि होमबेल फिल्म से ये मूवी 400 करोड़ रुपए के बजट में बनाई गई है। आपको क्या लगता है फिल्म किस किस फिल्म का रिकॉर्ड तोड़ने का कामयाबी हासिल कर पाएगी? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और देखते रहिए हमारा चैनल Bollygrad Studioz.
हेलो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में और मैं हूं आपके साथ अनुष्का त्यागी। फिल्म साहो से बॉलीवुड में डेब्यू करने वाले प्रभास लंबे समय से एक हिट फिल्म के लिए तरस रहे थे। उनकी पिछली फिल्म में साहो के अलावा राधेश्याम और आदि पुरुष भी अपना जादू चला पाने में असफल रही थी। दोस्तों, अब प्रभास अपनी लेटेस्ट फिल्म salaar के साथ हाजिर हैं और ऐसा लग रहा है कि उन्हें जिस सफलता का लंबे समय से इंतजार था वो ये फिल्म पूरा करने जा रही है। जी हाँ, salaar ceasefire part 1 release होते ही तहलका मचा डाला है और ये फिल्म इस साल के सारे रिकॉर्ड्स को तोड़ते हुए 90.7 करोड़ रुपए की ओपनिंग केवल भारत में कर डाली है। वहीं प्रभास की इस फिल्म की कमाई ने बॉक्स ऑफिस पर पठान और जवान जैसे फिल्मों को रौंद डाला है। आइए जानते हैं दोस्तों, रविवार को फिल्म ने कितनी कमाई की है। प्रभास और श्रुति हसन की इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तूफान ला दिया है। साल 2023 ने जाते जाते भारतीय सिनेमा इंडस्ट्री के नाम एक ऐसी फिल्म कर दी है जो कमाई के मामले में रोज नया इतिहास रचने जा रही है। हालांकि ओपनिंग की बात करें तो प्रभास की salaar अभी तक उनकी पिछली फिल्म बाहुबली के रिकॉर्ड नहीं तोड़ पाई है। दोस्तों, salaar ने 3 दिनों के भीतर ही 200 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया है। बता दें कि करीब 250 करोड़ के बजट में बनी प्रभास की इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचा दिया है। सैकनल की रिपोर्ट के मुताबिक इस फिल्म ने तीसरे दिन 61.00 करोड़ रुपए की धमाकेदार कमाई की है। इस तरह से 3 दिनों में फिल्म ने केवल इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 208.05 करोड़ का कलेक्शन कर लिया। भाई salaar का ये कलेक्शन इस साल बॉलीवुड की सबसे हिट फिल्म जवान को पछाड़ डाला है, जिसने 3 दिनों में 206.06 करोड़ का कलेक्शन किया था। सैकनल की रिपोर्ट के मुताबिक salaar ने जहां 2 दिनों में वर्ल्ड वाइड 243.80 करोड़ का कलेक्शन किया, वहीं 3 दिनों में यह आंकड़ा करीब 315 करोड़ के पार हो चुका है। केवल 2 दिनों में इस फिल्म ने विदेश में करीब 70 करोड़ रुपए की कमाई कर डाली। प्रभास की अब तक की शानदार फिल्मों में बाहुबली 2 ने हिंदी में 510.99 करोड़, साहो ने 145.67 करोड़, बाहुबली ने 118.5 करोड़ और राधेश्याम ने 19.36 करोड़ की कमाई की थी। दोस्तों, अब आपको क्या लगता है salaar कितने रिकॉर्ड्स तोड़ेगी? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। हमारी आज की राइटर हैं मनीषा जैन।
वैसे प्रभास की अपकमिंग फिल्म जिसे प्रशांत सिनेमैटिक यूनिवर्स ने बनाया है, उसकी रिलीज का काउंटडाउन शुरू हो चुका है और salaar अब सच में फिल्म बाहुबली को भी टक्कर देने वाली है या टक्कर दे चुकी है। अब किस तरह से टक्कर दे चुकी है ये तो पर्दे पर फिल्म देखने के बाद ही हमें मालूम चल पाएगा, पर इस टक्कर के पीछे का रीजन है फिल्म का एक्सपेंसिव और बढ़िया सेट। salaar का सेट इंडियन सिनेमा का लार्जेस्ट सेट कहलाया जाता है, जो कि रामोजी फिल्म सिटी में एक और रामोजी फिल्म सिटी डेवलप करके बनाया गया है। इसने तो KGF chapter 2 को भी पीछे छोड़ दिया है। दूसरी बात यह है कि सिर्फ 5% CGI का इस्तेमाल किया गया है और 95% प्रैक्टिकल सेट डिजाइन देखने को मिलेंगे, मतलब रियल लोकेशंस पर शूटिंग जहां VFX का इस्तेमाल नहीं हुआ है। अगर बाहुबली को salaar से इस बात को लेकर हम कंपेयर करते हैं तो डेफिनेटली बाहुबली में कई सारे VFX का इस्तेमाल किया गया था और लार्जर देन लाइफ सेट्स बनाने के बावजूद भी, पर salaar में ऐसा कुछ नहीं है। वैसे salaar का सेट बनाने के पीछे आर्ट डायरेक्टर शिवा कुमार का हाथ है, तो वही सिनेमाटोग्राफर है भुवन गौड़ा, जो KGF series के साथ भी जुड़ चुके थे, उन्होंने इस बात को क्लियर कर दिया था कि सालार KGF Baahubali को पहले ही पीछे छोड़ चुकी है। वैसे आपकी नजर में कौन मारेगा 2023 के क्रिसमस पर बाजी? अब दो दो सांता क्लॉसेस जो आने वाले हैं, तो किस सांता क्लॉज को ज्यादा पसंद किया जाना है ये तो तभी मालूम चल पाएगा जब उनकी फिल्म रिलीज होगी। अब यहाँ प्रभास के साथ साथ शाहरुख खान की डंकी की बात हो रही है। वैसे डंकी हो या फिर सालार, दोनों ही फिल्मों के लिए बहुत बड़ा चैलेंज होने वाला है ओपनिंग डे पर। जैसे कि फिल्म RRR, जवान का लेवल ओपनिंग डे पर ही मैच कर पाना इन दोनों फिल्मों के लिए थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। और प्रभास की आदि पुरुष भी ओपनिंग डे पर रिकॉर्ड बना चुकी है, तो वो भी उनके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा। ऊपर से बात यह है कि प्रभास की फिल्म साउथ मार्केट में तो बढ़िया नंबर्स कमाएगी ही, जिसका फायदा डंकी को तो नहीं हो सकता। पर एक ऐसा ऑब्जर्वेशन निकल कर आया है कि डायरेक्टर प्रशांत नील, जिन्होंने सालार बनाई है, उनकी KGF film को पंजाब से बहुत बढ़िया फायदा हुआ था, पर सालार को लेकर पॉसिबिलिटी थोड़ी कम है। इसका रीजन है डंकी, क्योंकि डंकी की कहानी पंजाब से ही जुड़ी हुई है। इसका मतलब डंकी को वहां से सबसे ज्यादा प्यार मिलेगा। हाँ, ये बात सही है कि डंकी तमिल तेलुगु भाषा में डब नहीं होगी, जिसका फायदा यहाँ पर प्रभास को हो जाएगा, यानी कि सालार को होगा। पर फिर भी ओपनिंग डे पर या फिर ओपनिंग वीकेंड पर इन दोनों फिल्मों को थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़ेगा। Let's see कि क्या होता है। फिलहाल आपका इस पर क्या कहना है हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें।
हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में और मैं हूं आपके साथ अनुष्का त्यागी। अब भाई salaar को आने में कुछ ही दिन बचे हैं और हाल ही में salaar में अहम रोल प्ले करने वाले Prithviraj Sukumaran ने अपने किरदार वर्धमान के बारे में एक इंटरव्यू में बात की है। दोस्तों, जब उनसे पूछा गया कि ट्रेलर देखने के बाद ऐसा कहा जा सकता है कि वर्धमान का किरदार काफ़ी इंटेंस होने वाला है, तो क्या वर्धमान इंटेंस है? तो उन्होंने कहा कि हाँ, वर्धमान एक इंटेंस कैरेक्टर है और salaar फिल्म ही वर्धमान और प्रभास के देवा के कैरेक्टर के बीच ही फ्रेंडशिप पार्ट पे बेस्ड है। दोस्तों, साथ ही उन्होंने कहा कि KGF 2 की शूटिंग के दौरान प्रशांत ने उन्हें salaar की स्क्रिप्ट सुनाई थी और जब उन्होंने खुद को एज वर्धा इमेजिन किया तो वो उनके परफेक्ट लगे दोस्तों। और साथ ही ये काफ़ी अच्छी स्क्रिप्ट थी जिन्होंने काफ़ी वक्त के बाद सुनी। साथ ही प्रशांत के बारे में बात करते हुए उन्होंने कहा कि उनका एक फिल्म का हिस्सा बनना काफ़ी सही फैसला था, क्योंकि प्रशांत एक ऐसे डायरेक्टर हैं जो पूरा का पूरा शॉट ही बदल सकते हैं और अगर उन्हें ऐसा लगा कि आपका इनपुट सही है और वो दोस्तों आपको हमेशा ही इंक्लूडेड फील कराते हैं और ये बात उनके लिए काफ़ी अहम थी। उनके साथ दोस्तों जब पृथ्वी से ये पूछा गया कि फिल्म में वर्धा और देवा काफ़ी अच्छे दोस्त है, लेकिन क्या आप ऑफ सेट उनका और प्रभास का इक्वेशन ऐसा ही है? तब दोस्तों उन्होंने कहा कि ये इम्पॉसिबल है कि आप प्रभास को जानो और उनके दोस्त ना बनो। आगे उन्होंने कहा कि उनके काफ़ी कम दोस्त हैं और प्रभास उनमें से एक हैं जिनके साथ वो कॉन्स्टेंटली इन टच रहते हैं और उनके मैसेजेस पर बात भी होती है। उनका मानना है कि प्रभास के पास दूसरों की खुशी में खुश होने का एक गिफ्ट है। वो जब भी सेट पर होते हैं अपने आसपास सभी को कंफर्टेबल फील कराने की कोशिश करते हैं, सबके साथ खाना खाते हैं और उनके साथ काम करने के बाद उन्हें ये समझ में आ गया कि लोग उन्हें डार्लिंग क्यों कहते हैं, क्योंकि वो सच में एक डार्लिंग है और डाउन टू अर्थ है। और दूसरे पहली बार नहीं है कि प्रभास की किसी को स्टार ने उनकी तारीफ़ की है। हमारे डार्लिंग है ही ऐसे कि किसी को भी दोस्तों उनके साथ काम करना अच्छा ही लगता है। इसके साथ ही जब पृथ्वी से ये पूछा गया कि salaar को लेकर जो अभी तक जो सामने आया है क्या फिल्म में उससे भी ज़्यादा है, तब उन्होंने कहा कि अभी हमने पूरी salaar नहीं देखी है और अभी तक जो सामने आया है उससे काफ़ी ज़्यादा salaar ऑफर करने वाली है। ऑडियंस को सिर्फ एक्शन ही नहीं बल्कि एक अच्छा ड्रामा भी देखने को मिलने वाला है और उनके लिए परफेक्ट और एक ग्रेट सिनेमैटिक एक्सपीरियंस होने वाला है। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि salaar का पार्ट 2 भी इसी लेवल का है। अब Prithviraj Sukumaran की बातों से तो यही लग रहा है कि वो अपनी इस फिल्म को लेकर काफ़ी कॉन्फिडेंट है। अब देखना ये दिलचस्प होगा कि उनकी और प्रभास की जोड़ी क्या कमाल दिखाती है। आपका इसके ऊपर क्या कहना है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हमारी आज की राइटर है मनीषा विधानी।
एक गैंग मेंबर बनना हलवा नहीं है बेड़ो, समझा?
क्या है salaar फिल्म के फ्लॉप होने के चांसेस? भाई salaar का ये पहला पार्ट जिसे ceasefire नाम दिया गया है, उसमें किसी जंग की शुरुआत होकर रुकने की खबर है। और जिस तरह से जब टीजर में salaar को इंट्रोड्यूस किया गया और जुरासिक पार्क का मेंशन किया गया, तब वो अफ्रीकी गैंगस्टर डर जाते हैं। उससे ये साफ पता चलता है कि salaar का डर 11 मुल्कों तक फैला हुआ है। साथ ही salaar के किरदार को जिस तरह से रॉकी भाई के ऑपोजिट दिखाया है वो भी इंटरेस्टिंग है, जिससे हम एक बात तो दावे के साथ कह सकते हैं कि ये दोनों अगर एक साथ टीम में काम करेंगे तो डेडपूल और स्पाइडरमैन वाली ही फीलिंग आने वाली है। साथ ही यहाँ सोचने वाली बात तो ये भी है कि इतने सारे salaar प्लस KGF के जो कनेक्शन सामने आए हैं उनका कोई एक्चुअल में मतलब होगा भी या नहीं, या ऐसा भी हो सकता है कि हम इतने सारे अनुमान लगा रहे हो लेकिन salaar में रॉकी भाई की एंट्री ही ना हो, या फिर salaar KGF universe का हिस्सा ही ना हो। लेकिन हाल ही में दीपावली पर रिलीज हुई टाइगर 3 में जिस तरह से SRK के पठान के किरदार के साथ साथ ऋतिक रोशन के मेजर कबीर के किरदार की एंट्री हुई, उसे देखकर तो ऐसा लगता है कि स्पाई यूनिवर्स पूरी तरह से एक यूनिवर्स से कॉन्सेप्ट को फॉलो कर रहा है और अपनी फिल्मों को इंटरकनेक्ट करके अपने किरदारों के बीच कनेक्शन एस्टैब्लिश कर रहा है, जिससे आगे चलकर स्पाई यूनिवर्स के पास मूवी आइडियाज की कमी ना हो।
जिसे हॉलीवुड के हर मूवी यूनिवर्स में अनलिमिटेड पार्ट्स आते ही रहते हैं, और ऐसे ही अगर प्रशांत नील को अपना एक यूनिवर्स क्रिएट करना है तो कैसे भी करके उन्हें रॉकी और सालार का कनेक्शन दिखाना होगा। फिर वो कैप्टन अमेरिका और आयरन मैन के बीच हुई सिविल वॉर की तरह भी हो सकता है, या फिर Avengers the age of Ultron की तरह भी हो सकता है। या तो वो आपस में लड़ेंगे या फिर वो एक सिमिलर एनिमी के खिलाफ लड़ेंगे, लेकिन दोनों का एक स्क्रीन पर आना जरूरी है। साथ ही अगर हम प्रभास के किरदार को रॉकी भाई के जैसा मानते हैं तो जगपति बाबू का किरदार अधीरा जैसा है, जो उनके फर्स्ट लुक पोस्टर को देखकर ही पता लग जाता है। तो वहीं पृथ्वीराज का किरदार गरुड़ा जैसा होने वाला है, जिनकी एक झलक हमने टीजर में देखी, और उनके किरदार और गरुड़ा में एक सिमिलैरिटी भी है, जो है दोनों के सीरियस एक्सप्रेशन और साथ ही काला टीका जो गरुड़ा लगाता था वही पृथ्वीराज के किरदार ने भी लगाया है, और इन दोनों के बीच एक काफी तगड़ा कनेक्शन भी निकल कर आने वाला है। तो आपके क्या विचार हैं, सालार का KGF के साथ कनेक्शन होगा कि नहीं? हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर बताएं और देखते रहिए हमारा channel Bollygrad Studioz।
Lion, cheetah, tiger, elephant, very dangerous.
तो हमारी प्यारी ऑडियंस, डंकी का टीजर देखा कि नहीं? नहीं नहीं, इस वीडियो में हम सालार को लेकर ही बात करने वाले, पर क्या है ना कि आजकल सालार और डंकी हम साथ साथ है वाला गाना गाकर एक साथ चर्चा में रहते हैं, इसलिए पूछा मैंने। खैर, प्रभास की सालार दिसंबर में रिलीज होने वाली है और अब नवंबर महीना तो शुरू हो चुका है, जिसके चलते मेकर्स कुछ मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज अपनाने वाले हैं, कुछ बढ़िया प्लान करने वाले हैं। वैसे सालार के मेकर्स के दिमाग में क्या चल रहा है ये बस वही जाने, पर ऐसा कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में एक गाना हमें देखने को मिलेगा। वैसे ये भी कहा जा रहा था कि प्रभास एक स्पेशल सॉन्ग नवंबर में शूट करने वाले हैं, उसके साथ कुछ पोस्टर्स भी सामने आएंगे और जिसमें 6-7 पोस्टर्स हो सकते हैं। वैसे प्रभास के जन्मदिन पर आया पोस्टर फैंस को नाराज करके चला गया था, पर अब ऐसा ना हो। वैसे फिल्म की कास्ट में से किसी ने एक इंटरव्यू के वक्त कहा था कि नवंबर महीने में सालार की टीम सिर्फ प्रमोशन पर ही ध्यान दे सकती है, पूरा महीना सिर्फ और सिर्फ प्रमोशन। अब ये डंकी की वजह से है या अगर ये क्लैश ना भी होता तब भी यही स्ट्रैटेजी अपनाई जाती, ये तो वही जाने। वैसे पहले ये भी बताया गया था कि 2 ट्रेलर्स भी आ सकते हैं, पर उसके बारे में अभी तक कुछ कंफर्म नहीं है। इनके प्लान्स चेंज होते रहते हैं। एक ट्रेलर प्रभास के जन्मदिन पर लाया जाने वाला था और दूसरा नवंबर में, पर अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। जब फिल्म 28 सितंबर को रिलीज होने वाली थी उस वक्त ये कहा जा रहा था कि जैसे ही टीजर रिलीज हुआ, जिसमें हमें KGF vibes आ रही थी, क्योंकि ये फिल्म KGF universe में ही बनाई जा रही है, तो उसकी वजह से फिल्म का बज़ काफी ज्यादा बढ़ गया था। तो वहां पर कुछ लोग ये भी अंदाजा लगा रहे थे कि आगे चलकर प्रमोशन में डायरेक्टर प्रशांत नील SS Rajamouli को भी ग्रैंड प्रमोशन में इन्वॉल्व कर सकते हैं और बहुत बड़ा मार्केटिंग कैंपेन भी चलाया जा सकता है। वैसे salaar के मेकर्स अपने प्रोडक्ट को लेकर काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट नजर आ रहे हैं, पर वो प्रमोशंस में कमी तो नहीं रखेंगे क्योंकि सामने डंकी का बहुत बड़ा चैलेंज जो है और अपनी फिल्म की मैसिव ग्रोथ देखने के लिए salaar के मेकर्स कुछ भी कर सकते हैं। कोई बढ़िया सा पब्लिक इवेंट भी कर सकते हैं, ट्रेलर को किसी खास दिन पर भी ला सकते हैं, पर इस पर मोहर लगना अभी बाकी है मेरे दोस्त। सो let's wait कि ये कौन सा बॉम्ब फोड़ने वाले हैं जिससे नवंबर में दिवाली के साथ साथ एक और बढ़िया धमाका हो जाए। फिलहाल आपको क्या लगता है हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आज के लिए बस इतना ही। मैं प्रगति मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। सेफ रहिए, मुस्कुराते रहिए, Bye bye.
Lion, cheetah, tiger, elephant. Very dangerous.
वैसे दोस्तों देखा जाए तो साल 2023 खुद को बहुत खुशनसीब मानता होगा, क्योंकि इस साल को पता नहीं कितनी बढ़िया बढ़िया फिल्मों के दर्शन हुए हैं, जिसमें पठान है, जवान है, गदर 2 है, लियो है और अब टाइगर 3 है। और अभी तो स्टॉक बाकी है जिसमें आती है प्रभास की salaar, शाहरुख खान की डंकी और रणबीर कपूर की एनिमल। वैसे इसमें से गदर 2 और डंकी को छोड़ दे तो बाकी सारी फिल्में जबरदस्त मास मसाला फिल्में हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि ये साल मास मसाला फिल्मों से भरा पड़ा है। और अब ऐसे में प्रभास की salaar भी मैदान में उतरने वाली है, पर एक और एक्शन मसाला फिल्म देखने मिलेगी, ये एक पॉजिटिव साइड होगा। तो दूसरा साइड ये भी हो सकता है ना कि बार बार सिर्फ एक्शन फिल्में ही हमें देखनी पड़ेगी क्या? मतलब नॉन स्टॉप एक ही जनर की फिल्में देख देख कर 10 में से 5 बंदे तो बोर हो जाएंगे ना। अब आप कहेंगे इसीलिए तो दूसरा ऑप्शन भी दिया गया है, अगर salaar नहीं देखनी तो डंकी देख लो। पर नहीं, अभी तो हम बात salaar की कर रहे हैं ना, तो उसी की करते हैं। और salaar में कूट कूट कर एक्शन सीक्वेंसेस भरे पड़े हैं। 750 व्हीकल्स के साथ एक्शन सीक्वेंसेस शूट किए गए हैं। इतना ही क्यों, 20 मिनट का एक ऐसा एक्शन सीक्वेंस भी है जो समुंदर में देखने को मिलेगा। और डार्क सेंट्रिक टीम के साथ salaar बनाई जा रही है तो उसका इम्पैक्ट काफी पावरफुल होता है। पर कहीं ऐसा ना हो जाए कि इस चक्कर में हमें एक्शन का ओवरडोज मिल जाए। दरअसल थलापति की लियो बॉक्स ऑफिस पर अच्छे आंकड़े इकट्ठे कर रही है, पर इसके सेकेंड हाफ को लेकर कुछ रिएक्शंस ऐसे भी आए थे कि सेकेंड हाफ में बहुत फाइट सीक्वेंस दिखाने से लोग तंग आ गए हैं, बोर हो गए हैं। अगर हम टाइगर 3 की बात करें तो सलमान खान की फिल्म जलवा तो दिखा रही है, पर इसमें भी बहुत ही ज्यादा एक्शन है और ऐसे ऐसे एक्शन सीक्वेंसेस है ना जो हम इमेजिन भी नहीं कर सकते, हमारे इमेजिनेशन से कोसों दूर है और कहीं कहीं पर तो ये ठीक से एग्जीक्यूट भी नहीं किया गया है। पर इससे होता ये है ना कि कभी कभी स्टोरी लाइन को धक्का पहुंच जाता है अगर ठीक तरह से बैलेंस बनाकर ना रखे तो। ऊपर इसमें वॉयलेंस भी होगा और अगर रणबीर की एनिमल फिल्म देखें तो उसमें भी एक्शन है, ड्रामा है और वॉयलेंस तो भाई कूट कूट कर है। और दोनों फिल्मों के डायरेक्टर्स इसकी गारंटी देते हैं कि हमारी फिल्में मोस्ट वॉयलेंट फिल्में होगी। तो सोचिए कि वॉयलेंस के मामले में भी ये लोग एक दूसरे को टक्कर देने वाले हैं, तो कहीं ऐसा ना हो जाए कि वॉयलेंस का भी ना अब ओवरडोज मिल जाए। तो ऐसी हालत में डिसअपॉइंटमेंट हो सकती है जो कि प्रभास की फिल्म के लिए बहुत महंगी पड़ सकती है। अभी कहीं कहीं जगह पर नॉर्थ में स्पेशली एक्शन फिल्मों को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिस्पॉन्स भी नहीं मिल पा रहा है, तो ऐसी सिचुएशन में ऑडियंस की एक्सपेक्टेशन को फुलफिल करने का बहुत बड़ा काम सालार को करना पड़ेगा। पर दूसरी बात यह है कि चिंता करने की जरूरत भी नहीं है। यहाँ प्रशांत नील जैसे डायरेक्टर हैं जो कंटेंट के मामले में कॉम्प्रोमाइज करके सिर्फ एक्शन को ओवरडोज नहीं दे सकते, क्योंकि KGF example तो हमारे सामने है ही। ऐसे में सालार में एक्शन सीक्वेंसेस का ओवरडोज नहीं होगा, बल्कि सही बैलेंस दिखाई देगा। फिलहाल आपका इस पर क्या कहना है हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही। मैं प्रगति मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। सेफ रहिए, मुस्कुराते रहिए, बाय बाय। आज जो डायरेक्टर्स इन दो बातों को ध्यान में रखकर कोई फिल्म बनाते हैं कि कंटेंट is king और ऑडियंस भगवान है, हमारी जज है, उन्हीं की फिल्मों को 500 1000 करोड़ क्लब में खेलने का मौका मिलता है। और जो ये बात ध्यान में नहीं रखते उनकी भैंस पानी में चली जाती है। अब आप कहेंगे कि सालार को लेकर ये सब कहने की क्या जरूरत है? जरूरत तो है ना भाई। सालार में प्रभास का स्टारडम है, डायरेक्टर प्रशांत नील का डायरेक्शन है, पर आप स्टोरी भी तो देखोगे ना। ये स्टोरी तो होती है जो हमें 3 घंटे बिठा कर रखने का दम रखती है।
तो ये सब कहने की वजह ये है कि प्रभास ने हैट्रिक बनाई थी, वो भी फ्लॉप फिल्मों की, जिसकी वजह थी बहुत ही बकवास स्टोरी लाइन। अब वो तीन फिल्में आपको पता ही होंगी, साहो, राधेश्याम और आदि पुरुष। पर salaar में प्रभास ऐसी गलती दोहराना नहीं चाहते हैं और ना ही कोई और। उनका माइंडसेट है कि अब ऐसा करना है कि बस अच्छा काम करना है, अच्छी स्क्रिप्ट, अच्छे डायरेक्टर is equal to 1000 crore. अब प्रशांत नील जो KGF universe में salaar बना रहे हैं तो उसकी वजह से डरने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि स्टोरी लाइन दमदार होगी और यही देखते हुए प्रभास ने इस फिल्म को साइन किया है। अब कंटेंट is king तो है ही, पर शाहरुख खान जो फिल्मों के किंग है, उनकी डंकी भी प्रभास के सामने है। और आपको पता है ना कि डंकी के डायरेक्टर राजकुमार हिरानी ने 2021 में मल्टीपल ड्राफ्ट बनाए थे ताकि फिल्म के सेकेंड हाफ को मजबूत बना सके। उन्होंने सेकेंड हाफ के लिए पता नहीं कितनी बार उसे रीराइट किया होगा अपने राइटर्स टीम के साथ, क्योंकि एक बार स्टोरी पक्की बन गई तो फिल्म का आधा सक्सेस तो वहीं पर फिक्स होता है। तो अगर हिरानी की फिल्म को टक्कर दे रहे हैं जो स्टोरी में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करते, जिनकी स्टोरी फिल्म को परफेक्ट बना देती है, तो ऐसे मामले में salaar की स्टोरी भी उसी तरह की होनी चाहिए। वैसे ये बात तो है ही, अब स्टोरी कैसी है ये तो वक्त आने पर ही मालूम चल पाएगा। पर प्रभास के ऊपर अब 1500 करोड़ का प्रेशर है, जैसे उनकी अपकमिंग फिल्म कल्कि 2898 AD 600 crore के साथ बन रही है। फिर उनकी एक हॉरर कॉमेडी फिल्म 250 करोड़ में बन रही है। डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा के साथ 250 करोड़ की स्पिरिट फिल्म को वो बना रहे हैं और salaar का बजट 400 करोड़ रुपए का है। इसका मतलब कुल मिलाकर 1500 करोड़ का प्रेशर अब प्रभास के कंधों पर है। देखते हैं कि प्रभास पर लगाए जाने वाला ये पैसा वसूल होता है या फिर नहीं। और इन सब में पहली रिलीज होगी salaar. तो फिलहाल आपको क्या लगता है, प्रभास क्या इस बार हमारे उम्मीदों पर खड़े उतर पाएंगे या फिर नहीं? हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही। मैं प्रगति मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। सेफ रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye. हम इस क्रिसमस पर भारतीय सिनेमा के इतिहास के सबसे बड़े क्लैश में से एक को देखने के लिए तैयार हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं बॉक्स ऑफिस पर डंकी वर्सेस salaar के हाई वोल्टेज क्लैश की, जहां दोनों फिल्मों के डायरेक्टर्स फैंस को ज्यादा से ज्यादा अपनी तरफ अट्रैक्ट करने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। वहीं प्रभास यानी कि salaar का KGF star यश के किरदार रॉकी भाई के साथ कनेक्शन उस पूरे के पूरे क्लैश को salaar की तरफ ज्यादा झुकाता है। साथ ही हम ये भी नहीं कह सकते कि ये एक अफवाह है, क्योंकि KGF universe के डाई हार्ट फैंस ने हमारे सामने ऐसी कई सारी थ्योरीज रख दी है जिन्हें देखकर तो ऐसा ही लगता है कि KGF और salaar एक दूसरे से डायरेक्ट कनेक्टेड है। इन सभी थ्योरीज में से मेरी सबसे फेवरेट थ्योरी है salaar का रॉकी भाई को बचाना, लेकिन फरमान बनकर नहीं। हम यहाँ ऐसी थ्योरी की बात कर रहे हैं जिसके हिसाब से salaar को रॉकी भाई को पकड़ने का कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है और वो कॉन्ट्रैक्ट उसे अफ्रीकी गोल्ड स्मगलर ने दिया है, जिसे रॉकी का उसके देश में आकर उस पर राज करना जरा भी पसंद नहीं आया। और साथ ही रॉकी ने 16 मुल्कों में जो क्राइम्स किए हैं उसके बाद उसके दुश्मन भी काफी ज्यादा बढ़ गए हैं और उसका सबसे बड़ा दुश्मन है ये अफ्रीकी स्मगलर, क्योंकि उसे रॉकी और इनायत खलील दोनों ने ही धोखा दिया है। रॉकी की डायरेक्ट डील तो आपको याद ही होगी, जिसका जिक्र KGF 2 में हुआ था और उसी डील को पूरी करने के चक्कर में उसने अपने दुश्मनों की संख्या बढ़ा दी और अब इस अंडरवर्ल्ड के डॉन ने अपने लेफ्ट हैंड मैन यानी कि salaar को रॉकी को मारने का कॉन्ट्रैक्ट दे दिया है, उसे पकड़ने का कॉन्ट्रैक्ट दिया है। लेकिन जब salaar KGF में आता है तो वो देखता है कि रॉकी मर चुका है और फिर जब वो KGF के लोगों से मिलता है और रॉकी के बारे में सुनता है तो उसे रॉकी इम्प्रेसिव लगता है और salaar का किरदार भी रॉकी की तरह ही है, इसलिए वो इस किरदार को जानने की कोशिश करेगा, उसे समझेगा और आखिर में उसका फैन बन जाएगा और अपने बॉस को धोखा देकर रॉकी से हाथ मिला लेगा और फिर ये दोनों मिलकर रॉकी की माँ का सपना पूरा करेंगे। लेकिन कहानी इतनी सिंपल भी नहीं होगी, क्योंकि इसमें पहले रॉकी और salaar के बीच फाइट होगी और फिर वो दोनों एक होंगे। ये थ्योरी बाकी सभी थ्योरी से अलग है और लॉजिकल भी है, इसलिए मेरे हिसाब से हम ऐसा कुछ salaar में देखना एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो इस पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही। मैं प्रगति मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। सेफ रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye.
कौन सी फोटो लीक हुई प्रभास की? हेलो, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में और मैं हूं आपके साथ अनुष्का त्यागी। salaar एक अपकमिंग इंडियन एक्शन फिल्म है जो 2023 में रिलीज होगी और इस फिल्म के डायरेक्टर prashanthneel हैं, जिनके बारे में पूरी दुनिया जानती है और इसी के साथ वो अपने पूरे इंडिया के one of the famous directors की लिस्ट में भी शामिल हो गए हैं। prashanthneel ने KGF chapter 1 और KGF chapter 2 direct करी हैं, जो ऑलरेडी वर्ल्ड फेमस मूवीज बन चुकी हैं। Salaar movie Hombale films production house के अंडर ही प्रोड्यूस हो रही है, जिसके प्रोड्यूसर हैं विजय। KGF की फ्रेंचाइजी भी होमेबल फिल्म्स के अंडर ही प्रोड्यूस हुई है। salaar movie के मेन स्टार हैं प्रभास और इनको पूरी दुनिया जानती है क्योंकि इन्होंने SS Rajamouli की फिल्म बाहुबली में काम किया है और बाहुबली 2 the conclusion Indian cinema की सेकंड हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म है और इनकी एक्टिंग इस फिल्म में लोगों को काफी पसंद भी आई थी। प्रभास ने भी रिसेंटली एक फिल्म करी है जो Amazon Prime Video पर है, जिसका नाम है राधे श्याम और इस मूवी के अलावा भी इन्होंने बहुत सारी मूवीज करी हैं जैसे मिर्ची, साहो और रिबेल। इस फिल्म में प्रभास के साथ और भी टैलेंटेड एक्टर्स काम कर रहे हैं जैसे Prithviraj Sukumaran, श्रुति हसन और जगपति बाबू। श्रुति हसन ने बॉलीवुड फिल्म्स में काफी काम किया है, जैसे लक, जिसमें संजय दत्त भी थे और रमैया वस्तावैया भी। और साथ ही श्रुति हसन के फादर को सभी जानते हैं कि वो कितने महान एक्टर हैं। पृथ्वीराज सुकुमारन इस फिल्म से तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री में 12 साल बाद एंटर करेंगे और उन्हें देखने के लिए उनके फैंस बहुत ज्यादा एक्साइटेड हैं। उनकी लास्ट फिल्म तेलुगु इंडस्ट्री में पुलिस पुलिस थी, जो 2010 में रिलीज हुई थी। तो चलिए दोस्तों, अब थोड़ी सी और चीजें जान लेते हैं इस फिल्म के बारे में। Salaar फिल्म की शूटिंग ऐसा बताया जा रहा है कि अक्टूबर और नवंबर के तक खत्म हो जाएगी, क्योंकि उसके बाद फिल्म मेकर्स फिर से बिजी होंगे KGF chapter 3 की शूटिंग के लिए। बट अभी इस मंथ Salaar फिल्म की शूटिंग नहीं हो रही है, क्योंकि अभी कुछ टाइम पहले फिल्म के मेन एक्टर प्रभास की नी सर्जरी हुई थी, जिसकी वजह से उनकी फिजिकल फिटनेस पर अफेक्ट हुआ है और उनका वेट बढ़ गया है। प्रभास Salaar फिल्म की शूटिंग जून में स्टार्ट करने वाले हैं। सोशल मीडिया पर Salaar फिल्म की एक फोटो लीक हो गई थी, जिसमें प्रभास सूट में खड़े हुए हैं और फिल्म मेकर्स बहुत कंसर्न थे इस चीज को लेकर, क्योंकि एक सरप्राइज एलिमेंट वो जो चाहते हैं कि ऑडियंस को मिले वो नहीं मिलेगा अगर ऐसी फोटोज लीक हो जाएंगी तो। फैंस को प्रभास की लीक फोटो बहुत ज्यादा पसंद आई है और वो इस फोटो को देख के फैंस और भी ज्यादा एक्साइटेड हैं इस फिल्म के लिए। अभी तक Salaar फिल्म से कोई भी ऑफिशियल न्यूज नहीं आई है, जिसकी वजह से फैंस काफी फ्रस्ट्रेटेड हैं, क्योंकि फिल्म के डायरेक्टर प्रशांत नील ने प्रॉमिस किया था फैंस को कि मई मंथ में फिल्म के बारे में कोई ना कोई डिटेल वो शेयर जरूर करेंगे। Salaar शूटिंग के पहले प्रभास प्रोजेक्ट के फिल्म की भी शूटिंग करेंगे, जिसमें वो अमिताभ बच्चन, दीपिका पादुकोण और दिशा पटनी के साथ दिखाई। प्रभास की ऑलरेडी एक फिल्म 1000 करोड़ से ज्यादा अर्न कर चुकी है और साथ ही प्रशांत की भी एक फिल्म 1000 करोड़ को क्रॉस कर चुकी है। प्रभास और प्रशांत नील की इस फिल्म से लोग काफी एक्सपेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि इन दोनों ने अपनी रेपुटेशन कुछ ऐसी ही बना ली है। ऐसे में फिल्म मेकर्स के लिए टफ हो जाता है फैंस के एक्सपेक्टेशन से मैच करना। बट प्रशांत नील और प्रभास पूरा ही ट्राई कर रहे हैं कि फैंस को उन्हीं के लिए फिल्म पसंद आए। हो सकता है कि इस फिल्म में हमें KGF के स्टार यश भी दिखाई दे, क्योंकि फिल्म के प्रोड्यूसर विजय ने ये कहा था कि वो ट्राई कर रहे हैं इन फिल्म्स को मार्वल यूनिवर्स की तरह बनाने का, जो कि वर्ल्ड वाइड पॉपुलर है। हाई बजट आइडिया लेकर आए हैं प्रशांत नील, कैसा होगा प्रभास का लुक इस फिल्म में? नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में और मैं हूं आपके साथ Anushka Tyagi. Pan India star Prabhas बहुत जल्द अपनी अपकमिंग एक्शन थ्रिलर Salaar की शूटिंग शुरू करने वाले हैं। प्रशांत नील जो KGF के डायरेक्टर हैं और उनकी टीम ने इस फिल्म के मैसिव एक्शन सीक्वेंस को प्रिपेयर करना शुरू कर दिया है। इस फिल्म के डायरेक्टर ने ट्विटर का सहारा लिया फिल्म के बिहाइंड the scene को शेयर करने के लिए। वीडियो में देखा जा सकता है कि प्रशांत नील आर्ट डायरेक्टर शिवा कुमार को कुछ एक्सप्लेन कर रहे हैं। वीडियो शेयर करते हुए उन्होंने लिखा, Captain @Prashant Neel and art director @Shiva Kumar art preparing for an action sequence. Prabhas के अलावा Salaar फिल्म में श्रुति हसन, पृथ्वीराज सुकुमारन, जगपति बाबू, मधु गुरु स्वामी और ईश्वरी राव हैं। इस फिल्म में प्रभास एक डायनामिक रोल में दिखने वाले हैं और श्रुति हसन इस फिल्म की फीमेल लीड कास्ट हैं। ये फिल्म तेलुगु, तमिल, मलयालम और हिंदी लैंग्वेज में भी रिलीज होगी और मेकर्स इस फिल्म को 2023 तक रिलीज करेंगे।
इस फिल्म के टेक्निकल क्रू में सिनेमाटोग्राफर भुवन गौड़ा और फिल्म डायरेक्टर रवि बसरूर हैं। इस फिल्म का प्रोडक्शन भी वही प्रोडक्शन हाउस कर रहा है जिसने KGF को प्रोड्यूस किया था, यानी कि होमेबल फिल्म्स। जिस तरह से इस फिल्म का बजट बताया जा रहा है, ऐसा लग रहा है कि ये फिल्म भी KGF की तरह ऑल इंडिया सिनेमा हिट होने वाली है। हाल ही में फिल्म का पोस्टर रिलीज हुआ है जिसमें प्रभास को काफी एस्थेटिक लुक में देखा जा सकता है। प्रशांत इस समय एक तेलुगु फिल्म बगीरा पर काम कर रहे हैं जो इसी साल रिलीज होने वाली है। प्रशांत इस फिल्म में राइटिंग एंड स्क्रीन प्ले का रोल प्ले कर रहे हैं जो काफी इंपॉर्टेंट है इनके लिए। प्रभास के लिए ये प्रोजेक्ट भी काफी इंपॉर्टेंट है because उनकी लास्ट फिल्म राधेश्याम इतना टाइम पैक नहीं कर पाई थी जिस प्रकार की उनकी फैन फॉलोइंग है। ऐसे में दोस्तों देखना होगा कि salaar कैसे इम्पैक्ट करने वाली है इंडियन सिनेमा पर। सुपरस्टार यश के बाद प्रशांत ने प्रभास पर दाव लगाया है तो कुछ सोचकर तो लगाया होगा, क्योंकि वो all time blockbuster film Baahubali series के सुपरस्टार्स हैं। ऐसे में फिल्म को भी ब्लॉकबस्टर बनाने की पूरी कोशिश की जाएगी। आशा करते हैं आपको हमारी आज की वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज इसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हम फिर हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ में, तो आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Bollygrad Studioz. और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में और मैं हूं आपके साथ अनुष्का त्यागी। salaar एक अपकमिंग इंडियन एक्शन फिल्म है जो 2023 में रिलीज होगी और इस फिल्म के डायरेक्टर prashanthneel हैं, जिनके बारे में पूरी दुनिया जानती है और इसी के साथ वो पूरे इंडिया के one of the famous directors की लिस्ट में भी आ गए हैं। दोस्तों prashanthneel ने KGF chapter 1 और KGF chapter 2 direct करी है जो ऑलरेडी वर्ल्ड फेमस मूवी बन चुकी है। Salaar movie Hombale films production house के अंडर ही प्रोड्यूस हो रही है जिसके प्रोड्यूसर हैं विजय। KGF की फ्रेंचाइजी भी होमेबल फिल्म्स के अंडर ही प्रोड्यूस हुई है। salaar movie में मेन स्टार हैं प्रभास और इनको अब पूरी दुनिया जानती है क्योंकि इन्होंने SS Rajamouli की फिल्म बाहुबली में काम किया था और Baahubali 2 the conclusion Indian cinema की सेकेंड हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म है और इनकी एक्टिंग लोगों को बहुत ज्यादा पसंद आई थी। प्रभास ने भी रिसेंटली एक फिल्म करी है जो Amazon prime video पर है जिसका नाम है राधे श्याम और इस मूवी के अलावा भी इन्होंने बहुत सारी फिल्म्स करी हैं जैसे मिर्ची, साहो और रिबेल। इस फिल्म में प्रभास के साथ साथ और भी टैलेंटेड एक्टर्स काम कर रही हैं जैसे Prithviraj Sukumaran, श्रुति हसन और जगपति बाबू। श्रुति हसन ने बॉलीवुड फिल्म्स में भी काम किया है जैसे लक जिसमें संजय दत्त भी थे और रमैया वास्तवैया भी। और साथ ही श्रुति हसन के फादर को सभी जानते हैं कि वो कितने महान एक्टर हैं। Prithviraj Sukumaran इस फिल्म से तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री में 12 साल बाद दोबारा से एंटर करेंगे और उन्हें देखने के लिए फैंस बहुत ज्यादा एक्साइटेड हैं। उनकी लास्ट फिल्म तेलुगु इंडस्ट्री में पुलिस पुलिस थी जो 2010 में रिलीज हुई थी। चलिए दोस्तों थोड़ी सी और चीजें बताते हैं आपको इस फिल्म के बारे में। बाहुबली 2, KGF chapter 2 और RRR के बाद फैंस साउथ इंडस्ट्री को बहुत ज्यादा चाहने लगे हैं और जब से लोगों को पता लगा है कि बाहुबली के स्टार और KGF franchise के डायरेक्टर साथ ही काम कर रहे हैं, तब से लोग salaar फिल्म को लेकर बहुत ज्यादा एक्साइटेड हैं। बट रिसेंटली ही किसी एक फैन ने थ्रेटनिंग नोट लिखा और उसमें मेंशन किया कि salaar फिल्म को लेकर कोई अपडेट नहीं आ रहा है बहुत टाइम से और ना कोई ग्लिम्स आ रही है, और अगर कुछ टाइम में अपडेट नहीं आती है इस फिल्म को लेकर तो वो फैन अपनी जान दे देंगे।
सोशल मीडिया पर ये नोट वायरल हो गया है। salaar फिल्म के डायरेक्टर प्रशांत नील ने कुछ टाइम पहले फैंस को प्रॉमिस किया था कि वो इस फिल्म को लेकर जल्दी अपडेट देंगे, बट किसी रीजन की वजह से वो इस प्रॉमिस को पूरा नहीं कर पाए और एक महीने से ज्यादा हो गया, जिसको लेकर फैंस नाखुश हैं। फैंस ने अपने इस लेटर में ये भी लिखा है कि पहले भी ये हो रहा था कि राधेश्याम मूवी के टाइम पर और अब ये फिर से हो रहा है। प्रभास की इंजरी की वजह से ऑलरेडी शूट डिले हो गई है पहले से, जिसकी वजह से मेकर्स खुद टेंशन में है। दोस्तों, इस फैन ने ये भी मेंशन किया है कि अगर salaar फिल्म का टीजर नहीं रिलीज होता इस मंथ तो वो अपनी जान दे देगा। salaar फिल्म का टीजर रिलीज हो चुका है और फैंस को बहुत ज्यादा पसंद भी आ रहा है। इस एक्शन पैक्ड फिल्म को लेकर फैंस सुपर एक्साइटेड हैं। इस फिल्म की चीजें बहुत ज्यादा डिले इसलिए भी हो रही हैं क्योंकि प्रभास खुद काफी मूवीज को लेकर बिजी हैं, जैसे प्रोजेक्ट के और आदि पुरुष, और साथ ही प्रशांत नील भी अपने नेक्स्ट प्रोजेक्ट को लेकर काफी बिजी हैं जो शायद NTR के साथ दिखेंगे। इतनी सारी चीजों की वजह से salaar फिल्म में कुछ कुछ चीजें डिले हो गई हैं। सभी एक्साइटेड रहते हैं फिल्म्स के लिए और फैंस ऑलरेडी 1-2 साल से वेट कर रही हैं अपने फेवरेट स्टार को देखने के लिए थिएटर्स पर। बट इसका मतलब ये नहीं कि वो ऐसे थ्रेटन करेंगे फिल्म मेकर्स को।
फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में। salaar एक अपकमिंग इंडियन फिल्म एक्शन है जो 2023 में रिलीज होगी और इस फिल्म के डायरेक्टर प्रशांत नील, जिनके बारे में अब पूरी दुनिया जानती और इसी के साथ वो पूरे इंडिया के one of the famous directors के लिस्ट में आ गए हैं। प्रशांत नील ने KGF chapter 1 और KGF chapter 2 direct करी है जो ऑलरेडी वर्ल्ड फेमस बन चुकी है। इस फिल्म में मेन स्टार प्रभास है और उनके साथ इस फिल्म में श्रुति हासन भी दिखेंगी। प्रभास ने अभी रिसेंटली एक फिल्म करी है जो Amazon prime video पर ही है, जिसका नाम है राधे श्याम। और इस मूवी के अलावा भी इन्होंने बहुत मूवीज करी है जैसे मिर्ची, शाहो और rebel. Baahubali 2, KGF chapter 2 and RRR के बाद फैंस साउथ इंडस्ट्री को बहुत ज्यादा चाहने लगे हैं और जब से लोगों को पता चला है कि बाहुबली के स्टार और KGF franchise के डायरेक्टर साथ ही काम कर रहे हैं, तब से लोग salaar फिल्म को लेकर बहुत एक्साइटेड हैं। salaar नेक्स्ट ईयर रिलीज होने वाली है और साथ में इस फिल्म से कम्पीट करने वाली बहुत सारी फिल्म्स होने वाली है। सबसे मेन जो चीज है वो ये है कि salaar movie के कंपटीशन में शाहरुख खान की फिल्म पठान होने वाली है। पठान फिल्म में काफी फेमस एक्टर्स होने वाले हैं बॉलीवुड के, जैसे जॉन अब्राहम और दीपिका पादुकोण। शाहरुख खान मेन लीड है इस मूवी की और इसमें शाहरुख खान का रोल बहुत इंटरेस्टिंग रहा है। पठान मूवी के बारे में एक और चीज जो पता चली है वो है कि इस मूवी में जॉन अब्राहम का रोल कुछ ऐसा है कि वो सिर्फ पैसों के लिए काम करते हैं, उनकी कोई भी नेशनैलिटी नहीं है और सिर्फ पैसों के लिए ही काम करते हैं। मूवी में वो रशियन माफियाज के लिए काम करते हैं और इंडिया में कोवर्ट गन रैकेट रन कर रहे हैं। पठान मूवी के बारे में ये पता चला है कि इवेंचुअली जॉन अब्राहम की SRK और दीपिका पादुकोण से लड़ाई भी हो गई है। शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण मिशन पर होते हैं इस रैकेट को बर्स्ट करने के लिए। ऐसा बताया जा रहा है कि इस मूवी में सलमान खान बहुत कम सीन्स के लिए दिखेंगे टाइगर के रोल करते हुए। उनका कैरेक्टर शाहरुख खान को रशियन माफिया से बचाने का है।
SRK पूरे वर्ल्ड में one of the highest paid actors में से एक है। उनकी मूवीज जो होती है ज्यादातर हिट ही होती है। शाहरुख खान खुद में ही बॉलीवुड का एक बहुत बड़ा नाम है। हम सब ने शाहरुख खान की मूवीज देखी हुई है और मूवीज को देखते ही समझ जाता है कि मूवी का बजट काफी ज्यादा है, क्योंकि आखिर वो फिल्म है तो शाहरुख खान की ही। रिपोर्ट्स के थ्रू पता चला है कि पठान मूवी के लिए शाहरुख खान ने 100 करोड़ लिया है, जो उन्हें इंडिया का हाईएस्ट पेड एक्टर बनाता है। SRK इस मूवी में एक न्यू लुक के साथ दिखाई देंगे और साथ ही उनका लुक भी इस फिल्म के लिए बहुत इंटेंस है। SRK के अलावा भी जॉन इब्राहिम ने इस मूवी के लिए 20 करोड़ फीस रखी है और दीपिका पादुकोण ने 15 करोड़ लिया है। पठान मूवी में बताया जा रहा है कि आशुतोष राणा का रोल इस मूवी में एक रॉ जॉइंट सेक्रेटरी का होगा। डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद और प्रोड्यूसर आदित्य चोपड़ा ने कहा कि इस मूवी में आशुतोष राणा को कास्ट करने का आइडिया उन्हें उनकी मूवी वॉर से मिला। आशुतोष राणा ने डिम्पल कपाड़िया और SRK के साथ ऑलरेडी शूटिंग स्टार्ट कर दी है मुंबई के यश राज स्टूडियोज में। डिम्पल कपाड़िया का रोल इस मूवी में रॉ एजेंट का होगा।
मूवी ने दी इनके करियर को स्टार्ट। कैसा था इनका बचपन और क्यों बना इनका statue. Hello friends, welcome back to another video by our channel Bollygrad Studioz. आज मैं आपकी होस्ट कनिका लिंगवाल salaar movie के लीड एक्टर प्रभास की लाइफ के बारे में बताऊंगी। ये 2023 में आने वाली फिल्म है और साथ में श्रुति हसन लीड में है। तो चलिए शुरू करते हैं प्रभास की गाथा। किसी भी एक्टर की तरह प्रभास भी एक नॉर्मल एक्टर थे जो समय समय पर मूवीज करते थे। कुछ हिट होती तो कुछ फ्लॉप। 2015 में जब ब्लॉकबस्टर बाहुबली the beginning आई, वो प्रभास के लिए बैरियर ब्रेकर बन गई। जब कोई भी एक्टर अपनी जिंदगी के 5 साल किसी मूवी में लगाने का चांस नहीं लेना चाहते, तब प्रभास ने ये चांस लिया और आप तो इसका रिजल्ट जानते ही हैं और वो कहाँ पहुंच गए ये हम सबको पता है। वेंकटेश सत्यनारायण प्रभास राजू उपलपाती इनका पूरा नाम है। 1979 में प्रोड्यूसर सूर्यनारायण राजू के घर पैदा हुए। ये एक प्रोड्यूसर और एक्टर्स की फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो टैलेंट इनके खून में ही दौड़ता है। पर आपको जान के ये हैरानी होगी कि ये कभी भी सुपरस्टार बनना ही नहीं चाहते थे, बल्कि ये बनना चाहते थे एक बिजनेसमैन। पर किस्मत तो देखिए, इनके अंकल उपलपाती कृष्णन राजू जो एक एक्टर थे, उन्होंने इन्हें इंडस्ट्री में ट्राई करने को कहा और इसी के साथ 2002 में प्रभास की पहली मूवी ईश्वर आई, पर ये ज्यादा चल नहीं पाई। अगली मूवी 2003 में आई रघुवेंद्र भी फ्लॉप हो गई, पर 2004 में वर्षम जो ब्लॉकबस्टर रही और इनके करियर को इसने उड़ान दी। इन्होंने रोमांटिक और एक्शन थ्रिलर दोनों ही जॉनर में काम किया। अब आया इनकी लाइफ का टर्निंग पॉइंट, जहां से SS Rajamouli की 2015 में आई बाहुबली the beginning. ये मूवी कई लैंग्वेजेस जैसे तमिल, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम, हिंदी में भी रिलीज हुई। ये movie third highest gross profit देने वाली मूवी बन गई और इससे प्रभास को काफी ज्यादा अप्रिशिएशन भी मिला।
इस हिस्टोरिक मूवी में एक्टर्स तमन्ना भाटिया, अनुष्का शेट्टी, राणा दग्गुबाती, राम्या कृष्णन और नसर ने भी प्रभास के साथ काम किया। ये मूवी क्लाइमैक्स पे सस्पेंस पे छोड़ गई और ऑडियंस ने बहुत ज्यादा वेट किया इसके पार्ट 2 के लिए, जो 2017 में बड़े पर्दे पर आया। बाहुबली 2 the conclusion ने पहले ही दिन 10 दिन के अंदर ही 100 करोड़ से ज्यादा कमाई। इसके बाद प्रभास पहले ऐसे एक्टर बने जिनका wax statue Madame Tussauds wax museum London में बना और ये यूनिवर्सल स्टार बन गए। अब ये salaar movie में श्रुति हसन के साथ नजर आएंगी और इसके लिए फैंस काफी ज्यादा एक्साइटेड हो चुके हैं। इसी के साथ हम आपसे लेते हैं अलविदा। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें।
और का मतलब प्रशांत नील का जमाना, तेलुगु फिल्म में प्रशांत की एंट्री, फिल्म का लोकेशन हुआ तय। Hello friends, welcome back to your favourite YouTube channel Bollygrad Studioz. Salaar director और स्क्रीन राइटर प्रशांत नील की अपकमिंग फिल्म, इस फिल्म में हमें प्रभास और श्रुति हसन लीड रोल में नजर आएंगे। प्रशांत अपनी डायरेक्शन की कला से कन्नाडा फिल्म इंडस्ट्री के स्टैंडर्ड्स बढ़ा चुके हैं। प्रशांत का तेलुगु इंडस्ट्री में ये पहला प्रोजेक्ट है। सालार का बजट 200 करोड़ होगा और सिर्फ प्रभास की फीस ही 100 करोड़ होगी। जी हाँ दोस्तों, बजट का 50% हमें प्रभास की जेब में जाता दिखेगा। प्रभास ने फिल्म बाहुबली में अपनी एक्टिंग से सबको प्रभावित किया और पूरे दुनिया में अपनी एक्टिंग से नाम बनाया। प्रभास काफी इंट्रोवर्टेड और सिंपल इंसान है। वहीं पर प्रशांत नील इंडिया के टॉप डायरेक्टर्स में अपनी जगह बना रहे हैं। प्रशांत के 3 पार्ट में बनी और बनने वाली फिल्म KGF काफी ज्यादा हिट रही और लोगों को ये फिल्म काफी ज्यादा पसंद आई। फिल्म की कहानी, डायरेक्शन और एक्शन सीन्स ने लोगों का दिल जीत लिया। सिनेमा घरों में खूब सीटी भी बजी। KGF chapter 1 ने बॉक्स ऑफिस पर 250 करोड़ का कलेक्शन किया और KGF 2 ने 1200 करोड़ अप्रोक्सीमेटली। ये सारे फिल्म्स की वजह से प्रशांत नील और उनके साथ काम कर रहे एक्टर्स का भी सितारे चमक रहे हैं। लोग ये फिल्म को लेकर काफी ज्यादा एक्साइटेड है। तो ये थी प्रशांत से जुड़ी खबरें। अब हम बात करेंगे फिल्म के लोकेशन की। फिल्म की शूटिंग की शुरुआत विशाखापट्टनम से किसी गोल्ड माइन से शुरू हुई। हमें इस फिल्म में भी कुछ माइनिंग से कनेक्शन दिख सकता है। फिल्म की 30% शूटिंग कंप्लीट हो चुकी है और ये फिल्म हमें 2023 के समर में रिलीज होती हुई दिखाई दे सकती है। सालार 2023 की हाईली एंटिसिपेटेड मूवी रहेगी। ये प्रशांत का तेलुगु फिल्म में पहला प्रोजेक्ट है, इसलिए प्रशांत काफी ज्यादा एक्साइटेड रहेंगे। साथ ही साथ बाहुबली के एक्टर प्रभास भी। फिल्म सालार में हमें श्रुति हसन आद्या का रोल प्ले करते हुए नजर आएंगी और ये एक रोमांटिक एक्शन मूवी होगी। श्रुति हसन को इस फिल्म में 1 करोड़ का पेचेक भी मिलेगा। श्रुति हसन काफी कम फिल्म्स में आई है।
श्रुति आखिरी बार अमेज़न प्राइम की वेब सीरीज बेस्ट सेलर में नजर आई थी। तो दोस्तों, ये थी salaar से लेके कुछ खबरें। इस फिल्म के बारे में जानने के लिए हमारे साथ बने रहे।
क्यों हुए थे प्रशांत नर्वस? किसने रची फिल्म की कहानी? क्या हमें दिखेगा ब्रोमांस? हेलो दोस्तों, मैं नितिन आपका स्वागत करता हूं Bollygrad Studioz में। फिल्म salaar डायरेक्टर prashanthneel की अपकमिंग फिल्म है। इस फिल्म में लीड रोल में प्रभास और श्रुति हसन दिखाई देंगे। फिल्म के लिए प्रभास हाल ही में वेट लॉस कर रहे हैं, क्योंकि प्रशांत प्रभास की बॉडी पे पोस्ट प्रोडक्शन काम नहीं करना चाहते। इस वजह से प्रशांत काफी नर्वस हैं और चाहते हैं कि प्रभास एक अच्छे फिजिक में आए, जिससे उनके शूट प्रशांत अच्छे से शूट कर सकें। प्रभास वेट लूज करने में लगभग लग गए हैं और काफी जल्द हमें अच्छे फिजिक में नजर आएंगे। लेकिन प्रभास एक अभी माइनर इंजरी को लेके फेस कर रहे हैं, जिसे वो जल्दी रिकवर कर लेंगे। रिकवरी के लिए वो स्पेन गए, लेकिन अभी उन्हें कुछ महीनों के लिए रेस्ट करने को कहा गया है। रही बात फिल्म के शूट की, तो शूटिंग शुरू हो चुकी है। फिल्म की शूटिंग तेलंगाना में शूट होनी शुरू हो चुकी है। अब तक 30% शूटिंग हो चुकी है। फिल्म का फर्स्ट शेड्यूल फरवरी 2021 में रिलीज हुआ, लेकिन फिल्म अभी हॉट पर आ चुकी है। प्रभास की राधेश्याम और प्रशांत की KGF 2 के रिलीज के कारण खबरों के अनुसार इस फिल्म की शूटिंग इस साल रैप अप हो जाएगी और 2023 में रिलीज हो जाएगी। तो दोस्तों, ये थी फिल्म के शूटिंग को लेके कुछ खबरें। अब हम बात करेंगे किसने लिखी फिल्म की कहानी। तो दोस्तों, ये फिल्म की रचना डायरेक्ट prashanthneel ने खुद ही की है। prashanthneel काफी क्रिएटिव डायरेक्टर और राइटर हैं। उनकी रची सारी फिल्म्स सुपरहिट रही हैं। प्रशांत की पिछली फिल्म KGF के हिट जाने से इस फिल्म से उम्मीदें और भी ज्यादा बढ़ गई हैं और प्रशांत और एक्टर प्रभास के ऊपर भी प्रेशर बढ़ गया है। प्रशांत की लिखी ये कहानी ओरिजिनल है और ना ही किसी फिल्म का रीमेक। तो दोस्तों, ये थी फिल्म की कहानी। अब हम बात करेंगे फिल्म के कैमियो की। तो दोस्तों, इस फिल्म में हमें मलयालम एक्टर Prithviraj Sukumaran कैमियो के रूप में दिखाई देंगे। प्रभास काफी खुश हैं इस मलयालम एक्टर को लेके इस फिल्म में। ये फिल्म का प्रोडक्शन यूवी क्रिएशन ने ग्रैंड स्केल पर किया है, 200 करोड़ के बजट के साथ, जिसमें वो 20 करोड़ का बजट सिर्फ एक बीच पे होने वाले एक्शन सीन के शूट करने के लिए लगा दिए। इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी की पीछे की भुवन गौड़ा को दी गई है। यूवी क्रिएशन ने कई सारी फिल्मों को प्रोड्यूस किया है, जैसे मिर्ची, राधेश्याम, साहो, रन राजा रन और हैप्पी वेडिंग। अब देखना ये रहेगा कि कैसी होगी इस फिल्म से इनको प्रॉफिट, क्योंकि इनके द्वारा प्रोड्यूस की हुई फिल्म में से कोई भी फिल्म इतनी हिट नहीं रही सिवाय मिर्ची के। इसीलिए ये फिल्म उनके लिए एक इंपॉर्टेंट फिल्म रहेगी। फिल्म salaar एक्शन और इमोशन पैक्ड होगी। इस फिल्म का एक्शन पर काफी ज्यादा बढ़ा दिया गया है। KGF की सक्सेस को देखकर इस फिल्म में डार्क सेंट्रिक थीम यूज होगी और ये टेक्नोलॉजी फिल्म तैनात बैटमैन ट्रायोलॉजी और मैट्रिक्स, इस टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से फिल्म की इमेज और भी बढ़ जाएगी।
इस फिल्म में हमें प्रभास और श्रुति के अलावा पृथ्वीराज सुकुमारन, ऐश्वर्या राव और जगपति बाबू दिखाई दे सकते हैं। कहा जा रहा है कि पृथ्वीराज इस फिल्म में प्रभास के दोस्त के किरदार करेंगे, लेकिन अलग तरह से। ये फिल्म तेलुगु, तमिल, मलयालम, हिंदी और कन्नड़ा में नजर आएगी। ये फिल्म प्रशांत की पहली फिल्म है तेलुगु में। ये फिल्म के OTT rights के लिए 200 करोड़ की ऑफर हुई थी। इसके साथ एक और बड़ा सवाल रहेगा कि KGF के वर्ल्ड वाइड 1200 करोड़ के कलेक्शन से इस फिल्म के कलेक्शन की एक्सपेक्टेशन बढ़ जाएगी। ये एक बड़ा सवाल रहेगा कि क्या ये फिल्म 1000 करोड़ का कलेक्शन कर पाएगी। तो दोस्तों, ये थी सालार को लेके कुछ खबरें। इस फिल्म के बारे में जानने के लिए हमारे साथ बने रहिए और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
प्रभास की फीस कितना परसेंट शूट हुआ है कंप्लीट और आखिर कैसा रहा है श्रुति हसन का करियर।
मैं कभी किसी से मिलने से पहले।
हेलो, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में और मैं हूं आपके साथ अनुष्का त्यागी। फिल्म salaar डायरेक्टर और स्क्रीन राइटर प्रशांत नील की अपकमिंग फिल्म है जिसका बजट 200 करोड़ रुपए का है। ये फिल्म एक्शन पैक्ड और धमाकेदार रहेगी। इस फिल्म में हमें लीडिंग रोल में प्रभास और श्रुति हसन नजर आएंगे और इस फिल्म में हमें और भी किरदार नजर आएंगे जैसे पृथ्वीराज सुकुमारन, जगपति बाबू और ईश्वरी राव। इस फिल्म में श्रुति प्रभास के लव इंटरेस्ट का रोल प्ले करेंगी और फिल्म में इनका नाम होगा आध्या। वहीं पर प्रभास का नाम होगा salaar और बाबू का नाम होगा Raja Mannar. वहीं पर ईश्वरी salaar की मां का रोल प्ले करेंगी। दोस्तों, इस फिल्म में प्रभास 100 करोड़ रुपए चार्ज करने वाले हैं और 10% प्रॉफिट बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में से भी। जी हाँ दोस्तों, कुछ इस प्रकार प्रभास का पे रहने वाला है। प्रभास 2016 में आई फिल्म बाहुबली से हिट हुए और इतने ज्यादा हिट हुए कि वो पूरे भारत और वर्ल्ड वाइड में फेमस हो गए। इसके बाद बाहुबली 2 आई जिसने कई सारे बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड्स को तोड़ दिया था। इस फिल्म के अलावा प्रभास फिल्म आदिपुरुष में भी 60 करोड़ रुपए चार्ज करने वाले हैं। तो दोस्तों, ये थी कुछ प्रभास से जुड़ी खबरें। अब हम बात करते हैं इस फिल्म के रिलीज की। तो ये फिल्म 2023 के सेकेंड क्वार्टर में रिलीज होती हुई दिखेगी। ये फिल्म तेलुगु के अलावा मलयालम, कन्नड़, हिंदी और तमिल में भी रिलीज की जाएगी। इस फिल्म की शूटिंग विशाखापट्टनम में शुरू हुई और 30% शूट कंप्लीट हो चुका है। ये फिल्म के कुछ सीन्स बल्गेरिया में भी शूट किए गए हैं। दोस्तों, इस फिल्म को लेकर काफी सारे लोग एक्साइटेड हैं और सूत्रों की माने तो ये फिल्म 1000 करोड़ का कलेक्शन करने की प्लानिंग कर रही है। प्रभास ने इससे पहले डायरेक्टर राजामौली के साथ काम किया है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे तेलुगु इंडस्ट्री के गॉडफादर की बेटी के बारे में। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर कमल हसन की बेटी श्रुति हसन के बारे में। श्रुति हसन का जन्म मद्रास में हुआ और वो एक्टिंग के साथ साथ सॉन्ग्स भी गाती हैं। दोस्तों, उन्होंने अपने सॉन्ग का डेब्यू 2000 में किया था फिल्म हे राम से। श्रुति ने फिल्म में एज लीड डेब्यू किया बॉलीवुड फिल्म लक से, जो बॉक्स ऑफिस पर ठीक ठाक चली थी। श्रुति ने और भी कई फिल्म इंडस्ट्रीज में काम किया है जैसे तेलुगु, तमिल और कन्नड़। श्रुति अब हमें डायरेक्ट इस फिल्म में दिखाई देंगी।
का टीजर हुआ आउट, क्या कहा प्रशांत नील ने? जी हां दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Bollygrad Studioz के फिल्मी गलियारे में।
पैन इंडिया आजकल ये शब्द काफ़ी सुनने को मिल रहा है। बॉलीवुड टॉलीवुड ये सब खत्म, सिर्फ इंडियन सिनेमा, एक फिल्म हर लैंग्वेज में फैंस तक पहुंचाना। तो ये तब शुरू हुआ जब प्रभास की फिल्म आई थी बाहुबली। लेकिन जितना बड़ा नाम उतनी ही बड़ी जिम्मेदारी, और सालार जैसी प्रभास स्टारर फिल्म में और भी प्रेशर बढ़ जाता है क्योंकि ये KGF universe की सबसे पहली फिल्म होने वाली है। यूं तो आपने देखा था कि किस तरह KGF 3 और सालार का कनेक्शन पिछले वीडियो में दिखाया गया था। अभी कुछ दिन पहले ही सालार के डायरेक्टर प्रशांत नील ने फैंस के साथ सालार की फर्स्ट टीजर की बात शेयर की थी। उन्होंने बताया कि इस फिल्म का टीजर 2022 के एंड तक आउट कर दिया जाएगा और शूटिंग के दौरान प्रभास के सीन के कुछ छोटे मोटे पिक्चर्स भी लीक हुए थे। सालार की शूटिंग 30 से 40% तक पूरी हो चुकी है और साथ ही इसे अगले साल 2023 के किसी भी शुरुआती महीने में रिलीज कर दिया जाएगा। फिलहाल पिछले समय से प्रभास का करियर कुछ खास नहीं रहा था। उनकी फिल्म राधे श्याम बुरी तरह पिट गई थी। ऐसे में वो सालार को लेकर कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहते, इसीलिए वो इस फिल्म के लिए काफ़ी मेहनत कर रहे हैं। और एक वजह यह भी है कि इतनी जल्दी टीजर रिलीज क्यों नहीं किया जाएगा, क्योंकि KGF की हिट अभी भी लोगों के अंदर ताज़ा है। ऐसे में अगर प्रभास का टीजर आता है तो प्रभास और यश के कंपैरिजन की बातें शुरू हो जाएंगी। इस वजह से टीजर को थोड़ा सा समय लेकर रिलीज किया जाएगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कोई भी फिल्म खलनायक के बिना अधूरी होती है, तो अगर इस फिल्म के विलन की बात करें तो हीरो के साथ साथ विलन भी बराबरी के होंगे। जी हाँ, फिल्म में मलयालम एक्टर पृथ्वीराज को खलनायक के रूप में देखा जाएगा। पृथ्वीराज एक एक्टर होने के साथ साथ प्रोड्यूसर, डायरेक्टर और एक प्लेबैक सिंगर के तौर पर मलयालम सिनेमा में काफ़ी काम कर चुके हैं। साथ ही हिंदी और तेलुगु भाषाओं में काम करते देखा जा चुका है। इन्होंने कई सारे अवार्ड्स अपने नाम किए हैं, जिनमें नेशनल फिल्म फेयर अवार्ड भी शामिल है। इनके फिल्मी करियर की शुरुआत नंदनम से हुई थी। ये एक बेहतरीन फिल्म थी। और जहां तक बजट की बात करें तो इस फिल्म का बजट है 500 करोड़ और ये एक साथ 12,000 स्क्रीनों पर दिखाई जाएगी। साथ ही प्रशांत भी अपनी आने वाली सारी फिल्मों में किसी भी तरह की कमी नहीं देखना चाहते। फैंस को उनकी फिल्मों से काफ़ी ज़्यादा उम्मीद है और ऐसे में वो कोई रिस्क भी नहीं लेना चाहते। तो दोस्तों, क्या प्रभास की आने वाली फिल्म सालार के लिए एक्साइटेड हैं? आप अपना जवाब हमें ज़रूर बताएं। लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और देखते रहिए हमारा चैनल Bollygrad Studioz.
लाभ करेगी ये फिल्म, कैसे DCT technology use करके होगा रेवोल्यूशन। नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में और मैं हूं आपके साथ अनुष्का त्यागी। सलार एक अपकमिंग इंडियन एक्शन फिल्म है जो 2023 में रिलीज होगी और इस फिल्म के डायरेक्टर प्रशांत नील हैं, जिनके बारे में पूरी दुनिया जानती है और इसी के साथ वो पूरे इंडिया के one of the famous directors की लिस्ट में भी आ गए हैं। दोस्तों, प्रशांत नील ने KGF chapter 1 और KGF chapter 2 direct करी है, जो ऑलरेडी वर्ल्ड फेमस मूवीज बन चुकी हैं और ऐसा बताया जा रहा है कि Salaar film next year release होने वाली है और उसके लिए फैंस अब बहुत ज्यादा एक्साइटेड है। सलार फिल्म एक्चुअल में मूवी इंडस्ट्री को चेंज कर सकती है अपने काम से।
चलिए हम आपको बताते हैं कि कैसे salaar फिल्म के रिलीज होने से पूरी फिल्म इंडस्ट्री चेंज हो सकती है इंडिया की। सबसे पहले तो डीसीटी टेक्नोलॉजी है, जिसकी वजह से बहुत चांसेस हैं कि रिवोल्यूशन आ जाए फिल्म इंडस्ट्री में। salaar फिल्म में डीसीटी टेक्नोलॉजी का यूज किया है, जिसका फुल फॉर्म है डार्क सेंट्रिक थीम, और इस टेक्नोलॉजी से फिल्म की शूटिंग में डार्क शेड आ जाता है। और Salaar film DCT technology use करने वाली फर्स्ट फिल्म होने वाली है। फैंस को फर्स्ट टाइम ऐसा एक्सपीरियंस मिलने वाला है, जिसकी वजह से हो सकता है कि salaar सुपर हिट हो जाए और आगे जाकर और भी फिल्म्स डीसीटी टेक्नोलॉजी यूज करे। इसी रीजन की वजह से salaar फिल्म हो सकती है चेंज कर दे फिल्म इंडस्ट्री को, और हो सकता है डीसीटी टेक्नोलॉजी से और भी मूवीज इंस्पायर हो और यूज करें अपनी अपनी फिल्म्स के लिए। आपको बता दें कि डीसीटी टेक्नोलॉजी के अलावा भी एक और चीज है जिससे इंडियन फिल्म इंडस्ट्री चेंज हो जाएगी। कुछ टाइम पहले फिल्म मेकर्स ने कहा कि salaar फिल्म के डायरेक्टर प्रशांत नील सोच रहे हैं salaar को एवेंजर्स की तरह बनाने का। salaar में प्रभास होने वाले हैं और salaar से पहले प्रशांत नील ने KGF chapter 2 भी बनाई है, जिसमें मेन हीरो यश थे। अब हो सकता है कि आगे जाके किसी फिल्म में यश और प्रभास दिखाई दे। दोस्तों आपको बता दें कि मार्वल पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा फेमस है और मार्वल वर्ल्ड की नंबर 1 फ्रेंचाइजी है। मार्वल की मूवीज में हमने देखा है कि सारे सुपर हीरोज एक साथ फाइट करते हैं और एक ही फिल्म का हिस्सा होते हैं। अगर प्रशांत नील का आइडिया यश और प्रभास को साथ में लाने और दिखाने का और दोनों को ही एक फिल्म का हिस्सा बनाने का है, और अगर वो सक्सेसफुल हो जाता है तो इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के लिए एक बहुत बड़ा रिवोल्यूशन बन सकता है, क्योंकि आज से पहले बहुत कम फिल्म ही हैं जिसमें हमने ऐसे एक्टर्स को साथ काम करते हुए देखा है। इससे पहले हमने देखा है कि रोहित शेट्टी ने ट्राई किया है अपने फिल्म्स में इस कंसेप्ट को यूज करने का। उन्होंने सबसे पहले सिंघम डायरेक्ट करी और फिर सिंघम 2। जब ये दोनों फिल्म्स आ गई और लोगों को बहुत पसंद आई, तब उन्होंने रणवीर सिंह के साथ सिम्बा डायरेक्ट करी, जिसमें एंड में उन्होंने अजय देवगन का एक कैमियो रोल किया, जिसमें रणवीर सिंह और अजय देवगन साथ देखने को मिले और इस कोलैबोरेशन से फैंस बहुत ज्यादा खुश थे। अब उसके बाद उन्होंने कुछ टाइम पहले ही सूर्यवंशी डायरेक्ट करी है, जिसमें अक्षय कुमार मेन हीरो थे और उनके साथ कैटरीना कैफ भी थी। बट इतना ही नहीं दोस्तों, अक्षय कुमार के साथ फिल्म में अजय देवगन और रणवीर सिंह भी थे और तीनों का कोलैबोरेशन लोगों को बहुत ज्यादा अच्छा लगा और इन तीनों को एक साथ कोई फिल्म में नहीं ला पाया था। इन्होंने एक फिल्म करी है बट उसमें एक एक्टर के अलावा बाकी एक्टर्स का कैमियो रोल रहा है और ये रोल रहा था तो थोड़े टाइम के लिए ही। तो अगर प्रशांत नील सोच रहे हैं तो ऐसा फर्स्ट टाइम होगा जो एवेंजर्स टाइप लाएंगे और फैंस को एक्साइट करेंगे। तो अब जल्दी से दोस्तों आप हमें बता दीजिए कि आप प्रभास और यश को एक साथ देखने के लिए कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं।
क्या प्रशांत तोड़ेंगे अपना ही रिकॉर्ड? क्या salaar तोड़ेगी KGF का रिकॉर्ड? नमस्कार दर्शकों, मैं हूं आपके साथ कनिका लिंगवाल और आप देख रहे हैं Bollygrad studio.
बाहुबली को कोई ना जाने ऐसा भी हो सकता है। बॉलीवुड को एक ही झटके में हिला डाला था प्रभास ने उनके बाहुबली अंदाज में। प्रभास ने अलग ही लेवल की ऊंचाई दी साउथ फिल्म इंडस्ट्री को। जैसा कि हम जानते ही हैं, बाहुबली की सक्सेस की वजह से बॉलीवुड स्टार्स को ट्रोलिंग का सामना भी करना पड़ा था। बाहुबली यानी कि प्रभास बाहुबली के बाद भी रुके नहीं। उन्होंने दो बड़ी फिल्में की, जैसे कि साहू और राधेश्याम। बात करें अगर साहू की, साहू एक एक्शन सस्पेंस फिल्म थी और वहीं दूसरी तरफ राधेश्याम एक रोमांटिक मूवी है। प्रभास अब जुट गए हैं अपनी अपकमिंग फिल्म salaar की तैयारी में। salaar की बात करें तो salaar को डायरेक्ट करेंगे KGF director Prashanth Neel. Prashanth Neel एक इंडियन फिल्म डायरेक्टर और स्क्रीन राइटर हैं जो कन्नड़ फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हैं। प्रशांत ने करियर का डेब्यू 2014 में उग्रम से किया। प्रशांत की लाइफ का टर्निंग पॉइंट बनी उनकी super duper hit film KGF। KGF आज तक की सबसे बड़ी हाईएस्ट ग्रॉसिंग कन्नड़ फिल्म है जिसने टाइटल हासिल कर चुकी है। बात करें तो प्रशांत की लाइफ के बारे में तो प्रशांत का पूरा नाम है प्रशांत नील कांतपुर। प्रशांत का जन्म 4 जून 1980 में हुआ। जब प्रशांत से एक इंटरव्यू में पूछा गया कि उनकी फिल्म इंडस्ट्री में उन्होंने कदम कैसे रखा, तब उन्होंने कहा कि वो सिर्फ पैसों के लिए फिल्म इंडस्ट्री में काम करने के लिए तैयार थे। फिर वक्त के साथ उनका इंटरेस्ट फिल्मों की तरफ ही बढ़ता चला गया। प्रशांत ने अपनी जिंदगी के कई उतार चढ़ाव भी देखे हैं और उन्होंने कई बार ये फिल्म इंडस्ट्री छोड़ने का भी फैसला किया है, लेकिन खुदा ने चमत्कार किया और उनकी झोली में आ गई उग्रम, जो बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई और बन गई थी कन्नड़ की हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्मों में से एक। प्रशांत ने फिर डायरेक्ट की KGF Kolar gold mines field, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई थी यश ने और फिल्म ने क्या कमाल कर दी ये सब हम जानते ही हैं। KGF को दो पार्ट्स में रिलीज किया गया था और दोनों पार्ट्स में KGF ने बेहतरीन प्रदर्शन किया है। अब प्रशांत चल पड़े हैं अपने ही बनाए हुए रिकॉर्ड को तोड़ने के लिए, जिस काम में उनका साथ देंगे बाहुबली यानी कि प्रभास। salaar की शूटिंग हुई शुरू 2 दिसंबर 2020 को और फिल्म का पोस्टर भी रिलीज कर दिया गया। फिल्म को प्रोड्यूस किया जाएगा होम्बले फिल्म्स द्वारा। salaar में मुख्य भूमिका निभाएंगे प्रभास, पृथ्वीराज सुकुमारन, श्रुति हसन और जगपति बाबू। salaar की कहानी लिखी गई है प्रशांत नील द्वारा और फिल्म को प्रोड्यूस किया गया है विजय किरगंडूर ने। salaar का ओवरऑल बजट है 200 करोड़। बता दें salaar 2023 में रिलीज होगी और फिल्मों की बाकी भाषाओं में रिलीज किया जाएगा, जैसे मलयालम, तमिल, कन्नड़, हिंदी और बाकी अलग लैंग्वेजेस। अब फिल्म में और कितने चेहरों की होगी एंट्री, ये देखना काफी दिलचस्प होगा।
क्या आ गई salaar के ट्रेलर लॉन्च की डेट?
तो क्या आप हैं एक्साइटेड प्रभास के न्यू स्टाइल देखने के लिए?
क्या प्रभास फिर दिखेंगे बाहुबली लुक में?
बताएं हमें जरूर कमेंट सेक्शन में।
फैंस ने क्यों किया प्रभास को ट्रोल?
वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
सुपरस्टार प्रभास अभिनीत तेलुगु फिल्म salaar का टीजर अगले महीने रिलीज होने की पूरी संभावना है और रिपोर्टर्स के मुताबिक जुलाई के दूसरे हफ्ते में टीजर रिलीज होने की उम्मीद है।
डायरेक्टर प्रशांत नील ने टीजर का काम पूरा कर लिया है और इसे जल्द ही रिलीज किया जाएगा। प्रशांत टीजर लॉन्च करने में कोई देरी नहीं चाहते हैं क्योंकि उनका मोटिव फिल्म के आसपास प्रचार को बनाए रखना है। ऐसा इसलिए है क्योंकि फिल्म को लेकर पहले ही आसमान छूने वाली खबरें बाहर आ रही हैं और KGF chapter 2 के डायरेक्टर अब ऑडियंस को और इंतजार नहीं करवाना चाहते हैं। एक एक्शन ड्रामा फिल्म 2023 में हिंदी सहित 5 भाषाओं में रिलीज होने की उम्मीद है। दरअसल प्रशांत नील ने इस गर्मी में फिल्म को दर्शकों तक पहुंचाने के लिए कड़ी मेहनत की। हालांकि फिल्म KGF chapter 2 के कैंसिल होने के कारण salaar की शूटिंग भी रुक गई थी। महामारी के कारण फिल्म की रिलीज को अगले साल के लिए ढकेलना पड़ा। प्रभास के फैंस उम्मीद कर रहे हैं कि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट हो क्योंकि उनकी पिछली दो फिल्मों साहो और राधेश्याम को दर्शकों से अच्छे रिव्यूज नहीं मिले थे। इसलिए फैंस salaar के बेहतर होने की उम्मीद कर रहे हैं क्योंकि फिल्म के डायरेक्टर ने हाल ही में KGF chapter 2 जैसा मास्टरपीस बनाया है और प्रशांत ने दो फिल्में KGF chapter 1 और KGF chapter 2 को डायरेक्ट किया है। प्रभास अपनी हर भूमिका में अपना बेस्ट देने के लिए जाने जाते हैं और फैंस को उम्मीद है कि प्रशांत और प्रभास की जोड़ी की वजह को salaar को बॉक्स ऑफिस पर बड़ी सफलता मिलेगी। हालांकि बता दें कि बाहुबली स्टार की फिल्म आदि पुरुष फिल्म salaar से पहले रिलीज होगी और प्रभास अपने डैशिंग लुक्स और अट्रैक्टिव पर्सनालिटी के लिए जाने जाते हैं, लेकिन हाल ही में उनके ऑफ स्क्रीन लुक्स ने उनके फैंस को भी कंफ्यूज कर दिया। कई मशहूर हस्तियों के लिए ये इम्पोर्टेंट है कि वे ऑन स्क्रीन और ऑफ स्क्रीन भी अपने आप को प्रेजेंटेबल रखें, नहीं तो वो अपने फैंस को खो सकते हैं। प्रभास जो हाल ही में आदि पुरुष की शूटिंग कर रहे हैं, अभिनेता जहां भी जाते हैं अपने सिर के चारों ओर एक स्कार्फ पहने हुए देखे गए। प्रशंसक salaar में उनके लुक को लेकर चिंतित हैं क्योंकि वही फिल्म है जिसके वह आगे शूटिंग करने वाले हैं। इससे पहले salaar के डायरेक्टर प्रशांत नील ने स्पष्ट किया है कि वो पर्सनल रूप से फिल्म के लिए प्रभास के नए रूप की देखभाल कर रहे हैं। ये नहीं भूलना चाहिए कि उनकी पिछली रिलीज राधे श्याम में अभिनेता की स्टाइल और लुक्स को सोशल मीडिया पर भारी ट्रोल किया गया था और प्रशंसक salaar में फिर से इसी बात का अनुभव नहीं लेना चाहते हैं। बता दें कि salaar में मुख्य भूमिका निभाएंगे प्रभास, श्रुति हसन और जगपति बाबू। salaar की कहानी लिखी गई है प्रशांत नील द्वारा और फिल्म को प्रोड्यूस किया है विजय किरंदूर ने। और अगर बात करें फिल्म के बजट की तो फिल्म का ओवरऑल बजट है 200 करोड़। ये फिल्म हमें 2023 के एंड तक देखने मिल जाएगी। और आज के लिए बस इतना ही। अब मैं लेती हूँ आप सभी से इजाजत। We hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा।
क्या salaar में जगपति और प्रभास बनेंगे दुश्मन? कितना होगा salaar फिल्म का बजट? आखिर कौन है ये Jagapathi Babu? Hello friends, welcome back to your favourite YouTube channel Bollygrad Studioz and we are back with yet an amazing video, जिसमें आज मैं आपकी दोस्त और होस्ट लीशा चोपड़ा आपका स्वागत करती हूं। और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे धमाकेदार मूवी salaar की।
जिसमें हम बात करेंगे कि क्या जगपति बाबू और प्रभास की जोड़ी लौट रही है। सब फ्रेंड्स, इसका जवाब जानने के लिए बने रहिए वीडियो के एंड तक। salaar फिल्म की आहट तो हमने सुन ही ली है। अरे भाई, प्रभास फिर जो लौट रहे हैं एक धमाकेदार कमबैक के साथ। अब प्रभास हमें फिर एक बार दिखेंगे एक्शन करते हुए। सुपरस्टार प्रभास अभिनीत तेलुगु फिल्म salaar का टीजर अगले महीने रिलीज होने की पूरी संभावना है। रिपोर्ट्स के मुताबिक जुलाई के दूसरे हफ्ते में टीजर रिलीज होने की उम्मीद है। salaar एक अपकमिंग पैन इंडिया फिल्म है जिसे प्रशांत नील ने लिखा है और डायरेक्ट किया है, जिसमें प्रभास और श्रुति हासन ने लीड रोल्स निभाए हैं। इसका प्रोडक्शन विजय किरांगदुर ने अपने होमबेल फिल्मों के तहत किया है। फिल्म को एक साथ कन्नड़ और तेलुगु में शूट किया गया है, जिसे तमिल, मलयालम और हिंदी में डब किया जाएगा। फिल्म में जगपति बाबू राजमनार नामक एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। बात करें आगे जगपति बाबू के बारे में तो वो एक भारतीय अभिनेता है जो मुख्य रूप से तेलुगु सिनेमा में अपने काम करने के लिए जाने जाते हैं। वो कुछ तमिल, कन्नड़ और मलयालम फिल्म में भी दिखाई दिए हैं। 33 साल के करियर में बाबू ने 170 फीचर फिल्मों में काम किया है और उन्हें 4 फिल्मफेयर अवार्ड्स और सत्यराज नंदी अवार्ड्स मिल चुके हैं। वैसे KGF chapter 1 और KGF chapter 2 के डायरेक्टर की ओर से salaar नाम की एक और बिगर देन लाइफ फिल्म आने वाली है। सुपरस्टार प्रभास और श्रुति हासन द्वारा अभिनीत ये फिल्म होमबेल फिल्म्स द्वारा निर्मित एक एक्शन एडवेंचर फिल्म है। टीम salaar ने फिल्म का एक दिलचस्प नया पोस्टर जारी किया है। पोस्टर ने जगपति बाबू को राजा मनार के ख्याल में दिखाया गया है, ऐसा एक किरदार जो फिल्म में सबसे महत्वपूर्ण भूमिकाओं में से एक निभाने को जा रहा है। फिल्म का नया पोस्टर फिल्म के थीम के बारे में बताता है। KGF series के बाद डायरेक्टर प्रशांत नील और होम्बले फिल्म्स के बीच ये तीसरी पार्टनरशिप होगी। 20% शूट तो पूरा हो चुका है, अब बचे हिस्से को फरवरी 2022 तक खत्म किया जाना चाहिए। इस साल के अंत तक एक नई रिलीज की तारीख दिए जाने की उम्मीद हम रख सकते हैं। पोस्टर के बारे में बात करते हुए प्रोड्यूसर विजय किरांगदुर ने कहा, हम salaar की दुनिया के सामने पेश करने के लिए और इंतजार नहीं कर सकते। salaar के नए पोस्टर प्रोजेक्ट्स करने के पीछे का विचार अधिक इंटरेस्ट पैदा करना है। अभी हम केवल इतना बता सकते हैं कि ये किरदार फिल्म के ट्रेनिंग पॉइंट के बड़े पैमाने पर दिखने वाला है। निर्देशक प्रशांत नील ने कहा, salaar की शूटिंग को आगे बढ़ाने पर और किरदार सामने आएंगे। फिल्म को एक नया भारतीय फिल्म के रूप में बनाया जा रहा है, जिसे ये अनुमान लगाया जा रहा है कि इससे पहले भी हम सभी भाषाओं में इसे रिलीज करेंगे। अब हम इस फिल्म के बारे में अधिक अपडेट की प्रतीक्षा नहीं कर सकते।
सकते हैं तो सिर्फ बात करके कि आगे फिल्म का बजट की, तो फिल्म का लगभग बजट है 200 करोड़। ये फिल्म हमें 2023 के अंत तक देखने को मिल जाएगी। तो प्रभास का नया अंदाज देखने के लिए आप इंतजार कर रहे हैं या नहीं, बताएं अपनी राय कमेंट सेक्शन में लिखकर। We hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा।
क्या प्रशांत तोड़ेंगे अपना ही रिकॉर्ड? क्या salaar तोड़ेगी KGF का रिकॉर्ड? नमस्कार दर्शकों, मैं हूं आपके साथ कनिका लिंगवाल और आप देख रहे हैं Bollygrad Studioz. बाहुबली को कोई ना जाने ऐसा भी हो सकता है। बॉलीवुड को एक ही झटके में हिला डाला था प्रभास ने उनके बाहुबली अंदाज में। प्रभास ने अलग ही लेवल की ऊंचाई दी साउथ फिल्म इंडस्ट्री को। जैसा कि हम जानते ही हैं, बाहुबली की सक्सेस की वजह से बॉलीवुड स्टार्स को ट्रोलिंग का सामना भी करना पड़ा था। बाहुबली यानी कि प्रभास बाहुबली के बाद भी रुके नहीं। उन्होंने दो बड़ी फिल्में की, जैसे कि साहू और राधेश्याम। बात करें अगर साहू की, साहू एक एक्शन सस्पेंस फिल्म थी और वहीं दूसरी तरफ राधेश्याम एक रोमांटिक मूवी है। प्रभास अब जुट गए हैं अपनी अपकमिंग फिल्म salaar की तैयारी में। salaar की बात करें तो salaar को डायरेक्ट करेंगे KGF director Prashanth Neel. Prashanth Neel एक इंडियन फिल्म डायरेक्टर और स्क्रीन राइटर हैं जो कन्नड़ फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हैं। प्रशांत ने करियर का डेब्यू 2014 में उग्रम से किया था। प्रशांत की लाइफ का टर्निंग पॉइंट बनी उनकी super duper hit film KGF। KGF आज तक की सबसे बड़ी हाईएस्ट ग्रॉसिंग कन्नड़ फिल्म है जिसने टाइटल हासिल कर चुका है। बात करें तो प्रशांत की लाइफ के बारे में, तो प्रशांत का पूरा नाम है प्रशांत नील कांतपुर। प्रशांत का जन्म 4 जून 1980 में हुआ था। जब प्रशांत से एक इंटरव्यू में पूछा गया कि उनकी फिल्म इंडस्ट्री में उन्होंने कदम कैसे रखा, तब उन्होंने कहा कि वो सिर्फ पैसों के लिए फिल्म इंडस्ट्री में काम करने के लिए तैयार हुए। फिर वक्त के साथ उनका इंटरेस्ट फिल्मों की तरफ ही बढ़ता चला गया। प्रशांत ने अपनी जिंदगी के कई उतार चढ़ाव भी देखे हैं और उन्होंने कई बार ये फिल्म इंडस्ट्री छोड़ने का भी फैसला किया है, लेकिन खुदा ने चमत्कार किया और उनकी झोली में आ गई उग्रम, जो बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी और बन गई थी कन्नड़ की हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्मों में से एक। प्रशांत ने फिर डायरेक्ट की KGF Kolar gold mines field, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई थी यश ने और फिल्म ने किया कमाल करके, ये सब हम जानते ही हैं। KGF को दो पार्ट्स में रिलीज किया गया था और दोनों पार्ट्स में KGF ने बेहतरीन प्रदर्शन किया। अब प्रशांत चल पड़े हैं अपने ही बनाए हुए रिकॉर्ड को तोड़ने के लिए, जिस काम में उनका साथ देंगे बाहुबली यानी कि प्रभास। फिल्म को प्रोड्यूस किया जाएगा होम्बले फिल्म्स द्वारा। salaar में मुख्य भूमिका निभाएंगे प्रभास, पृथ्वीराज सुकुमारन, श्रुति हसन और जगपति बाबू। salaar की कहानी लिखी गई है प्रशांत नील द्वारा और फिल्म को प्रोड्यूस किया गया है विजय किरगंडूर ने। salaar का ओवरऑल बजट है 200 करोड़। बता दें salaar 2023 में रिलीज होगी और फिल्मों की बाकी भाषाओं में रिलीज किया जाएगा, जैसे मलयालम, तमिल, कन्नड़, हिंदी और बाकी अलग लैंग्वेजेस में।
अब फिल्म में और कितने चेहरों की होगी एंट्री, ये देखना काफी दिलचस्प होगा। तो क्या आप हैं एक्साइटेड प्रभास के न्यू स्टाइल देखने के लिए?
क्या सीन्स होंगे पहले से काफी लार्ज? कहाँ हो रही है इन सीन्स की शूटिंग? आजकल कहाँ बिजी हैं प्रभास? जानने हैं इन सभी सवालों के जवाब तो वीडियो के अंत तक बने रहिए हमारे साथ। मैं हूं आपके होस्ट दोस्त अन्विता पाठक और स्वागत करती हूं आपको Bollygrad Studioz की फिल्मी दुनिया में। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये मजेदार वीडियो। दोस्तों, बाहुबली स्टार प्रभास इन दिनों अपनी अपकमिंग फिल्म सालार को लेकर काफी चर्चा में है। ये एक एक्शन और ड्रामा से भरपूर फिल्म होने वाली है। आपको बता दें कि अभिनेता प्रभास की आने वाली फिल्म सालार में एक्शन से भरपूर इंटरवल भी होगा। थिएटर की स्क्रीन्स को डार्लिंग के फैंस के लिए सजाना शुरू कर दिया है और इंटरवल वाले सीन्स ऐसे होंगे जो दर्शकों के रोंगटे खड़े करने पर मजबूर कर देंगे। आपको बता दें कि ये सीन्स इस कदर तक आलिशान होंगे कि पिछले कुछ सालों के मुताबिक ये सबसे बेस्ट सीन्स माने जा रहे हैं। जो लोग सेट्स पर मौजूद रहकर इन्हें देख रहे हैं उनका भी ये मानना है कि ये फिल्म बाहुबली की ही तरह एक बार फिर प्रभास को टॉप की रेंज में पहुंचा सकते हैं। सालार का निर्देशन प्रशांत नील ने किया है, जो KGF से प्रसिद्ध हुए और डार्लिंग एक्टर प्रभास के साथ उनका पहला कोलैबोरेशन होने जा रहा है। ये फिल्म एक बड़े पैमाने पर शूट होने वाली है, इसलिए मानी जा रही है क्योंकि इसमें मास एलिमेंट्स होंगे और ये एक वायलेंट आर्मी के इर्द गिर्द घूमती नजर आएगी। इस फिल्म में श्रुति हसन भी लीड रोल में होंगी, जिनकी जोड़ी प्रभास के साथ पहली बार दिखने वाली है। फिल्म में जगपति बाबू भी एक अहम रोल में होंगे। बात अगर प्रभास के बाकी प्रोजेक्ट की की जाए तो इस समय वो काफी बिजी शेड्यूल से गुजर रहे हैं। सालार के अलावा उनकी एक और फिल्म राधे श्याम काफी चर्चा में है, जिसमें इनके साथ नजर आएंगी पूजा हेगड़े। ये एक रोमांटिक कहानी होगी जिसका फैंस को काफी इंतजार है। प्रभास की ये फिल्म संक्रांति के आसपास रिलीज होगी, जबकि सालार भी फरवरी के महीने तक रिलीज की जानी है। इसके अलावा प्रभास बॉलीवुड में सैफ अली खान, कृति सेनन जैसे स्टार्स के साथ आदि पुरुष में भी नजर आएंगे, जिसमें वो श्री राम बने हैं। अगर आप ये सोच रहे हैं कि इनमें से कौन सी फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ज्यादा कब्जा करेगी तो ये तो समय आने पर ही पता चलेगा। फिलहाल के लिए बस इतना ही। फिल्मों से जुड़ी ऐसी कई और जानकारी के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ और देखते रहिए हमारी आने वाली वीडियोस। आपको आज की वीडियो
घायल शेर की सांसें उसकी दहाड़ से भी ज्यादा भयानक होती हैं।
जो नाकामयाबी को गले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता।
किससे 10 कदम आगे है प्रभास? सलार में क्या नया कर रहे हैं प्रशांत नील? रजनीकांत से हुई प्रभास की तुलना का क्या है राज? दोस्तों, एक बात तो पक्की है, बाहुबली स्टार प्रभास अब बाहुबली ब्रांड से भी बड़े एक ब्रांड है और फिर आज जिस तरह के प्रोजेक्ट वो चूज कर रहे हैं उस हिसाब से उनके लिए फैंस की दीवानगी देखने लायक है।
अब उनके वाले 25वें प्रोजेक्ट के लिए फैंस के बीच खासा क्रेज है जो बाउंड्रीज क्रॉस किए जा रहा है। लेकिन इसी बीच यह खबर सुनने आ रही है, उनकी अचीवमेंट के चलते उनके साथी स्टार्स कुछ जलन जैसा महसूस कर रहे हैं। आप देखिए, प्रभास से पहले बहुत से स्टार्स ने बॉलीवुड में एंट्री लेने की कोशिश की, लेकिन ये कहना गलत नहीं होगा कि शायद प्रभास जितना तो कोई और ही सफल रहा हो। बाहुबली के बाद उनकी फ्लॉप फिल्म साहो भी आई, लेकिन उससे भी उनको लेकर फैंस के का क्रेज खत्म नहीं हुआ और उन्होंने प्रूव कर दिया कि उनकी फ्लॉप फिल्में भी ऑडियंस को थिएटर तक लाने का दम रखती है। उसके बाद से लेकर अभी तक भी बॉलीवुड के बड़े बड़े प्रोड्यूसर्स उन्हें अच्छा खासा लालच दे रहे हैं। उनके आने वाली फिल्म आदि पुरुष और salaar उन्हीं में से एक है। ये बात यहीं तक नहीं रुकी, खबर है कि अब टी सीरीज भी उन्हें अपनी एक मूवी में एंट्री लेने के लिए कह रहे हैं। इसकी कोशिश जारी है। साउथ से आए किसी और स्टार, यहाँ तक कि रजनीकांत को लेकर भी इतना क्रेज नहीं था जैसा कि प्रभास के लिए है। बॉलीवुड में उनकी डिमांड इस समय सलमान खान और शाहरुख जैसी ही कुछ है। अब इसका नतीजा ये है कि साउथ में कुछ बड़े बड़े स्टार्स जो बॉलीवुड में ऐसा मुकाम बनाना चाहते थे, आजकल डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर्स के साथ मिलकर ग्रैंड लॉन्च की प्लानिंग कर रहे हैं। खैर, हम तो यही कहेंगे कि ऐसी चीजें प्लान नहीं की जा सकती और ये अपने आप ही होती है। हालांकि उससे पहले कि ये स्टार्स अपनी अपनी जगह बनाने के लिए एक स्टेप आगे लेते, प्रभास अपनी उनसे 10 कदम आगे हैं, जिससे वो आज देश भर में अपने कदम जमा रहे हैं। वहीं बात उनकी आने वाली मूवी salaar की करें तो प्रशांत नील द्वारा निर्देशित इस मूवी में प्रभास के साथ श्रुति हसन भी हैं। ये एक एक्शन रोमांटिक मूवी है। आपको बता दें कि मूवी में कई नई टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल किया जाएगा जो आज तक किसी भी हिंदी मूवी में यूज नहीं की गई है। ये इंटरनेशनल टेक्नोलॉजी है जिससे वीडियो मेकिंग और भी आसान हो जाती है। इस टेक्नोलॉजी को इंडिया में लाने के लिए निर्देशक ने काफी मोटी रकम खर्च की है, जिसका नतीजा मूवी आने के बाद आपको पता चल ही जाएगा।
घायल शेर की सांसें उसकी दहाड़ से भी ज्यादा भयानक होती हैं।
जो नाकामयाबी को गले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता।
डेट को लेकर फिल्म के मेकर्स का क्या कहना है? क्या इस फिल्म की शूटिंग खत्म हो चुकी है? इस फिल्म का नाम salaar होने की क्या वजह है? नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Bollygrad Studioz में। मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त श्रुति, और आज हम बात करने वाले हैं प्रभास की अपकमिंग फिल्म salaar से जुड़ी कुछ इंटरेस्टिंग बातें। जल्दी आने वाली है साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में जबरदस्त फिल्मों का तूफान।
KGF chapter 2 में तो पहले से ही साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में तहलका मचा कर रखा है और उसके बाद ही अल्लू अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा और प्रभास की आने वाली पिक्चर salaar भी लाइन में अपना नंबर लगाए खड़ी है। 14 अप्रैल 2022 को रिलीज होने वाली ये एक्शन थ्रिलर फिल्म जो salaar प्रशांत नील द्वारा लिखी और डायरेक्ट की जा रही है। इस फिल्म के प्रोड्यूसर विजय किरगंदूर होंगे और salaar को होमबेल फिल्म प्रोडक्शंस कंपनी के द्वारा रिलीज किया जाएगा। फिल्म के लीड एक्टर प्रभास हैं पूरी तरह तैयार अपनी फाड़ू परफॉर्मेंस देने के लिए। salaar की शूटिंग 2021 के शुरुआत में ही शुरू हो चुकी है। salaar को लॉन्च करने की ऑफिशियल अनाउंसमेंट 16 जनवरी 2021 को की गई थी और उसके कुछ दिनों बाद ही इस फिल्म के कास्ट एंड क्रू के साथ बेहद एक्साइटमेंट के साथ 29 जनवरी 2021 को salaar की प्रिंसिपल फोटोग्राफी शुरू हुई थी। ऐसा कहा जा रहा है कि इस साल के अंत तक salaar की शूटिंग खत्म हो जाएगी और इस फिल्म के प्रोडक्शन को रैप अप कर दिया जाएगा और अगले साल इस फिल्म पर थिएटर्स में बिल्कुल दिवाली में फोड़े गए बॉम्ब की तरह धमाका मचाएगी। salaar के मेकर्स हैं पूरी तरह से तैयार इस फिल्म को जल्द से जल्द बड़े पर्दे पर रिलीज करने के लिए। कन्नड़ और तेलुगु लैंग्वेज के साथ इस फिल्म को शूट किया जा रहा है। दिसंबर 2021 तक इस फिल्म की शूटिंग को खत्म करके फिल्म के मेकर्स अगले साल salaar की रिलीज के साथ आने वाले हैं। 14 अप्रैल 2022 को थिएटर्स में देखने को मिलेगी प्रभास स्टारर ये एक्शन थ्रिलर फिल्म जो प्रभास के फैंस को फिर एक बार उनका दीवाना बना देगी। salaar एक उर्दू शब्द है जिसका मतलब है कैप्टन या फिर लीडर। हिंदी में जिसे नेता भी कहा जा सकता है। salaar यानी एक ऐसा इंसान जो लोगों का नेतृत्व करना जानता हो। इस फिल्म में प्रभास का नाम होगा salaar और वो एक लीडर के रूप में नजर आएंगे। यही वजह है इस फिल्म का नाम salaar रखा गया है, क्योंकि प्रभास के द्वारा एक नेतृत्व करता हुआ इंसान कैसा होना चाहिए वो इस फिल्म में दिखाया जाएगा। salaar की कहानी और प्रभास की इम्पैक्टफुल किरदार के बारे में जानकारी हासिल करने के लिए हमारी अगली वीडियो जरूर देखें। तो आज की वीडियो में फिलहाल बस इतना ही और हम फिर मिलेंगे आपके पास एक नई मूवी से जुड़ी एक इंटरेस्टिंग खबर को लेकर। तब तक आप देखते रहिए अपना मन पसंदीदा चैनल Bollygrad Studioz. और आपको आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स।
घायल शेर की सांसें उसकी दहाड़ से भी ज्यादा भयानक होती हैं।
जो नाकामयाबी को गले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता।
क्या फिल्म में ज्योतिका दिखेंगी? क्या होने वाला है फिल्म में श्रुति हसन का किरदार? क्या salaar एक रीमेक फिल्म होगी? नमस्कार, Bollygrad स्टूडियो में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं salaar movie से रिलेटेड कुछ इंटरेस्टिंग बातें। साउथ सुपरस्टार प्रभास की आने वाले साल में लगातार कई फिल्में लाइन में लगी हुई हैं रिलीजिंग के लिए, जिसमें राधे श्याम, आदि पुरुष और डायरेक्टर प्रशांत नील के डायरेक्शन में बनने वाली salaar फिल्म भी लाइन में आ चुकी है। जी हां, आने वाली salaar फिल्म से प्रभास तेलुगु सिनेमा में अपना डेब्यू करने जा रहे हैं। जब से फिल्म salaar से प्रभास का जबरदस्त लुक सामने आया है, तब से दर्शकों में फिल्म को देखने के लिए और भी ज्यादा एक्साइटमेंट देखी गई है। फिल्म में पहली बार प्रभास और श्रुति हसन की जोड़ी को बड़े पर्दे पर देखा जाएगा और इस फिल्म में श्रुति हसन एक जर्नलिस्ट का किरदार निभाते हुए नजर आ सकती हैं, पर अभी तक इस पर कुछ ऑफिशियल अपडेट अभी तक सामने नहीं आई है। इस फिल्म से एक और अदाकारा का नाम जुड़ रहा है और वो है साल 1997 में बॉलीवुड की फिल्म डोली सजा के रखना से डेब्यू करने वाली एक्ट्रेस ज्योतिका का, जो अब आने वाली फिल्म में प्रभास की बहन का रोल करते हुए नजर आ सकती हैं। ज्योतिका तमिल, तेलुगु, हिंदी इंडस्ट्री में काम कर चुकी हैं और अपना अच्छा खासा नाम भी बना चुकी हैं। उन्हें वाली, टैगोर, खुशी, मौजी जैसी फिल्मों में देखा गया है। salaar में उनका रोल होगा या नहीं, वो इस फिल्म का हिस्सा होती भी है या फिर नहीं, इसकी कंफर्मेशन मेकर्स द्वारा अभी तक नहीं की गई है। तो देखते हैं क्या ज्योतिका इस फिल्म का हिस्सा होती है या फिर नहीं। बात फिल्म salaar की कहानी की करें तो कुछ समय पहले खबरें काफी तेजी से बढ़ रही थी कि आने वाली फिल्म 2014 में आई कन्नड़ फिल्म उग्रम का रीमेक होने वाली है। और सबसे मजे की बात तो ये है कि उग्रम फिल्म भी प्रशांत नील के निर्देशन में बनी फिल्म थी और इस फिल्म से उन्होंने अपना डेब्यू किया था। पर इस बात से salaar फिल्म के डायरेक्टर प्रशांत नील ने साफ मना कर दिया है। उनका कहना है कि salaar फिल्म की कहानी एकदम नई है और जो सिर्फ
घायल शेर की सांसें उसकी दहाड़ से भी ज्यादा भयानक होती हैं।
जो नाकामयाबी को गले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता।
कैसा इतिहास रचने जा रहे हैं प्रशांत नील? किस टेक्नोलॉजी को लेकर चर्चा में आए प्रशांत? इस टेक्नोलॉजी और क्रिस्टोफर नोलान का क्या है कनेक्शन? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे salaar के बारे में। प्रभास स्टारर ये मूवी फिलहाल प्रोडक्शन से गुजर रही है। अब चूंकि इस मूवी को KGF के कर्ता धर्ता प्रशांत नील बना रहे हैं, तो मूवी को लेकर एक्सपेक्टेशंस और भी ज्यादा ऊंची है और अब निर्देशक अपने इस प्रोजेक्ट को और भी ज्यादा डायनामिक और यादगार बनाना चाहते हैं। अब अगर आप सोच रहे हैं कि ऐसा वो कैसे करने वाले हैं, तो उसके लिए तो आपको हमारे साथ वीडियो के एंड तक जरूर जुड़ना होगा।
दरअसल यूं तो प्रशांत को मूवी में कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि पहले ही मूवी अच्छी खासी पॉपुलैरिटी हासिल कर चुकी है। लेकिन फिर भी एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगाते हुए प्रशांत अपनी इस एक्शन थ्रिलर मूवी में हॉलीवुड टेक्नोलॉजी यूज करने वाले हैं। इस टेक्नोलॉजी के बारे में खास बात यह है कि ये फॉरेन टेक्नोलॉजी पहली बार किसी इंडियन मूवी के लिए यूज की जाएगी। जी हाँ, इसका मतलब ये है कि साउथ तो छोड़िए, ये आज तक बॉलीवुड में भी यूज नहीं की गई थी। इस टेक्नोलॉजी का नाम डार्क सेंट्रिक थीम टेक्नोलॉजी है। क्या आप जानते हैं कि ये आज तक हॉलीवुड की बड़ी बड़ी फिल्मों जैसे टेनेट, बैटमैन और मैट्रिक्स में ही यूज की गई है? खास बात यह है कि इस टेक्नोलॉजी को क्रिस्टोफर नोलान ने पॉपुलर बनाया था, जिन्होंने अपनी कई फिल्मों में इसका इस्तेमाल किया, लेकिन आज तक किसी हिंदी मूवी में इसका यूज नहीं किया गया। शायद इंडिया में इसे शुरू करने के लिए प्रशांत का नाम ही लिखा था, इससे वो इतिहास जरूर लिखने वाले हैं। ये टेक्नोलॉजी व्यूअर्स को फिल्में देखने का एक बिल्कुल ही अलग और खास अनुभव महसूस कराने वाली है। दोस्तों, अगर आप इस टेक्नोलॉजी के बारे में और भी ज्यादा डिटेल में कुछ जानना चाहते हैं तो उसके लिए आपको हमारी अगली वीडियो का इंतजार करना होगा। खैर, प्रशांत नील द्वारा निर्देशित इस मूवी में प्रभास के अलावा श्रुति हसन भी लीड रोल में है, जो धमाकेदार एक्शन के साथ कमबैक कर रही है। ये मूवी अगले साल अप्रैल में रिलीज होनी है। हालांकि क्लैश को टालने के लिए पोस्टपोन भी किया जा सकता है। आपको आज की ये वीडियो और इस नई टेक्नोलॉजी के बारे में जानकर
घायल शेर की सांसें उसकी दहाड़ से भी ज्यादा भयानक होती है।
जो नाकामयाबी को गले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता।
भले पूरी दुनिया तुम्हारे खिलाफ हो जाए, हालात मुश्किल हो जाए और चीख चीख कर तुमसे कहे कि तुम बुरी तरह हार चुके हो, मगर जब तक तुम्हें अपने आप पर भरोसा है तब तक कोई भी, कहीं भी और कभी भी तुम्हें हरा नहीं सकता।
लड़ाई में कौन पहले मारता है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
क्या है salaar का बजट? salaar के बाद प्रभास के अब दीपिका के साथ नजर आने वाले हैं। साउथ इंडियन फिल्मों के फैंस को क्यों कहा जाता है क्रेजी? वक्त के बारे में हमने बहुत कुछ सुना है, जैसे कि वक्त से पहले कभी कुछ नहीं होता, वक्त वक्त की बात है वगैरह वगैरह। लेकिन अब वक्त आ गया है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, यानी कि कुछ ही दिनों में प्रभास की फिल्म salaar की शूटिंग कंप्लीट होने वाली है। फिल्म कंप्लीट होने के बाद रिलीज होने तक हर दिन नई नई खबरें बनेंगी या यूं कहें बनाई जाएंगी, लेकिन उन सारी खबरों को आपके सामने हम पेश करते रहेंगे। ऐसी कुछ खबरों को आज हम बताएंगे इस वीडियो में। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं श्रुति और आप सबका Bollygrad Studioz की इस वीडियो में स्वागत करती हूँ। वो कहावत तो आपने सुनी होगी, हाथ कंगन को आरसी क्या। जी हाँ, यही कुछ कहा हुआ है इस फिल्म के साथ। मेकर चाहे कितना भी ना कहे या हाँ कहे, आने वाली फिल्म 200 करोड़ की लागत में बन रही है, इसका पता पूरे हिंदुस्तान को लग चुका है। फिल्म की poster, location, star cast, marketing, publicity, इन सब को ध्यान में रखते हुए ये फिल्म बिग बजट न हुई तो आश्चर्य होगा। अब जब आप हिंदुस्तान के आने वाले सबसे महंगी फिल्म में काम करने वाले हो तो आपको तो बाकी इंडस्ट्री से भी ऑफर आना शुरू हो जाती है। पिछले दिनों सुनने में आया है प्रभास और दीपिका पादुकोण एक साथ किसी फिल्म में दिखाई दे सकते हैं। अब इसी बात का कंफर्मेशन अभी तक किसी ने भी नहीं दिया है। वैसे ये बात तो salaar के लिए अच्छी है, किसी और की पब्लिसिटी, मार्केटिंग और झूठी अफवाहों का फायदा salaar को हो सकता है, यानी बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना। वैसे कई फैंस किसी की खूबसूरती के दीवाने होते हैं, किसी के काम के दीवाने होते हैं, तो किसी के स्टाइल के दीवाने होते हैं, लेकिन साउथ इंडियन फिल्मों के फैंस सिर्फ दीवाने होते हैं। फिर चाहे फिल्म रिलीज होने से पहले हो, फिल्म की पोस्टर का दूध से अभिषेक करना हो या 10-10 घंटे फिल्म की टिकट के लिए लाइन में खड़े रहना, और ये सब गुण साउथ इंडियन फिल्मों की ऑडियंस में बहुत ज्यादा होते हैं। इतने ज्यादा कि प्रभास, अल्लू अर्जुन, रजनीकांत, कमल हसन, मामूटी और मोहनलाल जैसे कलाकारों के फैंस तो सारी हदें पार कर देते हैं। और वैसे भी हद में रहकर किसी से प्यार नहीं किया जाता दोस्तों, प्यार में हद से गुजर जाना मैंडेटरी है और शायद इसी बेपनाह प्यार की वजह से साउथ के फैंस को क्रेजी कहा जाता है। बात करें इस फिल्म की तो इस फिल्म का इंतजार अब बहुत हुआ, अब तो हर कोई थक चुका है, लेकिन वो कहते हैं ना, सब्र का फल मीठा यानी salaar होता है। देखना दिलचस्प होगा कि क्या salaar का इंतजार करना सही था या नहीं। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, फिट रहिए, हमारे चैनल को
घायल शेर की सांसें उसकी दहाड़ से भी ज्यादा भयानक होती हैं।
क्या ये है पैसों से रिलेटेड कोई बात या सेट पर किसी एक्टर ने दिखाए हैं नखरे? आखिर है कौन ये स्टार? अगर आप भी इन सवालों के जवाब जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक हमारे साथ बने रहिए। दोस्तों, पैन इंडिया स्टार प्रभास किसी इंट्रोडक्शन के मोहताज नहीं है। इस समय उनके पास कई बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, जिनमें से आजकल वो salaar और आदि पुरुष को लेकर सबसे ज्यादा बिजी है। ये फिलहाल उनके सबसे बड़े दो प्रोजेक्ट्स हैं जिन पर प्रभास का ध्यान इन दिनों लगा हुआ है। जहां salaar को KGF fame निर्देशक प्रशांत नील निर्देशित कर रहे हैं, तो वहीं आदि पुरुष को बॉलीवुड निर्देशक ओम राउत बना रहे हैं। इन फिल्मों की शूटिंग के अलावा प्रभास जल्द ही अपने अगले प्रोजेक्ट का काम शुरू करेंगे और इस प्रोजेक्ट का नाम फिलहाल के रखा गया है। नाग अश्विन जैसे निर्देशक द्वारा निर्देशित इस मूवी में उनके साथ अमिताभ बच्चन और दीपिका पादुकोण भी लीड रोल्स में है। उसके बाद प्रभास के पास संदीप रेड्डी वांगा की स्पिरिट भी है। ये मूवी भी आजकल बहुत चर्चा में है। ये प्रभास की 25वीं फिल्म होगी जो 2022 के बीच में फ्लोर पर आ जाएगी। ये तो बात रही उनके आने वाले प्रोजेक्ट की और उनके शेड्यूल की, लेकिन इस बीच एक बात जिसने सबको हैरान किया हुआ है और अब जानने के बाद शायद आप भी हैरान हो जाएंगे, वो है प्रभास की फीस। उससे पहले आपको बता दें कि salaar और आदि पुरुष समेत अभी तक की अपनी मूवी के लिए प्रभास 80 करोड़ रुपए की फीस लिया करते थे, जो अपने आप में ही काफी ज्यादा है। लेकिन अब उन्होंने इसे और भी ज्यादा बढ़ा दिया है। जी हाँ, हैरानी की बात है कि बाहुबली ने अपनी फीस 80 से सीधा 100 करोड़ रुपए कर दी है, जिसका मतलब ये है कि प्रोजेक्ट की और उसके बाद आने वाली प्रोजेक्ट के लिए प्रभास यही रकम की मांग करेंगे। क्या आप जानते हैं कि ऐसा होते ही प्रभास साउथ फिल्म इंडस्ट्री में रजनीकांत के बाद हाईएस्ट पेड एक्टर बन जाएंगे। प्रभास एक साल में आमतौर पर 3-4 फिल्में लेकर आते हैं, जिससे वो जल्दी और भी बड़े स्टार बन जाएंगे। हालांकि देखने वाली बात ये होगी कि कितने मूवी मेकर्स उनकी ये डिमांड पूरी कर पाते हैं। क्या प्रभास मेकर्स को अपनी बात मनवा पाएंगे या वापस से
घायल शेर की सांसें उसकी दहाड़ से भी ज्यादा भयानक होती है।
जो नाकामयाबी को गले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता।
भले पूरी दुनिया तुम्हारे खिलाफ हो जाए, हालात मुश्किल हो जाए और चीख चीख कर तुमसे कहे कि तुम बुरी तरह हार चुके हो।
क्या सालार में छाएगा मिस इंडिया का जादू? क्या सालार से हट गया है श्रुति का रोल? किसे कास्ट किया गया है प्रशांत नील द्वारा? जानने हैं इन सभी सवालों के जवाब तो वीडियो के अंत तक बने रहिए हमारे साथ। मैं हूं आपकी होस्ट दोस्त अन्विता पाठक और स्वागत करती हूं आपको Bollygrad Studioz की फिल्मी दुनिया में। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये मजेदार वीडियो। दोस्तों, यंग rebel star Prabhas इन दोनों KGF के करता धरता प्रशांत नील की आने वाली फिल्म सालार में हाई वोल्टेज एक्शन की तैयारी में लगे हुए हैं। फिल्म की शूटिंग आजकल हैदराबाद में तेज गति से चल रही है, जबकि प्रभास खुद भी सालार और आदि पुरुष के सेट के बीच जुगलबंदी कर रहे हैं। सालार की शूटिंग इस साल के अंत से पहले पूरी होने की उम्मीद है। आपको बता दें कि इस साल फिल्म में श्रुति हसन भी लीड रोल में नजर आएंगी। हालांकि ताजा खबर तो ये है कि फिल्म में एक और लीड एक्ट्रेस भी होने वाली है और मेकर्स उसी की तलाश में है, लेकिन अब लगता है कि उनकी तलाश एक एक्ट्रेस पर आकर रुक चुकी है। दरअसल मेकर्स ने फिल्म के लिए मीनाक्षी चौधरी को फाइनल किया है। मीनाक्षी 2018 में मिस इंडिया होल्डर रह चुकी हैं और वो धीरे धीरे तेलुगु सिनेमा में भी बिजी होती जा रही हैं। फिल्म के निर्देशक प्रशांत नील ने इस रोल के लिए मीनाक्षी को यूज किया है और उम्मीद है कि फिल्म के अगले शेड्यूल से ही वो यूनिट के साथ शूटिंग करती दिखेंगी। KGF 2 जिसे 2022 तक टाल दिया गया है, उसके बाद उम्मीद है कि सालार अब 2022 के अंत तक तो रिलीज नहीं ही होने वाली है। ये 2023 की शुरुआत में ही बेशक रिलीज हो सकती है। मीनाक्षी चौधरी आजकल रमेश वर्मा के निर्देशन में बन रही एक्शन ड्रामा खिलाड़ी में एक्टर रवि तेजा के साथ स्क्रीन स्पेस शेयर कर रही हैं और अब उन्हें प्रभास की फिल्म सालार में लिया गया है। फिल्म सालार एक एक्शन थ्रिलर होने जा रही है और इसे KGF के प्रोड्यूसर विजय किरगांदुर प्रोड्यूस कर रहे हैं। KGF chapter 1 की सफलता ने प्रशांत नील को तेलुगु सिनेमा के कुछ ए लिस्टर्स का ध्यान आकर्षित करने में मदद की है। उन्होंने अपनी अगली निर्देशन वाली फिल्म के लिए जूनियर NTR को भी साइन किया है। इसी बीच वो अपनी बहुप्रतीक्षित फिल्म KGF 2 की रिलीज का भी इंतजार कर रहे हैं और इस फिल्म में लीड रोल में आपको पता ही है कि कौन है, एक्टर यश। जबकि इस सीक्वल में बॉलीवुड स्टार संजय दत्त भी एक शक्तिशाली खलनायक और रवीना टंडन भी महत्वपूर्ण भूमिका में दिखाई देंगे। सलार के अलावा प्रभास बॉलीवुड अभिनेत्री दीपिका पादुकोण के साथ नाग अश्विन के निर्देशन में बनी फिल्म प्रोजेक्ट के में दिखाई देंगे। उनके पास राधा कृष्ण कुमार की राधे श्याम भी है, जिसमें पूजा हेगड़े मुख्य भूमिका में है, जो अगले साल सिनेमाघरों में दस्तक देगी। फिल्मों और स्टार्स के बारे में ऐसी कई और बातों के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ और देखते रहिए हमारी आने
घायल शेर की सांसें उसकी दहाड़ से भी ज्यादा भयानक होती हैं।
जो नाकामयाबी को गले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता।
क्यों हो रही है मेकर्स को salaar की रिलीज की चिंता? क्यों जोर पकड़ा है प्रभास की शादी की स्पेकुलेशन ने? श्रुति हासन को क्यों पसंद है और ओटीटी से ज्यादा थिएट्रिकल रिलीज? ऐसा काम करो कि नाम हो जाए या फिर ऐसा नाम कमाओ कि सुनते ही काम हो जाए। जी हाँ, इस लाइन को अगर कोई जी रहा है तो वो है इंडिया के आज के सुपरस्टार प्रभास और उनकी आने वाली फिल्में। अब उनकी आने वाली फिल्मों में ऐसा क्या खास है और इनके बारे में आजकल क्या क्या चर्चाएं हो रही हैं, ये सब हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। मैं श्रुति Bollygrad Studioz के इस वीडियो में आपका स्वागत करती हूँ। वो कहावत तो आपने सुनी होगी, दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है। कुछ ऐसा ही हाल है salaar फिल्म के मेकर्स का। इस बात का पता चला कि salaar और KGF 2 back to back शायद एक ही हफ्ते में या शायद एक ही दिन रिलीज हो सकती है, तो पहले तो खुश होने वाले मेकर्स अब इस बात से ही परेशान होने लगे हैं, क्योंकि इससे पहले न सिर्फ बॉलीवुड बल्कि इंडिया में जहां भी फिल्में बनती हैं वहां की एक कड़वी सच्चाई रही है कि दो बिग बजट फिल्में अगर एक साथ रिलीज हो तो नुकसान दोनों का होता है। अब यही चिंता प्रोड्यूसर विजय किरगंदूर और होमबेल फिल्म्स को हो रही है। अब इससे पहले इस प्रोडक्शन हाउस ने कई सारी हिट फिल्में बनाई हैं, लेकिन इस बार का माहौल थोड़ा अलग है। आपको क्या लगता है ऐसे समय में मेकर्स के लिए सही ऑप्शन क्या है? आपकी ओपिनियन हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। प्रभास की उम्र लगभग 41 साल है और कहा जा रहा है कि शायद अगले साल वह शादी कर सकते हैं। वैसे बता दें, ऐसी बात तो पिछले 6 सालों में कई बार हो चुकी है जब से बाहुबली फिल्म रिलीज हुई है, लेकिन प्रभास ने भी अपने ही स्टाइल में कभी शर्मीले तो कभी बेबाक अंदाज में इन बातों को खंडन भी किया और कभी कभी इन बातों पर चुप्पी भी साधी। अब इसे क्या क्यों ऑडियंस में उत्सुकता बनाए रखने या बड़ी चालाकी से सुमड़ी में ऐसे सवालों से निकल जाना। प्रभास का नाम इससे पहले इलियाना डिक्रूज और उनकी बाहुबली की को-स्टार अनुष्का शेट्टी से जुड़ चुका है। अब देखते हैं आने वाली बिग बजट फिल्म के साथ वो कोई बिग अनाउंसमेंट करते हैं या नहीं। हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान salaar एक्ट्रेस श्रुति हासन ने कहा कि उन्हें ओटीटी प्लेटफॉर्म से ज्यादा थिएटर में फिल्में देखना पसंद है, लेकिन अपनी इस बात को आगे ले जाते हुए वे कहती हैं कि अगर थिएटर में फिल्म देखने के दौरान कोई डिस्टर्बेंस हो तो शायद सबसे अच्छा ऑप्शन घर में बैठकर मोबाइल या टीवी पर ही ओटीटी प्लेटफॉर्म के जरिए फिल्म देखना है। उनका कहना है कि जो एक्सपीरियंस थिएटर में मिलता है उसकी तुलना आप किसी से नहीं कर सकते। बात तो सही है। 9 सितंबर को उनकी और विजय सेतुपति की फिल्म लाम्बम रिलीज होने वाली है। अब देखना दिलचस्प होगा कि ऑडियंस इस फिल्म को पसंद करती है या वेल ट्राई या बेटर लक नेक्स्ट टाइम कह के आगे बढ़ती है। वैसे आजकल हर किसी को हिट फिल्म का इंतजार है। उम्मीद करेंगे कि ये फिल्म हिट साबित हो। आज के लिए बस इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, फिट रहिए और अगर आपने हमारे चैनल को
क्या जॉन अब्राहम होने वाले हैं salaar का हिस्सा? salaar में क्यों श्रुति हसन नजर आएंगी प्रभास के साथ रोमांस करते हुए? salaar के बाद प्रभास और कौन कौन सी फिल्मों की कर रहे हैं तैयारी? हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Bollygrad Studioz में और मैं हूं आपके साथ अनुष्का त्यागी। प्रभास की आने वाली फिल्म salaar को लेकर फिल्म इंडस्ट्री में काफी चर्चा हो रही है। डायरेक्टर प्रशांत नील और एक्टर प्रभास की ये जोड़ी अवश्य ही फिल्मी दुनिया में एक धमाका करने वाली है। लेकिन दोस्तों, इस फिल्म में प्रभास के साथ और भी कई किरदार हैं जो इस फिल्म की सक्सेस का हिस्सा बन सकते हैं। हाल ही में खबरें आ रही हैं कि Bollywood actor superstar John Abraham को फिल्म के डायरेक्टर प्रशांत नील ने मेन विलन का किरदार निभाने का ऑफर दिया है। हालांकि दोस्तों, इस बारे में कोई कंफर्मेशन या पक्की खबर नहीं आई है। जॉन अब्राहम अगर salaar में विलन के रूप में देखने को मिलेंगे तो प्रभास और जॉन का आपसी टक्कर देखने में मजा आएगा। ये टक्कर फिल्म में एक अलग तड़का डालने का काम भी करेगी। लेकिन दोस्तों, ये खबर अभी पक्की नहीं हुई है और जॉन अब्राहम अभी अपनी आने वाली फिल्म अटैक की प्रमोशनल इवेंट्स को लेकर काफी ज्यादा बिजी हैं। अब जॉन हमें विलन के अवतार में salaar में देखने को मिलेंगे या नहीं, ये तो पता चल ही जाएगा। salaar के रोमांटिक एंगल की बात करें दोस्तों, तो प्रभास के साथ श्रुति हसन पहली बार सिल्वर स्क्रीन पर नजर आने वाली है। दोस्तों बता दूं कि प्रभास ने भी श्रुति हसन के बर्थडे पर इंस्टाग्राम पर एक फोटो शेयर करते हुए हैप्पी बर्थडे विश किया था उन्हें और salaar की टीम में welcome किया था। प्रभास ने ये भी लिखा था कि श्रुति हसन के साथ काम करने के लिए वो काफी एक्साइटेड है और ये एक्सपीरियंस उनके लिए काफी अच्छा होने वाला है। salaar के धमाके के बाद प्रभास एक के बाद एक जबरदस्त मूवीज लेकर आने के लिए तैयार हैं। तो दोस्तों, प्रभास अपनी फिल्म राधे श्याम को रिलीज होने के बाद salaar का धमाका करेंगे और फिर अपनी कई सारी आने वाली फिल्मों की रेलिवेशन भी करने वाले हैं। इन सब के बाद प्रभास नाग अश्विन द्वारा डायरेक्ट की गई नई पिक्चर की शूटिंग के लिए तैयार हैं, जहां दीपिका पादुकोण फीमेल लीड में रोल में नजर आने वाली हैं। जी हां दोस्तों, प्रभास ने अपनी फिल्म आदि पुरुष की अनाउंसमेंट भी कर दी है, जो कि 11 अगस्त 2022 में थिएटर्स में रिलीज होने वाली है। ये एक 3D picture होगी जो कि ओमकार द्वारा डायरेक्ट की जाने वाली है और इस पिक्चर की मेजर सीन्स मुंबई में ही शूट किए जाएंगे। तो दोस्तों, आप हमें कमेंट्स में बताइएगा कि आप प्रभास की कौन सी मूवी के लिए सबसे ज्यादा।
घायल शेर की सांसें उसकी दहाड़ से भी ज्यादा भयानक होती हैं।
तो salaar के पोस्टर में प्रभास का लुक कैसा दिखाया?
घायल शेर की सांसें उसकी दहाड़ से भी ज्यादा भयानक होती हैं।
जो नाकामयाबी को गले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता।
पूरी दुनिया तुम्हारे खिलाफ हो जाए।
क्यों salaar एक मल्टीलिंगुअल फिल्म है? क्यों है श्रुति हासन के करियर की ये सबसे बड़ी फिल्म? बहुत ज्यादा मिलने वाली पब्लिसिटी क्या salaar का खेल खराब करेगी? मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ, दुश्मनों से तो मैं खुद निपट लूंगा। जी हाँ दोस्तों, ये वाक्य salaar के बारे में शायद सच भी हो सकता है। अब ये कैसे, क्यों और कहाँ से आया, ये हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ श्रुति और मैं आप सबका स्वागत करती हूँ Bollygrad Studioz के इस वीडियो में। वैसे आजकल जो फिल्में ज्यादा चर्चा में हैं उनकी बातें यहाँ वहाँ से सबको पता चल ही जाती है, फिर चाहे वो बातें सच्ची हो, झूठी हो, किसी की फैलाई हुई हो या मेकर्स की अपनी एक मार्केटिंग स्ट्रैटेजी हो, पब्लिक को तो पता चल ही जाता है। लेकिन उन बातों का असली मतलब कभी कभी हम समझ नहीं पाते। तो चलिए इस वीडियो में मैं उन्हें समझने की कोशिश करते हैं। अब तो ये तय हो गया है कि आने वाले साल भर में जो चार फिल्में सबसे ज्यादा चर्चा में रहेंगी वो होंगी राधेश्याम, RRR, KGF 2 और salaar. ध्यान देने वाली बात यह है कि चारों फिल्में साउथ इंडस्ट्री से आती हैं और एक और फिल्म जो इन फिल्मों के साथ कम्पीट करेगी वो होगी आदि पुरुष। अब इसे महज संयोग समझे या पांचों उंगलियां घी में डूबी होने कही कि सबसे बड़ी तीन बिग बजट फिल्में प्रभास की है और इन सारी बातों का इफेक्ट आपको salaar की पॉपुलैरिटी पर होता दिखाई दे रहा होगा। जैसे छिपकली को खींच खींच कर मगरमच्छ बनाने वाली कहावत है, कुछ इसी तरह से salaar फिल्म की खबरें आती रहती हैं। डायरेक्टर आज इस पार्टी में गए, प्रभास आज उस पार्टी में गए, श्रुति हासन आज उसके साथ दिखाई दी। ये फिल्म इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रही है, आज उन्होंने ये कपड़े पहने थे और न जाने क्या क्या। लेकिन एक्सपीरियंस लोग कह गए, खाने को ज्यादा मत पकाओ वरना वो जल जाएगा। अभी फिल्म से इतनी ज्यादा एक्सपेक्टेशन हो गई है कि एक छोटी सी गलती जो शायद अन्य फिल्मों के मामले में माफ भी हो जाए, इस फिल्म को नुकसान पहुंचा सकती है। वैसे ये फिल्म किसी का फायदा करा रही है और वो और कोई नहीं, फिल्म की लीड एक्ट्रेस श्रुति हासन का। श्रुति हासन इससे पहले कई बिग बजट मूवीज में दिखाई दे चुकी हैं। उनकी कई फिल्में हिट रही हैं और कई फिल्में फ्लॉप भी रही हैं। अपनी प्रोफेशनल लाइफ के साथ साथ वो अपनी पर्सनल लाइफ की वजह से भी चर्चा में बनी रहती है, क्योंकि ये एक मल्टीलिंगुअल फिल्म है, इसलिए ये पूरी तरह से हिंदुस्तान में प्रदर्शित होने वाली बिग बजट फिल्म है। श्रुति चाहेंगी कि ये उनकी जिंदगी की सबसे बड़ी फिल्म साबित हो। श्रुति ने बॉलीवुड फिल्मों में भी काम किया है, लेकिन कुछ गिनी चुनी फिल्म छोड़ के दो जिनके हिस्से निराशा ही आई है। जैसा कि हमने अब पहले भी कहा, जरूरत से ज्यादा मिलने वाली पब्लिसिटी salaar का गेम बिगाड़ सकती है। कुछ दिनों पहले ही प्रभास और RRR film के डायरेक्टर SS Rajamouli film की रिलीज डेट के क्लैशेस से रिलेटेड बात करने के लिए मिले थे। हालांकि इससे कुछ होता दिखाई नहीं दिया। अब ऐसी बातें रोज होंगी, हर रोज अफवाहें जोर पकड़ेंगी और रोज शांत भी होंगी। यही तो फिल्म इंडस्ट्री का कमाल है, काम करने वाले चुपके से काम कर जाते हैं और बाकी लोगों के लिए रह जाती हैं तो सिर्फ बातें। ऐसी ही और मजेदार बातें करेंगे अगले वीडियो में एक नए।
घायल शेर की सांसें उसकी दहाड़ से भी ज्यादा भयानक होती है।
जो नाकामयाबी को गले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता।
क्या है salaar का मौजूदा स्टेटस? कौन सी अफवाहें सच साबित हुई और कौन सी झूठ? फैंस क्यों कर रहे हैं अपनी हदें पार salaar के इंतजार में? सारे सवालों के जवाब आपको मिलेंगे आज की इस वीडियो में और मैं हूं आपके साथ अनुष्का त्यागी और मैं आप सभी का स्वागत करती हूं Bollygrad Studioz के खास पेशकश में। तो दोस्तों, आए दिन salaar फिल्म के बारे में कई अफवाहें, कई सच्ची झूठी बातें फैलती हैं या यूं कहे फैलाई जाती हैं। अब इसे मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज कहें या मुफ्त में मिलने वाली पब्लिसिटी, कुछ भी कहें, फिल्म की पॉपुलैरिटी के लिए ये काफी फायदेमंद है। बात करें फिल्म salaar के मौजूदा स्टेटस की तो दोस्तों काफी हद तक फिल्म की शूटिंग पूरी हो चुकी है और कुछ सीन्स फिलहाल फिल्माना बाकी है। एक ही वक्त कई सारे प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का काम चल रहा है और शायद इसी वजह से कुछ खामियां, कुछ कमियां दिखाई दे तो रीशूट होने के चांसेस बढ़ गए हैं। लेकिन ये बात तो पक्की है कि ये फिल्म KGF के कुछ समय पहले या कुछ समय बाद रिलीज होगी और इस फिल्म से पहले प्रभास की एक और बड़ी फिल्म राधे श्याम भी रिलीज होगी। प्रभास की पॉपुलैरिटी को देखते हुए दोस्तों ये अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि शूटिंग करने में कितनी दिक्कत आ रही होगी, क्योंकि आज शायद ही कोई ऐसा सिनेमा प्रेमी होगा जो प्रभास को नहीं जानता होगा और दोस्तों अगर वो उसे देख ले तो उनसे मिले बिना नहीं रह सकता। अगर आप भी प्रभास के फैन हैं तो प्रभास की आने वाली फिल्म के बारे में जानकारी देने वाले इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। अब दोस्तों जब बात हिंदुस्तान के सबसे बड़े सुपरस्टार की हो रही है और दोस्तों उनकी आने वाली सबसे बड़ी बिग बजट फिल्म की हो रही हो तो अफवाहों का बाजार गर्म होना बनता ही है। फिर चाहे अफवाह उसी फिल्म से रिलेटेड हो या किसी और फिल्म से। जैसे कि सुनने में आया था प्रभास की SS Rajamouli के साथ कुछ अनबन हो गई है और इसका कारण बताया जा रहा था राधे श्याम और RRR movie का टकराव होना, लेकिन बात दोनों के बीच में थी और कुछ अनबन हुई ही नहीं थी। दोस्तों दूसरी ओर ये भी सामने आया कि प्रभास अपनी को स्टार के साथ कंफर्टेबल नहीं है, फिर चाहे राधे श्याम की एक्ट्रेस पूजा हेगड़े हो या salaar की एक्ट्रेस श्रुति हसन। लेकिन ये भी सिर्फ एक अफवाह साबित हुई। हमने कई सोशल मीडिया साइट पर पढ़ा, इंटरनेट पर चल रहे कई वीडियोस में देखा कि बिग बॉस की कंटेस्टेंट रह चुकी दिव्या अग्रवाल प्रभास की फिल्म में बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर प्ले करने वाली हैं। इतने दिनों से इस बात पर चुप्पी साधे बैठी दिव्या ने आखिरकार अपनी चुप्पी तोड़ दी और कहा कि ऐसी कोई बात ही नहीं है, ये सिर्फ कुछ लोगों की चलाई हुई अफवाह है। उन्होंने आके ये कहा कि अगर वो कुछ नया लेकर आ रही है तो किसी और से पहले वो खुद ये बात ऑडियंस को बताएंगी। हालांकि दोस्तों उन्होंने ये भी कहा कि प्रभास के साथ अपना नाम जोड़ना ये अपने आप में एक बड़ी बात है। तो दोस्तों अब आपको क्या लगता है, क्या ये अफवाह एक कोइंसिडेंस थी या कुछ और? आप अपनी राय हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा। salaar का इंतजार दोस्तों अब किसी से सहा नहीं जा रहा है। फैंस का कहना है एक तो पहले से ही KGF 2 postpone हो गई है RRR भी आगे चली गई है। राधेश्याम के बारे में कुछ कहा नहीं जा रहा। ऐसे में salaar जल्द से जल्द रिलीज हो, यही उम्मीद है। आज ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर और कई सोशल मीडिया साइट पर प्रभास, आदि पुरुष, राधेश्याम, salaar इन नामों के हैशटैग देखने को मिल रहे हैं और उनकी संख्या इतनी ज्यादा है कि बाकी हैशटैग डाउन हो चुके हैं। अब दोस्तों, वैसे किसी ने सही ही कहा है, सब्र का फल मीठा होता है। इसी बात के साथ हम आपसे लेते हैं विदा। हम।
घायल शेर की सांसें उसकी दहाड़ से भी ज्यादा भयानक होती है।
जो नाकामयाबी को गले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता।
क्या बिग बॉस OTT की विनर दिव्या अग्रवाल नजर आ सकती है salaar में? क्या होने वाली है प्रभास की salaar की खास बातें? हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Bollygrad Studioz, मैं हूं सोनिका जयाल। दोस्तों, जब से प्रभास की अपकमिंग फिल्म salaar की अनाउंसमेंट हुई है तभी से फिल्म का इंतजार है और इसकी खास बात यह है कि इसको जो डायरेक्ट करने वाले हैं वो है प्रशांत नील, जिन्होंने KGF जैसे फिल्म को डायरेक्ट किया है। अब इसका सेकेंड पार्ट भी लेकर आ रहे हैं और कहा जा सकता है कि जब दो आइटम बम एक साथ फटेंगे तो क्या कुछ होगा। तो प्रभास और प्रशांत नील का मिलन कुछ इसी तरह का चमत्कार देखने को मिल सकता है हमें पर्दे पर। और अब इससे जुड़ी एक खबर सामने आ रही है। पहले तो आपको बता दें कि प्रभास के साथ इस फिल्म में श्रुति हसन होने वाली है और अब खबर आ रही है कि बिग बॉस OTT की विनर दिव्या अग्रवाल भी इस फिल्म में हो सकती है। अभी ये खबरें ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई है, लेकिन दिव्या जब से जीती है एक अलग ही तरह की वो लाइमलाइट एंजॉय कर रही है, हर जगह सुर्खियों में बनी हुई है। तो हो सकता है कि उनका डेब्यू होने जा रहा है। और डेब्यू भी सोचिए, किस्मत सोचिए कितनी अच्छी है कि सीधा साउथ के सुपरस्टार प्रभास की फिल्म ऊपर से सुपर डायरेक्टर प्रशांत नील उन्हें डायरेक्ट करेंगे। तो ये उनके लिए बहुत ही बेहतरीन मौका होने वाला है। अब आने वाला टाइम बताएगा कि वो वाकई इस फिल्म में होंगी या नहीं। इसके अलावा आपको बता दें salaar का क्या मीनिंग है, इस बारे में प्रशांत नील ने बताया था कि salaar का मतलब होता है कमांडर इन चीफ और कमांडर बनते हुए नजर आएंगे इस फिल्म में प्रभास। साथ ही आपको बता दें कि एक लुक भी शेयर किया गया था प्रभास का, जिसमें वो काफी ज्यादा हैंडसम लग रहे थे, उनके हाथ में गन थी और बहुत ही ज्यादा स्टाइलिश वो लग रहे थे। तो दोस्तों, बहुत कुछ खास होने वाला है इस फिल्म में।
लड़ाई में कौन पहले मारता है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
उस शेर से वो नफरत करते हैं, उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते ना, इसलिए दया वया के भाषण झाड़ते हैं।
आखिर कितनी बड़ी हिट होगी salaar? क्या ये फिल्म प्रभास के हॉलीवुड के दरवाजे खोल देगी और फिल्म का इस वक्त क्या स्टेटस है? हेलो दोस्तों, अगर आप भी प्रभास की आने वाली फिल्म salaar का इंतजार करते करते थक चुके हैं तो इस वीडियो को देखिए और अपनी थकान दूर करिए। Bollygrad Studioz आपके लिए लेकर आया है एक आने वाली फिल्म के बारे में कई सारी जानकारियां। आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ अनुष्का त्यागी। खास तौर पर थिएट्रिकल रिलीज के लिए बनी फिल्म salaar अब चर्चा में है और चर्चा इस बात की है कि क्या ये फिल्म अपने सोशल इफेक्ट्स के जरिए हॉलीवुड फिल्मों को टक्कर दे पाएगी या नहीं। ये बात तो हम पहले से ही जानते हैं कि प्रभास की फिल्में टेक्निकल प्रेजेंटेशन के मामले में सबसे आगे है और खास तौर पर salaar, क्योंकि इस फिल्म में डार्क स्ट्रीम थीम टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जाएगी। ये टेक्नोलॉजी हॉलीवुड में और खास तौर पर डायरेक्टर क्रिस्टोफर नॉलन की फिल्मों में इस्तेमाल की जाती है। सालों पहले आई फिल्म मैट्रिक्स और उनके अन्य पार्ट्स में भी ये टेक्नोलॉजी यूज हुई थी। और दोस्तों, बैटमैन ट्रायोलॉजी को कौन भूल सकता है। माना जा रहा है कि DCT technology use करने वाली salaar पहली हिंदुस्तानी फिल्म होगी। अब दोस्तों, ऑडियंस इस पर किस तरह से रिएक्ट करेंगे इसका अंदाजा तो लगाया नहीं जा सकता है, लेकिन सबके लिए ये कुछ अलग एक्सपीरियंस साबित होगा। बात करें प्रभास की तो वो अब पूरे एशिया में पॉपुलर हो चुके हैं। उनकी फिल्मों का इंतजार सिर्फ हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि जापान, साउथ कोरिया और इंडोनेशिया जैसी कई देशों में बेसब्री से किया जा रहा है। हमने इससे पहले भी कई फेमस एशियन सुपरस्टार को हॉलीवुड में नाम कमाते और फेमस भी होते हुए देखा है। शायद ये फिल्म प्रभास की जिंदगी की वही फिल्म साबित हो सकती है जिससे उनके लिए हॉलीवुड के दरवाजे खुल जाएंगे। लेकिन दोस्तों, ये देखना भी दिलचस्प होगा कि क्या प्रभास हॉलीवुड में काम करना चाहेंगे या नहीं। इससे पहले कई इंडियन सुपरस्टार को हॉलीवुड से कई रोल ऑफर हुए हैं, लेकिन दोस्तों उन्होंने हॉलीवुड में काम करने से मना कर दिया। बात अगर दोस्तों salaar से जुड़ी उठने वाली अफवाहों की करें तो दोस्तों एक खबर ऐसी भी आई है कि बिग बॉस 15 की कंटेस्टेंट रह चुकी दिव्या अग्रवाल को इस फिल्म में कास्ट किया गया है। इस बात से दिव्या के फैन काफी खुश हैं और मैसेजेस और वीडियोस के जरिए वो इस बारे में पोस्ट करते रहते हैं। लेकिन अभी तक मेकर्स के हवाले से कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट रिलीज नहीं हुआ है। और दोस्तों, अब ये सच है या सिर्फ एक अफवाह, और अगर ये अफवाह है तो इस अफवाह के पीछे का क्या राज और क्या कारण है, ये तो आने वाले वक्त में ही पता चलेगा। फिल्म की शूटिंग इस वक्त चल रही है। हालांकि पेंडेमिक सिचुएशंस और अन्य कारणों की वजह से शूटिंग में डिले होता रहा है, लेकिन दोस्तों फिलहाल फाइनल स्टेज पर पहुंच चुकी है फिल्म। प्रशांत नील के निर्देशन में बन रही इस फिल्म से मेकर्स के साथ साथ ऑडियंस को भी काफी उम्मीदें हैं, क्योंकि इस फिल्म के मेकर्स ही KGF film के निर्माता भी हैं। तो दोस्तों रिकॉर्ड तोड़ कमाई भी आशा करना गलत नहीं होगा। फिल्म का कितना भी बजट क्यों ना हो, जब तक फिल्म दर्शकों का दिल नहीं छू लेती तब तक फिल्म को कुछ नहीं कहा जा सकता। दोस्तों एक बार आपने दिल जीत लिया तो दोस्तों उसके बाद बॉक्स ऑफिस जीतना मुश्किल नहीं है।
क्या डबल रोल में नजर आएंगे प्रभास फिल्म salaar में? कौन सी बॉलीवुड अभिनेत्री का दिल आया प्रभास पर? क्यों कर रही हैं श्रुति हसन अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर अपने को स्टार को thanks? नमस्कार, Bollygrad स्टूडियो में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं salaar movie से रिलेटेड कुछ इंटरेस्टिंग बातें। बाहुबली से फेम पाने वाले साउथ एक्टर प्रभास ने मिला लिया है अब KGF film के डायरेक्टर प्रशांत नील से हाथ। जी हां, जल्द ही प्रशांत नील की निर्देशन में बनने वाली salaar फिल्म में लीड रोल में नजर आएंगे प्रभास। इस फिल्म में वो डार्क शेड किरदार निभाते नजर आएंगे। वहीं बताया जा रहा है कि salaar फिल्म में मचने वाला है डबल धमाल, क्योंकि आने वाली इस एक्शन पैक्ड फिल्म में प्रभास एक नहीं बल्कि दो किरदार करते नजर आएंगे। जहां उनका एक किरदार तो मैकेनिक होने वाला है, वहीं दूसरा किरदार में प्रभास एक एजेड मैन के किरदार में निभाते नजर आएंगे और ऐसा वो किसी फिल्म में पहली बार करने जा रहे हैं। अगर ये बात सच निकलती है तो भाई फिर तो फिल्म देखने में और भी ज्यादा मजा आने वाला है हमारे दर्शकों को। वहीं फिल्म में the very hot and charming actress Shruti Haasan भी प्रभास संग मेन लीड में नजर आने वाली है। और हाल ही में श्रुति हसन ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से एक पोस्ट जारी करते हुए प्रभास को कहा है thanks, और इसके पीछे की वजह रही लंच बॉक्स। जी हाँ, वेडनेसडे यानी 8 सितंबर को प्रभास ने श्रुति हसन को एक खाने से भरा लंच बॉक्स पहुंचवाया, जिसमें बिरयानी, दाल, राइस और कई तरह की सब्जियां थी, जिसे देख आप सबके मुंह में पानी आ जाएगा, क्योंकि भाई नाम लेते समय ही मैं तो खुद को रोक नहीं पा रही हूँ। अब इतने स्वादिष्ट भोजन मिलने पर तो शुक्रिया तो बनता है। और ऐसे प्रभास पहली बार नहीं कर रहे हैं, वो पहले भी कई बार श्रुति के लिए लंच बॉक्स भिजवा चुके हैं। जहां एक तरफ प्रभास श्रुति को खाना भिजवा रहे हैं, वहीं दूसरी ओर बॉलीवुड की एक और क्वीन का दिल आ गया है हमारे प्रभास पर। आप समझ ही गए होंगे हम किसकी बात कर रहे हैं। जी हाँ, कंगना रनौत की, जिन्हें हाल ही में रिलीज हुई फिल्म थलाइवा के लिए काफी पसंद किया जा रहा है। अपने लेटेस्ट इंटरव्यू में एक सवाल का जवाब देते हुए कंगना ने कहा है कि वो साउथ सुपरस्टार प्रभास के साथ वापस से काम करना पसंद करेंगी, जिसके लिए वो डायरेक्टर पुरी जगन्नाथ को कह चुकी हैं कि अगर प्रभास मेरे संग काम करने को तैयार हों दोबारा तो जरूर बताएं।
जिन्हें नहीं पता है उन्हें मैं बता दूं कि बॉलीवुड फिल्म एक्ट्रेस कंगना रनौत इससे पहले 2009 में आई पुरी जगन्नाथ की फिल्म एक निरंजन में प्रभास संग काम कर चुकी हैं और दर्शकों ने इस फिल्म को भी काफी पसंद किया था। तो अब देखना है कि जहां श्रद्धा कपूर और जल्द ही दीपिका संग दिखने वाले हैं प्रभास, वहीं क्या एक बार फिर कंगना संग नजर आएंगे बाहुबली। तब तक के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप प्रभास और कंगना की जोड़ी को फिर से देखना पसंद करेंगे बिग स्क्रीन पर। और इसके साथ ही हमारी वीडियो को लाइक करें।
घायल शेर की सांसें उसकी दहाड़ से भी ज्यादा भयानक होती है।
क्या है salaar का मतलब? क्या फिल्म में प्रभास निभाते दिखेंगे विलन के राइट हैंड का किरदार? कौन सी फिल्म में जल्द ही आ रही है प्रभास की? नमस्कार, Bollygrad स्टूडियो में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं salaar movie से रिलेटेड कुछ इंटरेस्टिंग बातें। जैसे आम इंसान के जीवन में कई यादें अपनी अलग छाप छोड़ जाती हैं, वैसे ही फिल्मों में दिखाए किरदार भी आम लोगों के दिलों में अपनी एक अलग छाप छोड़ जाते हैं। जैसा 2015 में ISS Rajamouli की फिल्म बाहुबली ने किया, और तभी मैं भी प्रभास का जिक्र करने से पहले उनकी इस फिल्म का जिक्र कर देती हूँ। पर एक कलाकार के लिए भला इससे अच्छा एप्रिसिएशन और क्या होगा। बाहुबली फ्रेंचाइजी की फिल्मों के बाद जहां प्रभास का ग्राफ बढ़ता ही चला गया, वहीं दूसरी ओर साहू से कहीं ना कहीं उनकी एक्टिंग करियर पर थोड़ा नेगेटिव असर पड़ता था, पर फिर भी किसी ने उनकी काबिलियत पर शक नहीं किया। तभी तो साहू के बाद भी एक के बाद एक महान डायरेक्टर्स की फिल्में प्रभास को मिलती चली जा रही हैं। जी हां, जल्द ही राधे श्याम, आदिपुरुष और प्रशांत नील के निर्देशन में बनने वाली salaar फिल्म में नजर आने वाले हैं प्रभास। बात salaar फिल्म की करें तो पहले तो मैं आपको salaar का मतलब समझा देती हूँ। दरअसल salaar का मतलब होता है सेनापति, सरदार, और प्रशांत नील की भाषा में कहें तो राजा का राइट हैंड। इसी के साथ प्रशांत ने ये भी कहा कि salaar में प्रभास का किरदार बेहद हिंसक है। खलनायक जितना मजबूत होता है उसकी विरासत और हौसला उतना ही मजबूत होता है जिसे पर्दे पर दिखाया जा सकता है। विलन नहीं पर विलन से कम भी नहीं, ऐसा होने वाला है प्रभास का किरदार और salaar का असल मतलब भी। तो टाइटल और डायरेक्टर के कहने से तो लग रहा है कि फिल्म में वॉयलेंट प्रभास शायद विलन तो नहीं पर विलन से कम भी नहीं होने वाले हैं इस फिल्म में, और शायद वो विलन के राइट हैंड का काम करते देखेंगे जो कुछ साल पहले 2005 में आई फिल्म अपहरण की याद दिला देगा, जिसमें अजय देवगन की भूमिका का कुछ कुछ असर आने वाला है salaar फिल्म के में प्रभास के किरदार को देख सकते हैं, पर अभी इस पे कुछ भी ऑफिशियल कहा नहीं जा सकता है जब तक कोई साफ साफ ऑफिशियल अपडेट ना आ जाए। तो देखते हैं क्या हमारा अनुमान फिल्म की कहानी के किरदार को लेकर सही साबित होता है या फिर प्रशांत नील ने कुछ और ही कॉन्सेप्ट सोचा है प्रभास के किरदार के लिए। तब तक के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप प्रभास को अपहरण के अजय देवगन के किरदार में देखना पसंद करेंगे। और इसके साथ ही हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और
घायल शेर की सांसें उसकी दहाड़ से भी ज्यादा भयानक होती हैं।
जो नाकामयाबी को गले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता।
क्या फिल्म में ज्योतिका दिखेंगी? क्या होने वाला है फिल्म में श्रुति हसन का किरदार? क्या salaar एक रीमेक फिल्म होगी? नमस्कार, Bollygrad स्टूडियो में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं salaar movie से रिलेटेड कुछ इंटरेस्टिंग बातें। साउथ सुपरस्टार प्रभास की आने वाले साल में लगातार कई फिल्में लाइन में लगी हुई हैं रिलीजिंग के लिए, जिसमें राधे श्याम, आदि पुरुष और डायरेक्टर प्रशांत नील के डायरेक्शन में बनने वाली salaar फिल्म भी लाइन में आ चुकी है। जी हां, आने वाली salaar फिल्म से प्रभास तेलुगु सिनेमा में अपना डेब्यू करने जा रहे हैं। जब से फिल्म salaar से प्रभास का जबरदस्त लुक सामने आया है, तब से दर्शकों में फिल्म को देखने के लिए और भी ज्यादा एक्साइटमेंट देखी गई है। फिल्म में पहली बार प्रभास और श्रुति हसन की जोड़ी को बड़े पर्दे पर देखा जाएगा और इस फिल्म में श्रुति हसन एक जर्नलिस्ट का किरदार निभाते हुए नजर आ सकती हैं, पर अभी तक इस पर कुछ ऑफिशियल अपडेट अभी तक सामने नहीं आई है। इस फिल्म से एक और अदाकारा का नाम जुड़ रहा है और वो है साल 1997 में बॉलीवुड की फिल्म डोली सजा के रखना से डेब्यू करने वाली एक्ट्रेस ज्योतिका का, जो अब आने वाली फिल्म में प्रभास की बहन का रोल करते हुए नजर आ सकती हैं। ज्योतिका तमिल, तेलुगु, हिंदी इंडस्ट्री में काम कर चुकी हैं और अपना अच्छा खासा नाम भी बना चुकी हैं। उन्हें वाली, टैगोर, खुशी, मौजी जैसी फिल्मों में देखा गया है। salaar में उनका रोल होगा या नहीं, वो इस फिल्म का हिस्सा होती भी है या फिर नहीं, इसकी कंफर्मेशन मेकर्स द्वारा अभी तक नहीं की गई है। तो देखते हैं क्या ज्योतिका इस फिल्म का हिस्सा होती है या फिर नहीं। बात फिल्म salaar की कहानी की करें तो कुछ समय पहले खबरें काफी तेजी से बढ़ रही थी कि आने वाली फिल्म 2014 में आई कन्नड़ फिल्म उग्रम का रीमेक होने वाली है। और सबसे मजे की बात तो ये है कि उग्रम फिल्म भी प्रशांत नील के निर्देशन में बनी फिल्म थी और इस फिल्म से उन्होंने अपना डेब्यू किया था।
पर इस बात से salaar फिल्म के डायरेक्टर प्रशांत नील ने साफ मना कर दिया है। उनका कहना है कि salaar फिल्म की कहानी एकदम नई है और जो सिर्फ उन्होंने प्रभास के लिए लिखी है। तो देखना है जब फिल्म salaar आती है तो क्या उसमें कुछ हिस्से उग्रम के होते हैं या फिर सच में ये फिल्म एकदम अलग और जबरदस्त होने वाली है। तब तक के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको आने वाली फिल्म salaar के लिए कितनी एक्साइटमेंट है और इसके साथ ही हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।
क्या salaar और KGF chapter 2 का क्लैश होगा? KGF chapter 2 को salaar के साथ कंपेयर क्यों किया जा रहा है? साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की इन दिनों बड़ी फिल्मों में छिड़ गई है जंग। हालांकि ये एक फ्रेंडली कंपटीशन है, लेकिन फिर भी ये देखना बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है कि इन दोनों फिल्मों में से इस घमासान रेस का बादशाह कौन सी फिल्म बनती है। salaar और KGF 2 की तुलना करी जा रही है क्योंकि दोनों में ही काफी सिमिलैरिटीज है, लेकिन इन्हीं सिमिलैरिटीज को पार ले जाकर कौन सी फिल्म बॉक्स ऑफिस में ज्यादा बड़ा धमाका करती है, यही होगी इस पिक्चर की अचीवमेंट। सबसे पहले हम सिमिलैरिटी की बात करें तो दोनों ही फिल्मों को प्रशांत नील ने डायरेक्ट किया है। वैसे तो Prashanth Neel south Indian film industry में काफी समय से ही मूवीज बना रहे हैं, लेकिन KGF chapter 1 के साथ जो बॉम्ब उन्होंने फोड़ा है वही से प्रशांत नील को सब इतना ज्यादा पसंद करने लगे हैं। इस वजह से KGF chapter 2 के लिए भी लोग दीवानों की तरह इंतजार कर रहे हैं। लेकिन इस रेस में अब एक और फिल्म ने अपना नाम लिखवा दिया है, जो है salaar. salaar भी प्रशांत नील द्वारा डायरेक्टेड फिल्म है और ये भी एक वजह है कि लोग इन दोनों मूवीज को कंपेयर कर रहे हैं। दोनों की सिमिलैरिटीज में भुवन गौड़ा का भी नाम आता है। भुवन गौड़ा salaar और KGF film series के सिनेमेटोग्राफर है। ये साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के बेस्ट सिनेमेटोग्राफर्स में से एक है और उनकी पिक्चराइजेशन और सिनेमेटोग्राफी के लेवल को छुपाना काफी बड़ी बात है। KGF chapter 1 में इतनी रियलिस्टिक और जबरदस्त सिनेमेटोग्राफी के बाद भुवन गौड़ा को बहुत तारीफें मिली और salaar में भी भुवन गौड़ा ही सिनेमेटोग्राफी करने वाले हैं। बात सिर्फ यही खत्म नहीं होती क्योंकि सिमिलैरिटीज की लिस्ट में प्रोडक्शन हाउस भी शामिल है। KGF chapter 2 और salaar दोनों को ही होमले प्रोडक्शन कंपनी द्वारा लॉन्च किया जाने वाला है। दोनों ही कितने बड़े प्रोजेक्ट्स हैं ये हम सभी जानते हैं, इसलिए इन दोनों फिल्मों को कंपेयर किया जा रहा है। दोनों में से कौन सी पिक्चर बॉक्स ऑफिस के चार्ट्स को फोड़ती है ये देखना काफी ज्यादा एक्साइटिंग होगा। इन दोनों फिल्मों की तुलना करने का एक और बहुत बड़ा कारण ये भी है कि साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के दो बड़े सितारे इन दोनों फिल्मों के लीड एक्टर है। KGF chapter 2 में हमें दिखने वाले हैं यश, वहीं salaar में प्रभास, और इन दोनों को ही एक्शन अवतार में देखना काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। अब इन दोनों फिल्मों में ये हेल्दी कंपटीशन वाली रेस में जीत किसकी होगी ये देखना बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो इसी के साथ वीडियो को कर दीजिए लाइक, हमारे चैनल को कर दीजिए।
जो सीखा है आपसे सीखा है।
क्या किसी फिल्म के कंसेप्ट को किया जाने वाला है salaar में रिपीट? रंग और हल्के से बियर्ड लुक में नजर आ रहे हैं। वहीं दोस्तों पोस्टर में मिडिल एज मैन दिखाई दे रहे हैं जो कि हाथ में बंदूक लिए बैठे हैं और आसपास इतना ज्यादा धुआं है और इतनी ज्यादा इंटेंसिटी है कि मानो अपने सभी दुश्मनों को अभी उन्होंने ढेर कर दिया हो। लेकिन जिस तरह से फिल्म की कहानी सामने आ रही है और प्रभास का लुक दिखाया जा रहा है, उससे कहीं ना कहीं इस बात की अफवाह मार्केट में काफी ज्यादा जोर पकड़ रही है कि एक आम किसान की कहानी salaar में दिखाई जाने वाली है। दोस्तों कुछ साल पहले रिलीज हुई प्रभास की फिल्म रिबेल आज की राइटर हैं कोमल तिवारी।
घायल शेर की सांसें उसकी दहाड़ से भी ज्यादा भयानक होती हैं।
Salaar को लेकर उठ रही अफवाहों की आखिर क्या है सच्चाई? Salaar ने कैसे बढ़ाई श्रुति हसन की बॉलीवुड में मुश्किल?
जो नाकामयाबी को गले लगाना नहीं जानता वो कभी तरक्की नहीं पाता।
नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, तहे दिल से स्वागत है आपका वापस से आपके अपने YouTube channel Bollygrad Studioz के फ्रेश एंड न्यू वीडियो में। अगले साल अप्रैल में रिलीज हो रही है प्रभास और श्रुति हसन की फिल्म salaar. इस मूवी को डायरेक्ट कर रहे हैं the extraordinary movie KGF के डायरेक्टर प्रशांत नील। फिल्म में एक और बेहद ही उम्दा कलाकार है तो दूसरी ओर एक बेमिसाल डायरेक्टर। प्रशांत और प्रभास पहली बार एक साथ काम करते आएंगे नजर। फिल्म मेकर्स ने इस साल जनवरी में इस मूवी का फर्स्ट पोस्टर रिलीज किया था। फिल्म मेकर्स का कहना है कि प्रभास को इस मूवी में एक्सट्रीम वायलेंट रोल निभाते हुए और साथ ही इस मूवी की लीडिंग एक्ट्रेस श्रुति हसन के साथ रोमांस करते हुए दिखाया जाएगा। ये फिल्म एक next level action thriller film होने वाली है। रिपोर्ट्स की माने तो इस फिल्म में प्रभास डबल रोल में नजर आएंगे, जहां मूवी में एक और प्रभास की कमाल की एक्टिंग लोगों से नहीं संभलती, ऐसे में डबल रोल वो भी intense dark thriller action saga movie आएगी तो क्या ही आलम होगा। इस बात को तो कहते हुए ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। प्रभास का ऐसा अवतार आज से पहले किसी भी मूवी में नहीं देखा गया है। बीच में इस मूवी को लेकर कुछ अफवाहें उठी थी कि इस मूवी में विलन के रोल के लिए जॉन इब्राहिम को अप्रोच किया गया है, मगर फिल्म के डायरेक्टर ने प्रेस इंटरव्यू में इस बात से साफ इनकार कर दिया था और ये भी कहा था कि इस मूवी में विलन का रोल कुछ खास अहम नहीं होगा।
तो माना जा सकता है कि शायद प्रभास खुद ही एक raw actor who turned out to be a villain का रोल निभा सकते हैं। इस मूवी से जुड़ी एक अफवाह ये भी थी कि ये प्रशांत नील की ही एक मूवी उग्रम का रीमेक है, मगर डायरेक्टर ने इन अफवाहों को खारिज करते हुए स्टेटमेंट दिया कि ये मूवी पूरी तरीके से ओरिजिनल कंसेप्ट पर बेस्ड है। इस मूवी के लिए प्रभास ने जिम में हैवी वेट्स के साथ काफी एक्सरसाइज की ताकि वो खुद को इस रोल में काफी बेहतर तरीके से ढाल सके। इस मूवी में प्रभास के लुक्स और मूवी स्टोरी को जहां एक तरफ काफी ज्यादा पसंद किया जा रहा है, वहीं दूसरी ओर कुछ लोग एक बात से काफी खफा है। Hombale films Kannada based film production industry है। फैंस का कहना है कि अपने कन्नड़ एक्टर्स के साथ काम करने की बजाय और कन्नड़ फिल्म इंडस्ट्री को प्रमोट करने के बजाय वो एक आउटसाइडर यानी कि तेलुगु सुपरस्टार प्रभास के साथ काम कर रहे हैं। फिल्म मेकर्स सिर्फ अपना फायदा और पैसे कमाने का सोच रहे हैं। आखिर में इस आउटरीच को शांत करने के लिए इस फिल्म को ओरिजिनली कन्नड़ और तेलुगु में शूट करने का फाइनल किया गया है। प्रभास से थोड़ी सी नजर हटाए तो फिल्म की लीडिंग एक्ट्रेस के तौर पर श्रुति हसन को कास्ट किया गया है। एक इंटरव्यू के दौरान श्रुति हसन से उनका सालार फिल्म में किस तरह का एक्सपीरियंस रहा और प्रभास के साथ उनका कैसा तालमेल रहा, ये सवाल पूछा गया था। श्रुति हसन ने जो जवाब दिया वो कहीं ना कहीं बॉलीवुड में कोल्ड कंट्रोवर्सी क्रिएट कर चुका है। श्रुति हसन ने साउथ इंडस्ट्री के सभी टॉप एक्टर्स के साथ काम किया है सिवाय प्रभास के। इस फिल्म के बाद उनकी इस विश लिस्ट पर भी टिक लग जाएगा। इंटरव्यू के दौरान इस सवाल का जवाब देते हुए श्रुति हसन ने प्रभास की जमकर तारीफ की। हालांकि प्रभास की सभी फिल्मों की एक्ट्रेसेस उनकी हमेशा जमकर ही तारीफ करती हैं, लेकिन काफी सीरियस अंदाज में श्रुति हसन ने ये स्टेटमेंट दी कि प्रभास दिल के बहुत अच्छे इंसान हैं। कई सारे एक्टर्स ड्रामा करते हैं कि वो डाउन टू अर्थ और जेन्युइन है, लेकिन असल जिंदगी में उनका असली चेहरा कुछ और ही होता है। लेकिन प्रभास सच में दिल से काफी ज्यादा अच्छे हैं और अभी तक जिन जिन फिल्मों में उन्होंने काम किया है उसमें से प्रभास उनके लिए बेस्ट एक्टर साबित हुए हैं। साउथ इंडस्ट्री के रीजनल स्टार की इतनी तारीफ करते हुए श्रुति हसन ने बॉलीवुड के कुछ पॉपुलर स्टार्स का दिल तोड़ दिया, जिसके बाद से खबरें आ रही है कि श्रुति हसन की अपकमिंग प्रोजेक्ट्स और एंडोर्समेंट्स भी कैंसिल हुए हैं। हालांकि किसी भी तरह से श्रुति ने अपनी स्टेटमेंट वापस ना तो ली, ना ही किसी तरह का मॉडिफिकेशन उन्होंने अपनी स्टेटमेंट को लेकर जस्टिफाई किया है। अब आगे देखना दिलचस्प रहेगा कि सालार फिल्म से श्रुति हसन की पॉपुलैरिटी बढ़ती है या फिर उन्हें स्टेटमेंट की जिम्मेदारी उठानी पड़ती है। बात फिल्म की करें तो अभी तो सिर्फ अनुमान लगाया जा सकता है और जितने ज्यादा अनुमान लगाए जाएंगे फिल्म के लिए क्यूरियोसिटी उतनी ज्यादा बढ़ेगी। अगले साल अप्रैल तक ये सब्र हम सभी को बनाए रखना होगा। देखते हैं कि आखिर इनोसेंट प्रभास का एक्सट्रीम वायलेंट लुक दर्शकों को कितना पसंद आता है। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर जरूर करें और अपने कीमती व्यूज हमारे साथ कमेंट सेक्शंस में जरूर शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
Welcome.
कैसे हो भतीजे? अपने चाचा से बहुत नाराज है ना? क्या करें, इसी का नाम जिंदगी है। कोई मरता है तो कोई जीता है। मुझे मारना चाहता है।
क्या है श्रुति हसन का salaar में किरदार? कितना चार्ज कर रही है श्रुति हसन salaar फिल्म के लिए? कौन से डांस नंबर पर परफॉर्म करती नजर आ रही है श्रुति हसन? हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Bollygrad Studioz के फ्रेश न्यू वीडियो में, जहां आपको मिलेंगी फिल्मी जगत से जुड़ी सभी latest updates, top controversies and hot gossips. Prabhas की मोस्ट एंटिसिपेटेड मूवी salaar को जल्द ही अगले साल रिलीज कर दिया जाएगा। salaar को डायरेक्ट कर रहे हैं KGF के superhit director Prashanth Neel. Film को लेकर फैंस के बीच में काफी ज्यादा बेसब्री है, इसलिए हर कोई फिल्म को लेकर हर दिन नई नई फैन थियरी सोशल मीडिया पर डालता रहता है। इस फिल्म को लेकर कई सारे अफवाहें भी हर दिन सुनने को मिलती है। इससे पता चलता है कि फिल्म को लेकर लोग कितने ज्यादा क्यूरियस है। मूवी में भी कई सारे बदलाव हो रहे हैं, जिस वजह से हर दिन एक नई कहानी सुनने को मिलती है। salaar एक पैन इंडिया फिल्म है। इस फिल्म को 5 अलग अलग भाषाओं में रिलीज किया जाएगा। इस फिल्म में श्रुति हसन एक लीडिंग एक्ट्रेस के रोल में नजर आएंगी। आज के हमारे खास वीडियो में हम salaar फिल्म से अपने करियर को एक लेवल अप पर ले जाने वाले हैं। एक तरफ जहां salaar फिल्म के पोस्टर में सुपरस्टार प्रभास को देखकर ऑडियंस फिल्म को लेकर एक्साइटेड हो रही है, वहीं श्रुति हासन का रोल भी काफी इंटेंस और बोल्ड नजर आने वाला है। ओमली प्रोडक्शंस ने श्रुति हासन को उनका बर्थडे विश करते हुए एक पोस्टर रिलीज किया था और जिसमें उन्होंने श्रुति हासन का salaar फिल्म में होने का कंफर्मेशन दिया था।
बॉलीवुड में भी अपना कमाल दिखा चुकी श्रुति हसन salaar फिल्म में किस किरदार में नजर आने वाली है, ये फैंस काफी ज्यादा टाइम से जानना चाहते हैं। तो दोस्तों चलिए आपको बताते हैं कि श्रुति हसन का किरदार फिल्म में किस तरह का नजर आएगा। salaar फिल्म में श्रुति हसन एक जर्नलिस्ट का किरदार निभाने वाली है। एक तरफ प्रभास का किरदार अंडरवर्ल्ड से जुड़ा हुआ बताया जा रहा है, वहीं श्रुति हसन जर्नलिस्ट के किरदार में नजर आने वाली है। तो ऑटोमेटिकली दोनों का कनेक्शन किस तरह से बैठेगा ये साफ नजर आ रहा है। एक लव स्टोरी के तौर पर दोनों को साथ में देखा जाएगा, जहां श्रुति हसन इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट के तौर पर salaar यानी कि प्रभास का पर्दाफाश करने के लिए अपनी आइडेंटिटी छुपाएगी और आखिर में दोनों एक दूसरे के प्यार में पड़ जाएंगे। फिल्म एंड तक बहुत इंटेंस एक्शन से भरी हुई नजर आने वाली है, जिसमें श्रुति हसन भी हाई वोल्टेज एक्शन करती हुई देखी जाएगी। जब फिल्म इतनी बड़ी है और इतना बड़ा सुपरस्टार हो, वही हाई पे चेक होना तो बनता है। salaar की हीरोइन यानी कि श्रुति हसन भी इस फिल्म के लिए काफी बड़ा अमाउंट चार्ज कर रही है। श्रुति हसन की लाइफ में salaar एक करियर चेंजिंग और लाइफ चेंजिंग मूवी होने वाली है। फिल्म के लिए श्रुति हसन ने 1 करोड़ रुपए चार्ज किए हैं। आज से पहले अपनी किसी भी फिल्म के लिए उन्होंने इतना बड़ा अमाउंट चार्ज नहीं किया है। तो जहां के हाई ऑक्टेन स्टंट्स दिखाई देने वाले हैं, वही फिल्म में श्रुति हसन सुपर डांस करती हुई भी नजर आएंगी। जहां फिल्म को 5 अलग अलग भाषाओं में रिलीज किया जाएगा, वहीं हिंदी और तमिल सॉन्ग्स के लिए श्रुति हसन खुद डांस परफॉर्मेंस करती हुई नजर आएंगी। और ये भी एक वजह है कि श्रुति हसन फिल्म के लिए 1 करोड़ रुपए चार्ज कर रही है। देखते हैं कि ये सब श्रुति हसन की लाइफ में कैसा चेंज लाता है।
लड़ाई में कौन पहले मारता है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
उस शेर से वो नफरत करते हैं, उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते ना, इसलिए दया वया के भाषण झाड़ते हैं।
कैसे बना salaar से प्रभास का कनेक्शन? क्या रॉकी भाई और बाहुबली के बीच अटकी हुई थी ये फिल्म? क्या है प्रशांत नील की future planning? Hello and welcome to your favourite YouTube channel Bollygrad Studioz, जहां आपको मिलेंगी फिल्मी जगत से जुड़ी सभी latest updates, top controversies and hot gossips, वो भी मेरे यानी श्रुति के साथ। बॉक्स ऑफिस के बाहुबली प्रभास अब बॉलीवुड में अपनी पहचान बनाते जा रहे हैं। बाहुबली के बाद से हिंदी सिनेमा में भी प्रभास एक जाने माने कलाकार बन चुके हैं। पैन इंडिया प्लेटफॉर्म के जरिए अब रीजनल सिनेमा मेन स्ट्रीम cinema बनने की पूरी तैयारी में है। बाहुबली के बाद बॉलीवुड एक्टर श्रद्धा कपूर के साथ प्रभास की ब्लॉकबस्टर फिल्म साहो ने पूरी इंडस्ट्री और हिंदी ऑडियंस का ध्यान अपनी तरफ खींचा था। Super dance moves, action scenes और प्रभास का एटीट्यूड सभी को काफी पसंद भी आया था। हर बार फिल्मों में प्रभास का एक नया अवतार सामने आता है। हर फिल्म में अपने किरदार में प्रभास इस तरह से घुस जाते हैं कि पता ही नहीं चलता कि प्रभास एक्टिंग कर रहे हैं। लगता है जैसे कि ये प्रभास की ही पर्सनैलिटी है। इसलिए डायरेक्टर्स को भी प्रभास के साथ काम करने में और नई नई कैरेक्टर के साथ एक्सपेरिमेंट करने में काफी मजा आता है।
ऐसा ही एक बड़ा कैरेक्टर एक्सपेरिमेंट किया है KGF director Prashanth Neel ने। प्रशांत नील की नेक्स्ट फिल्म सालार में प्रभास को एक नेवर सीन बिफोर लुक में दिखाया जाने वाला है। फिल्म के पोस्टर जब रिलीज किए गए थे उसी के नीचे टैगलाइन थी most violent man once called a man most violent. इस लाइन से ही अंदाजा लगाया जा सकता है कि फिल्म में कितना ज्यादा एग्रेशन इस बार दिखाया जाने वाला है। प्रभास ने पहले भी फिल्मों में बोल्ड इंटेंस लुक अपनाया है, मगर इस बार पूरी फिल्म ही अग्रेशन और इंटेंसिटी के इर्द गिर्द घूमने वाली है। एक पोस्टर में प्रभास ब्लैक सन ग्लासेस में यंग रेबल स्टार के लुक में वॉक करते हुए दिखाए गए हैं, तो वहीं दूसरे में मूंछों के साथ प्रभास का मिडिल एज लुक दिखाया गया है, जहां वो हाथ में राइफल ये इस अंदाज में बैठे हैं जैसे कि he is the king of the world. Prabhas काफी शांत दिखाए गए हैं, बावजूद इसके प्रभास के कैरेक्टर की इंटेंसिटी उनके एक्सप्रेशंस पोस्टर के लुक में दिखाई दे रही है। जिस भी फिल्म में प्रभास होते हैं वो फिल्म ऐसे ही नजर आती है जैसे कि सिर्फ प्रभास के लिए ही बनी हो, लेकिन सलार फिल्म से प्रभास का रिश्ता ऐसे ही इतनी आसानी से नहीं जुड़ा। जी हाँ दोस्तों, जब भी कोई फिल्म बनाई जाती है या फिल्म का ख्याल भी आता है तभी से डायरेक्टर के मन में कोई ना कोई एक्टर फिक्स हो जाता है जो कि उनके हिसाब से उनकी फिल्म के लिए परफेक्ट है। मगर बाद में किसी ना किसी रीजन की वजह से जब उस एक्टर के साथ बात नहीं बन पाती तो किसी और एक्टर को इस फिल्म में इमेजिन करना पड़ता है। ऐसा ही कुछ हुआ KGF director Prashanth Neel के साथ। सलार फिल्म को लेकर उनकी पहली पसंद उनके फेवरेट रॉकी भाई यानी कि सुपरस्टार यश थे, लेकिन यश को फिल्म की कहानी में कुछ दम नजर नहीं आया, इसलिए यश ने खुद इस फिल्म के लिए प्रभास का नाम डायरेक्टर को सजेस्ट किया। बाद में खबरें आई कि प्रशांत नील यश के बाद अगर किसी एक्टर को साथ ये फिल्म बनाना पसंद करते हैं तो वो प्रभास ही थे। जब प्रभास को फिल्म की कहानी सुनाई गई तो उन्होंने तुरंत हाँ कह दिया। प्रभास को फिल्म की स्टोरी और खुद का कैरेक्टर काफी पसंद आया था। उन्होंने इस तरह का अग्रेसिव कैरेक्टर पहले कभी नहीं निभाया है और रियल लाइफ में भी प्रभास बिल्कुल भी अग्रेसिव नहीं है। काफी लंबा समय लगा दोनों में से एक को फिल्म के लिए चूज करने में। पहले लंबा टाइम यश के साथ और बाद में प्रभास के साथ। हालांकि खबरें आई थी कि प्रशांत नील का इरादा था कि दोनों स्टार्स को इस फिल्म में लाया जा सके, जिस वजह से दोनों के बीच ये फिल्म काफी लंबे समय तक अटकी रही। लेकिन फिल्म के लिए यश को अपना लुक रॉकी भाई से बदलना पड़ता, जो कि वो बिल्कुल नहीं करना चाहते थे। वो भी जब तक KGF का सेकंड पार्ट रिलीज नहीं हो जाता तब तक रॉकी भाई को लोग न भूले, इस वजह से यश अपने लुक के साथ कुछ छेड़छाड़ नहीं कर रहे हैं। इसलिए फिल्म को फाइनली प्रभास के साथ शूट किया गया। अब काफी लंबी प्लानिंग है प्रशांत नील की कि जब दोनों ही सुपरस्टार की पाइपलाइन सभी super mega budget film release हो जाएंगी, उसके बाद ही दोनों को साथ में लाकर एक और high budget pan India film बनाई जाएगी और ये नेक्स्ट फिल्म सलार का सीक्वल भी हो सकती है। जी हाँ दोस्तों, सलार फिल्म रिलीज से पहले ही 100 करोड़ क्लब में।
क्या सलार और KGF chapter 2 का क्लैश होगा? KGF chapter 2 को सलार के साथ कंपेयर क्यों किया जा रहा है? साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की इन दिनों बड़ी फिल्मों में छिड़ गई है जंग। हालांकि ये एक फ्रेंडली कंपटीशन है, लेकिन फिर भी ये देखना बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है कि इन दोनों फिल्मों में से इस घमासान रेस का बादशाह कौन सी फिल्म बनती है। सलार और KGF 2 की तुलना करी जा रही है क्योंकि दोनों में ही काफी सिमिलैरिटीज है।
लेकिन इन्हीं सिमिलैरिटीज को पार ले जाकर कौन सी फिल्म बॉक्स ऑफिस में ज्यादा बड़ा धमाका करती है, यही होगी इस पिक्चर की अचीवमेंट। सबसे पहले हम सिमिलैरिटी की बात करें तो दोनों ही फिल्मों को प्रशांत नील ने डायरेक्ट किया है। वैसे तो Prashanth Neel South Indian film industry में काफी समय से ही मूवीज बना रहे हैं, लेकिन KGF chapter 1 के साथ जो बॉम्ब उन्होंने फोड़ा है वही से प्रशांत नील को सब इतना ज्यादा पसंद करने लगे हैं। इस वजह से KGF chapter 2 के लिए भी लोग दीवानों की तरह इंतजार कर रहे हैं। लेकिन इस रेस में अब एक और फिल्म ने अपना नाम लिखवा दिया है, जो है salaar. salaar भी प्रशांत नील द्वारा डायरेक्टेड फिल्म है और ये भी एक वजह है कि लोग इन दोनों मूवीज को कंपेयर कर रहे हैं। दोनों की सिमिलैरिटीज में भुवन गौड़ा का भी नाम आता है। भुवन गौड़ा salaar और KGF film series के सिनेमेटोग्राफर है। ये साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के बेस्ट सिनेमेटोग्राफर्स में से एक है और उनकी पिक्चराइजेशन और सिनेमेटोग्राफी के लेवल को छुपाना काफी बड़ी बात है। KGF chapter 1 में इतनी रियलिस्टिक और जबरदस्त सिनेमेटोग्राफी के बाद भुवन गौड़ा को बहुत तारीफें मिली और salaar में भी भुवन गौड़ा ही सिनेमेटोग्राफी करने वाले हैं। बात सिर्फ यही खत्म नहीं होती, क्योंकि सिमिलैरिटीज की लिस्ट में प्रोडक्शन हाउस भी शामिल है। KGF chapter 2 और salaar दोनों को ही होमले प्रोडक्शन कंपनी द्वारा लॉन्च किया जाने वाला है। दोनों ही कितने बड़े प्रोजेक्ट्स हैं ये हम सभी जानते हैं, इसलिए इन दोनों फिल्मों को कंपेयर किया जा रहा है। दोनों में से कौन सी पिक्चर बॉक्स ऑफिस के चार्ट्स को फोड़ती है, ये देखना काफी ज्यादा एक्साइटिंग होगा। इन दोनों फिल्मों की तुलना करने का एक और बहुत बड़ा कारण ये भी है कि साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के दो बड़े सितारे इन दोनों फिल्मों के लीड एक्टर है। KGF chapter 2 में हमें दिखने वाले हैं यश, वही salaar में प्रभास, और इन दोनों को ही एक्शन अवतार में देखना काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। अब इन दोनों फिल्मों में ये हेल्दी कंपटीशन वाली रेस में जीत किसकी होगी, ये देखना बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो इसी के साथ वीडियो को कर दीजिए लाइक, हमारे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब।
लड़ाई में कौन पहले मारता है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता।